नमस्कार सभी को, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Diwan sir पे। सभी का मोस्ट वेलकम करता हूं। आज की जो ये क्लास रहने वाली है इसमें भाई लगभग सवा चार सौ एम सी क्यू तैयार हुए हैं, है ना। जैसा पाँच सौ आपने दे, चार सौ आपने देखा था, भाई चार सौ प्लस एम सी क्यू तैयार हो गए हैं और हर एमसीक्यू के बारे में दो तीन चार पाँच छः सात एक्स्ट्रा जो क्वेश्चन बनेंगे बातें करेंगे, है ना। कुल मिलाकर पंद्रह सौ से प्लस आपके टोटल क्वेश्चन रहने वाले हैं। अभी अगर हम देखें तो जो पिछला एग्जाम हुआ अभी हाल फिलहाल में CET का, उसमें बीस करंट को छोड़कर बीस Haryana GK के प्रश्न में से अठारह क्वेश्चन रिपीटेड थे, टोटली रिपीट हो रहे थे अठारह के अठारह। एनटीए ने जो आधार बनाया वो Previous year क्वेश्चनों का बनाया, तो ग्रुप डी में भी कहीं ना कहीं आपको Previous year के क्वेश्चन है रिपीट देखने को मिल सकते हैं। उसी पे मैंने सोचा कि जितने पेपर हैं क्या ना उनको डाउनलोड करके और उन पे एमसीक्यू एक क्लास दी जाए ताकि ये स्टेट में भी काम आए और आगामी एग्जाम में अपना जो है ग्रुप डी का है या लगा लीजिए इसके बाद सी के एग्जाम के बेस पे जो आगे एग्जाम होने, ग्राम सचिव, पुलिस पटवारी, कैनल पटवारी, है ना, रेवेन्यू क्लर्क वगैरह जो भी पोस्ट है क्लर्क की है, ठीक है, तो उन सब में ये चीज़ें काम आएगी। सर्दी आज थोड़ी तो कोट वगैरह पहन रखा है, आप भी रजाई में देखिए, कंबल में देखिए, मज़ा आएगा, है ना। रजाई में देखो, कंबल में देखो वीडियो, मज़ा आएगा। कौन सी वीडियो? क्लास की वीडियो, स्टडी की वीडियो, ठीक है। तो आज की क्लास का शुभारंभ करते हैं। एक बार ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, है ना, क्लास को शेयर कर दीजिए। बार बार मैं आपको नहीं बोलूँगा, ये क्लास कंटिन्यू चलती रहेगी। स्टार्टिंग में थोड़ा सा बता देता हूँ कि अगर कोई अपने DIWAN SINGH ACADEMY ज्वाइन करना चाहे तो भाई DIWAN SINGH ACADEMY ज्वाइन कर सकता है। छियासी जीरो चौहत्तर सोलह आठ सौ निन्यानवे और एक छियासी जीरो पिचहत्तर सोलह आठ सौ निन्यानवे DIWAN SINGH ACADEMY HISAR में है। कोई भी आना चाहे आ सकता है। घर बैठे पढ़ना चाहे Divine Study app download कीजिए, कंप्लीट कोर्स जो सात सौ रुपये का रहेगा ऑल सब्जेक्ट का ज्वाइन कर सकते हैं। हिंदी का दो सौ रुपये का, मैं इंग्लिश का भी दो सौ का और आपका मैथ और रीजनिंग का भी दो सौ का। Haryana GK भी दो सौ रुपये की है, है ना। तो देखिए जो भी ज्वाइन इच्छुक है, ठीक है, तो वो ज्वाइन कर सकता है, ठीक है, इच्छुक है वो ज्वाइन कीजिए, बाकी अपनी क्लास का आनंद उठाइए। लीजिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने आ गया है जी। ये सारे क्वेश्चन पहले बता रहा हूँ कि एमसीक्यू है, आए हुए हैं, इसमें हल्के भी रहेंगे और भारी भी रहेंगे। सोनीपत वाले कहते हैं ना कि हल्का हल्के में ले रहा है, तो भाई हल्के प्रश्न भी है और भारी भी, यानी आसान से आसान भी है और मुश्किल से मुश्किल जो पूछे हैं HSSC ने वही क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आया हूं जी। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, हरियाणा डॉट डॉट शुरू करने वाला पहला राज्य है। तो हरियाणा क्या शुरू करने वाला पहला राज्य है? तो याद रहे महिला पुलिस स्वयं सेवक, ठीक है, महिला पुलिस स्वयं सेवक शुरू करने वाला हरियाणा पहला राज्य है। 24 घंटे तक बिजली देने वाला 1970 में 29 अगस्त को, 29 नवंबर को, 29 और 11 70 में बिजली देने वाला, यानी प्रत्येक गांव तक, प्रत्येक गांव को गांव से जोड़ने वाला, ठीक है, गांव को गांव से जोड़ने वाला पहला राज्य है। 24 घंटे बिजली की बात करूं मैं, अभी तक नहीं हुई है हरियाणा में, ठीक है, हो जाएगी धीरे धीरे कर कर। 24 घंटे बिजली में पहला जिला जी आपका पंचकूला है। कौन सा है? पंचकूला है। दूसरा जिला आपका गुरुग्राम है 24 घंटे बिजली देने में, ठीक है। पहला जिला कौन सा है? पहला शहर है, पहला शहर पंचकूला, दूसरा शहर है गुरुग्राम, ठीक है। हरियाणा के अंदर महिला थाना खोलने वाला भी प्रदेश का हरियाणा पहला राज्य है। महिला पुलिस स्टेशन खोलने वाला कौन सा राज्य? हरियाणा पहला है, है ना। गुलाबी महिला थाना भी अपने पहला राज्य है हरियाणा। बहुत सारी चीज़ों में हरियाणा प्रथम है, वो मैंने आपको बताया। अब चलिए दो नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। लीजिए दो नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रभाकर वर्धन और वर्धन वंश का पहला राजा डोट डोट का शासक था। बताओ, प्रभाकर वर्धन के बारे में दिया हुआ है, ठीक है, और ऐसे ही आया था, वर्धन वंश का पहला राजा था, तो भाई कहाँ का राजा था? थानेसर का। ये ऑप्शन पहले होता तो आप कुरुक्षेत्र मत करना, ठीक है, हो जाएगा ना। तो याद रखना, अगर बात करें हरियाणा में वर्धन वंश का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा, हरियाणा के अंदर प्रश्न आ जाए कि बताइए सबसे पहले वास्तुकला का विकास किस राजा के समय शुरू हुआ था। वास्तुकला का विकास सर्वप्रथम है हर्षवर्धन के समय हरियाणा में शुरू हुआ था, ठीक है। उसके बाद में गुप्त वंश आया, है ना, और ज़्यादा विकास हुआ, और मुगल वंश में सबसे ज़्यादा वास्तुकला का विकास हुआ हरियाणा के अंदर। अगर विकास की हमें बात करें वास्तुकला के बारे में, ठीक है, तो ये हो जाएगा, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। और वर्धन वंश हरियाणा में कब से कब था, तो आपको याद करना है जी छठी और सातवीं शताब्दी में, छठी और सातवीं शताब्दी में। अगर केवल हर्षवर्धन पूछा जाए तो कौन सी शताब्दी में राज किया हर्षवर्धन ने? छठी शताब्दी में, यानी 606 से छह सौ सैंतालीस। केवल हर्षवर्धन का पूछे सातवीं शताब्दी, पूरे वर्धन वंश का पूछे छठी और सातवीं दोनों आ जाएगा। हर्षवर्धन है, आपको पता है कि भाई अपने 590 में जन्मे थे, 606 में राजा बने थे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। लीजिए भाई अगला प्रश्न देखिए, राज्यपाल यह नामित प्रमुख रूप के रूप में कार्य करता है, ठीक है। राज्यपाल यह नामित प्रमुख रूप से कार्य करता है और राज्य का प्रशासन की वास्तविक शक्ति उसी में निहित होती है, ठीक है। बताइए वास्तविक शक्ति किसमें निहित होती है, ये पूछ रखा है। तो वास्तविक शक्ति किसमें होती है? मुख्यमंत्री में। यानी राज्यपाल तो केवल नामित रूप में कार्य करता है, नाम मात्र में, ठीक है, है ना। यूट्यूब पे लाइव दिखा रहा है, देखिए यहाँ पे जीरो दिखा रहा है, है जीरो एक, एक सौ बयालीस तो लाइक हो रहे हैं, चक्कर की है।
के हाँ काउंटिंग नहीं दिखा रहा ना, कोई बात नहीं, हाँ रख दो भाई, चलो ठीक है। तो मुख्यमंत्री के बारे में ध्यान में रखकर राज्यपाल, राज्यपाल का आर्टिकल 153 होता है और राज्यपाल राज्य का कार्यपालिका का मुखिया होता है, प्रधान होता है। क्लियर हुआ इतनी बात, ठीक है। और 155 के तहत राज्यपाल की को शपथ दिलवाने का काम करता है, नियुक्ति कर, नियुक्ति की बात करें, नियुक्ति करता है राष्ट्रपति, ठीक है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति अपने राज्यपाल द्वारा होती है। अगला प्रश्न देखिए जरा, देखो भाई अगला प्रश्न हरियाणा के बीच स्थित है, तो बताइए हरियाणा किसके बीच स्थित है इनमें से? तो हरियाणा ये अक्षांश में दे रखा है, है ना, उत्तरी अक्षांश, उत्तरी अक्षांश, ठीक है, उत्तरी अक्षांश तो आ जाएगा, लेकिन अपना आएगा क्या 27 से 30, कोई और ऑप्शन है 27 से 30 नहीं है, तीन का गैप है जी, 27 डिग्री अपने 37 से 30 डिग्री पे 35, ठीक है। ये इसी तरह के तरह से प्रश्न आया था। वैसे हरियाणा को देखा जाए तो 27 डिग्री उनचालीस, थर्टी नाइन से लेकर और 30 डिग्री 55 तक हरियाणा है, है ना, ये हरियाणा का विस्तार है जी बिल्कुल। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, इसके बाद में नेक्स्ट पे आ जाइए, है ना। चलो अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या कहता है, हरियाणा नगर निगम विधेयक डॉट डॉट वर्ष पारित किया गया था। हरियाणा नगर निगम विधेयक कब पारित किया गया था? तो जी हरियाणा नगर निगम विधेयक 2016 में पारित किया गया। प्रीवियस ईयर का ये क्वेश्चन है, इसको रिफ्रेश मार दूंगे, सबके दिक्कत आ रही है, सबके एक लाइव दिखा रहा है। अच्छा अपने तो मेरे हिसाब से लाइव तो अच्छे हैं, एक सौ दो सौ तो लाइक आ रहे हैं, है ना, ठीक है। एक बार शेयर कर देना भी, कोई बात नहीं, लाइव लाइव से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। यूट्यूब में दिक्कत आ रही है, देखो एरर आ जाता है ना, कई बार कहते हो मास्टर किताब मंगाई थी आई नहीं, एरर आ जाता है, एरर यूट्यूब पे आ गया, कितना बड़ा यूट्यूब है देखो, है ना, एरर आ गया, ठीक है। तो भाई नगर पालिका नगर निगम है संशोधन विधेयक 2016। अब याद रहे हरियाणा में 11 नगर निगम है और 11वां कौन सा है, मानेसर है। और मानेसर नगर निगम बना था दिसंबर 2020 में, दिसंबर 2020 में। पहला नगर निगम बना था अपना फरीदाबाद, पहला नगर निगम कौन सा बना, फरीदाबाद, उन्नीस सौ चौरानवे में। ये, ये आए हुए हैं प्रश्न भाई, ठीक है, नगर निगम में याद रख लेना। नगर निगम में 3 लाख जनसंख्या होने पर या 3 लाख प्लस होने पर, ठीक है, नगर निगम बनते हैं। तो हरियाणा में 3 लाख प्लस कितने शहर हो जाएंगे, 11 शहर हो जाएंगे, ठीक है। 10वां नगर निगम सोनीपत था। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए एक बार लीजिए। अगला क्वेश्चन है भूतेश्वर मंदिर किस जिले में स्थित है? तो भूतेश्वर मंदिर है जी ये हरियाणा के किस जिले में है, जींद जिले में है। नौकरी नहीं मिली तो आप घर वालों के लिए भी जिंदा भूत है, जिंदा भूत है यानी जींद में हो जाएगा, ठीक है, वो कर लोगे, है ना। एक भूतों का किला आ जाए या भूतों का टिल्ला आ जाए, ठीक है, भूतों का शहर या भूतों का टिल्ला, ठीक है, यानी जाती थी पहले भूतों भाई, ठीक है, ये अपने सेठ होते थे, बाणिए होते थे, ये भिवानी में है ज़्यादा, ठीक है, कहाँ है? भिवानी में। भूतों का गेट आएगा, भूतों का गेट आएगा भाई, ठीक है, भूतों का गेट कहाँ है? भिवानी में। और भूतेश्वर मंदिर कहाँ है? जींद में है जी, ठीक है, कर लोगे ना, हो जाएगा। चलिए ठीक है, इसके बाद में अगले प्रश्न पे आइए। चार चार प्रश्न नहीं हो रहे ना, होंगे आगे आठ आठ प्रश्न भी होंगे एक पे। हरियाणा में यह जिला जिसे सबसे कम वर्षा प्राप्त होती है, तो सबसे कम वर्षा प्राप्त होती है कहाँ पे? सिरसा में। सबसे अधिक वर्षा कहाँ प्राप्त होती है? अंबाला में। अंबाला में क्या होती है? अधिक वर्षा। इतनी बात क्लियर हुई, आपने हो जाएगा। अब देखो अंबाला में ज़्यादा, दो नंबर पे अंबाला ऑप्शन ना मिले तो उत्तर क्या करेंगे? पंचकुला। पंचकुला और अंबाला दोनों ऑप्शन में हो तो आपको ज़्यादा में दो बार प्लस कर दिया, अंबाला करना है, है ना। और अंबाला में वर्षा का कारण आया haryana_police के पीछे से पिछली बार क्या कारण था कि दो कथन दे रखे थे, कथन ए, ठीक है, अंबाला में सर्वाधिक वर्षा होती है, कथन बी अंबाला चारों ओर से शिवालिक से घिरा हुआ है, तीन ओर से वैसे तो, लेकिन चार ओर से बोल सकते हो आप, ठीक है, घिरा हुआ है। उत्तर दोनों माना गया ए और ए बी। इस तरह के कथन होते हैं ना, मिलते जुलता थोड़ा सा भी हो तो दोनों ही सत्य में आएंगे, ठीक है, है ना। तो लीजिए आप ये गलती नहीं निकाल सकते कि अंबाला के नीचे तो शिवालिक नहीं है, ठीक है, तो ये कारण रहेगा अंबाला के तीन और क्या है, शिवालिक पहाड़ी फैली हुई है। हरियाणा के किस क्षेत्र में अधिक वर्षा होती है, क्षेत्र पूछा जाए तो हरियाणा का उत्तर है दक्षिण है, हरियाणा में पूर्व क्षेत्र है और पश्चिम है। अधिक वर्षा हरियाणा के किस क्षेत्र में होती है? उत्तर पूर्व में ज्यादा वर्षा होती है, प्लस प्लस प्लस। हरियाणा में कम वर्षा कहाँ होती है? दक्षिण पश्चिम में कम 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 कम, ठीक है। और दिशा दे देना सीधी, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, चार ऑप्शन आ गए। तो उत्तर में ज्यादा वर्षा, वर्षा ज्यादा कहाँ, फिर आप उत्तर देंगे कि उत्तर में अधिक वर्षा। और अगर दक्षिण पश्चिम उत्तर दिया हो, कम पूछे तो क्या करेंगे, पश्चिम में कम। अगर अकेले सिंगल सिंगल दे रखे हैं पश्चिम में कम, उत्तर में ज्यादा। डबल डबल दे रखे हैं तो उत्तर पूर्व में ज्यादा और पश्चिम दक्ष-, दक्षिण पश्चिम में कम वर्षा होती है। हरियाणा किस प्रकार का राज्य एक बार आया था, हरियाणा कम से कम वर्षा वाला राज्य है। हरियाणा अधिक वर्षा वाला है, है ना, हरियाणा मध्यम वर्षा वाला है या हरियाणा न्यून वर्षा वाला है, तो हरियाणा निम्न वर्ष, न्यून बोल सकते हैं, कम से कम वर्षा वाला हरियाणा राज्य है। हो जाएगा जी, कर लोगे इतना, ठीक है। चलिए अगले पे आ जाइए, वर्षा से संबंधित ये आपके डाटा रहे। चलिए हरियाणा का प्राचीनतम महाकाव्य है। अब इसमें प्राचीनतम महाकाव्य तो अगर देखा जाए ना, अगर देखा वेद है, ऋग्वेद है, ये महाकाव्य है प्राचीन, लेकिन हरियाणा का पूछा है तो आपका उत्तर भगवत गीता रहेगा जी। उत्तर क्या रहेगा?
भगवत श्री मद भगवत गीता बोलते हैं, ठीक है, है ना। तो याद रखना। और अपने गीता में कितने अध्याय हैं? टोटल अठारह अध्याय। महाभारत में भी कितने अध्याय हैं? अठारह अध्याय हैं, ठीक है। आ, कितने जीवित जीव बचे थे, है ना, व्यक्ति बचे थे महाभारत में? अठारह, ठीक है, है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है अठारह के बारे में। कितने पर्व है महाभारत में? अठारह पर्व। छठे पर्व भीष्म पर्व में जो गीता के श्लोक अंकित है, आपने पढ़े होंगे छठे पर्वों के बारे में। देखो कवि मालदेव हरियाणा के कैसे कवि थे? तो कवि मालदेव है ना, हिंदी के कवि थे, ठीक है। कैसे कवि थे? मालदेव। अब देखो देव देवता, देवता देव सीधा बोल सकते हो आप, अगर संस्कृत है तो देखो देव होता है, है ना, देवता हिंदी भी बोलते हैं आप देवता, है ना। तो याद रखना देव यानी मालदेव। मालदेव कैसे कवि थे? हिंदी कवि थे भाई। मालदेव का आपको ध्यान में रखना है, बार बार पेपर में आता रहता है ये प्रश्न, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। हरियाणा की राजधानी है, बिल्कुल सिंपल सा, चंडीगढ़ राजधानी है हरियाणा की, ठीक है। और हरियाणा की अगर आपसे पूछी जाए कि वित्तीय राजधानी है, वित्तीय राजधानी है, बताइए वित्तीय राजधानी कौन सी हरियाणा की? हरियाणा की वित्तीय राजधानी गुरुग्राम है, है ना, गुरुग्राम है। लेकिन अभी वित्तीय राजधानी बनाया जाएगा किसे? पंचकुला को वित्तीय राजधानी के रूप में विकसित किया जाएगा, ठीक है, हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए हरियाणा की राजनीतिक, हरियाणा की राजनीतिक राजधानी कौन सी है, राजनीतिक राजधानी लगा लीजिए, तो राजनीतिक राजधानी हरियाणा की कौन सी है? जींद है। ऑप्शन में ना मिले जींद तो क्या करके आएंगे? राजनीतिक राजधानी रोहतक करके आएंगे, क्योंकि राजनीतिक रूप से देखा जाए सर्वाधिक अपने बात करें कोई पार्टी का गठन हो, कोई रैली हो, तो जींद में होती है। जींद में क्यों होती है जी? क्योंकि जींद सात जिलों से सीमा बनाता है, ज्यादा जिलों के साथ कनेक्टिविटी होने के कारण जींद मतलब नजदीक सात जिलों के नजदीक हो, जींद खुद हो गया आठ, ठीक है, है ना। और पंचकूला और अगर नीचे देखा जाए तो आप लगा लीजिए मेवात तक, जींद जाने में कोई ज्यादा दूरी नहीं, मध्यम सा है एक प्रकार से। हरियाणा का हृदय भी जींद को ही कहते हैं। अब बताइए हरियाणा की प्रशासनिक, कौन बताएगा हरियाणा की प्रशासनिक प्रशासनिक राजधानी कौन सी है? बताओ हरियाणा की प्रशासनिक राजधानी कौन सी है? बता भी अनुज, हरियाणा की प्रशासनिक राजधानी आ जाए, ठीक है, बिल्कुल। तो घबराना नहीं है, प्रशासनिक जिससे प्रशासन चलता है, कौन सी राजधानी? चंडीगढ़, ठीक है, प्रशासनिक राजधानी भी चंडीगढ़। मास्टर इतना हल्का प्रश्न लेके आया और इतने बढ़िया बढ़िया तीन चार बातें बता दी, ठीक है। चंडीगढ़ प्रशासनिक राजधानी है भाई, यानी प्रशासन व्यवस्था यहीं से चलती है, ठीक है। चलिए ली कार्बूजियर याद होगा, चंडीगढ़ उन्नीस सौ बावन स्थापना। शिवालिक पहाड़ी डॉट डॉट जिले में स्थित है। तो शिवालिक पहाड़ी ये इसी तरह से ऑप्शन दिए गए थे, तीन नदियों के नाम दे दिए HSSC ने, तो भाई ये आएगा आपका अंबाला। वैसे शिवालिक पहाड़ी आपकी अंबाला के अलावा याद रखना पंचकूला में और यमुनानगर में, इन तीन जगह पे फैली पड़ी है। शिवालिक पहाड़ी की अगर तलहटी पे बात करूं मैं, तलहटी, तलहटी पे कौन सा शहर बसा हुआ है? पिंजौर, पंचकुला या चंडीगढ़? तो उत्तर क्या देंगे? चंडीगढ़ तलहटी पे है। अगर आ जाए कि मोरनी की तलहटी पे कौन सा शहर बसा हुआ है, मोरनी की तलहटी पे कौन सा बसा हुआ है? पंचकुला। मोरनी की तलहटी पे तो याद रखना पंचकुला, और शिवालिक की तलहटी पे रखना याद है चंडीगढ़। एक बड़ा ही जबरदस्त प्रश्न आएगा इसी से रिलेटेड थोड़ी देर बाद में ही, और आपसे मैं पूछूंगा जो सही उत्तर देगा, जो सही उत्तर देगा उसे सात सौ रुपये वाला एमसीक्यू जो कोर्स आज शुरू हुआ है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कराऊंगा। आज तीन तो कोर्स दूंगा, तीन किताबें Haryana GK की, छह इनाम प्राइज बांटे जाएंगे जो राइट आंसर देगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, हरियाणा राज्य, राज्य का पक्षी है। बहुत आसान सा प्रश्न है, कौन सा पक्षी हरियाणा राज्य का? देखो तोता, मोर, कबूतर, क्या आ जाएगा? ब्लैक है ना, या ब्लॉक लिख रखा है, ब्लैक फ्रैंकोलिन यानी काला तितर। क्या आएगा भैया आपका? काला तितर। अगर पेपर में आए तितर प्रजनन केंद्र कहाँ पे है, तो तितर, काला तितर तो आ जाएगा आपका भाई कहाँ पे? पीपली में। कहाँ आएगा? पीपली में, पीपली, ठीक है, और पीपली कुरुक्षेत्र में है। अगर आपसे पूछा जाए कि तितर प्रजनन केंद्र कहाँ पे है, तितर प्रजनन केंद्र, तो आपका उत्तर क्या आएगा? तितर प्रजनन केंद्र मोरनी में, ठीक है। पंचकूला नहीं आएगा ना, आपका आएगा पिंजौर है ना, आपका क्या आएगा? मोरनी आएगा जी, ठीक है। तितर, काले तितर सर्वाधिक पाए जाते हैं, है ना, तो सर्वाधिक काले तितर पाए जाते हैं अबूब शहर में। अबूब शहर ये पेपर में आया हुआ है। काले तितर सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? अबूब शहर में पाए जाते हैं सर्वाधिक काले तितर, ठीक है। किस वन्य जीव अभ्यारण्य में पूछेगा, किस वन्य जीव अभ्यारण्य में पाए जाते हैं, तो आंसर आपका अबूब शहर, सिरसा वाला। और काला तितर है पीपली में, तितर प्रजनन केंद्र मोरनी में, राज्य पक्षी अपने ब्लैक फ्रैंकोलिन यानी काला तितर, ये बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य हैं भाई, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे आ जाइए अगले पे। हरियाणा के राज्यपाल की नियुक्ति डॉट डॉट द्वारा होती है। कोई भी राज्य का राज्यपाल हो, नियुक्ति कौन करता है जी? राष्ट्रपति द्वारा ही होती है। नियुक्ति किसके द्वारा होती है? राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति होती है आर्टिकल 155 के तहत, अनुच्छेद एक पचपन के तहत राष्ट्रपति की नियुक्ति, राज्य, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। कितने वर्ष के लिए? तो पाँच वर्ष के लिए की जाती है आमतौर पर, लेकिन राष्ट्रपति के प्रसाद पर निर्भर करता है, यानी राष्ट्रपति पर निर्भर करता है, कभी भी उसे हटा सकता है। करंट में एक प्रश्न बनेगा, हाल ही में, कल की बात है, कल, कल कितनी तारीख थी, आज कितनी होगी, चौदह, तेरह तारीख को, तेरह नवंबर को, तेरह नवंबर को हरियाणा के किस राज्यपाल, तेरह नवंबर 2022 चल रहा है ना, तेरह नवंबर 2022 को किस हरियाणा के राज्यपाल का निधन हो गया। और ये भाई आप जब मैंने बोला था कि सीएमओ हरियाणा को फॉलो कर लो, है ना, ट्विटर चलाते हैं ना, वहाँ पे ट्वीट आते रहते हैं और उन ट्वीट को दो चार दिन से जरूर देख लिया करो, मौके पे ना देख पाओ। किसका हो गया भाई? धनिक लाल मंडल। किसका निधन हो गया? धनिक लाल मंडल का हाल ही में निधन हो गया है। ये हरियाणा के पूर्व राज्यपाल थे जी, हरियाणा के क्या थे? पूर्व राज्यपाल थे, इनका निधन हो गया है। धनिक लाल मंडल के समय 1991 में हरियाणा के अंदर राष्ट्रपति शासन लगा था। बताओ कितने बड़ा लेवल का, अच्छे लेवल का प्रश्न बनेगा। इससे पहले जगन्नाथ पाड़िया हरियाणा के पूर्व राज्यपाल और राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री, उनका भी पीछे निधन हो गया था। ठीक है, तो दो राज्यपाल हरियाणा के नहीं रहे। कौन है? जगन्नाथ पाड़िया, है ना, हरियाणा के पूर्व राज्यपाल और राजस्थान के पूर्व सीएम। अभी वर्तमान में धनिक लाल मंडल का भी निधन हो गया है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट, लीजिए बताओ भी, देवी भवानी अंबा देवी का मंदिर कहाँ है? इसमें भी भिवानी नहीं आया, भिवानी तो गड़बड़ होती। देखो भाई मणिपुर जिला, देखो ये तो HSSC ने लिखा था, मैंने नहीं लिखा है, सेम डिट्टो है। देवी भवानी अंबा का मंदिर, तो भाई देवी भवानी से तो आप भिवानी कर सकते हो, लेकिन अंबा, अंबा देवी का अंबाला में, कहते हैं कि अंबाला का नाम अंबा देवी के कारण पड़ा, और अंबाला को पहले अंबा देवी का घर बोलते थे ना, यानी अंबा वाला स्थान बोलते थे। लोग क्या कहते थे? अंबा वाले स्थान पे चले। अंबा का मतलब आम नहीं है, भवानी अंबा देवी है, वाला स्थान। तो इस तरह से धीरे धीरे कालांतर में सब जुड़ता गया। अंबा वाला स्थान का नाम क्या पड़ गया? अंबा वाला। तो अंबाला का प्राचीन नाम क्या है? अंबा वाला इसका प्राचीन नाम है। ठीक है, कहते हैं चौदहवीं शताब्दी में, चौदहवीं शताब्दी में अंबाला की स्थापना, अंबाला की स्थापना की गई थी। तो अंबाला की स्थापना अंबा नामक राजपूत के द्वारा की गई। अंबा नामक राजपूत के द्वारा अपने अंबाला की स्थापना की गई, ऐसा कहा जाता है। क्लियर हुआ? अंबा देवी मंदिर आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। और इसके अलावा आपको इंपॉर्टेंट मंदिर और बता देता हूँ, दोहरा मंदिर। दोहरा मंदिर मेवात में है, बड़ा प्रसिद्ध मंदिर है दोहरा मंदिर। कहाँ पे है जी? मेवात में। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है। और एक आपका आया था अपने ये तो आते ही रहते हैं। भीमा देवी पंचकूला में, भीमेश्वरी देवी आपका बेरी झज्जर में, मनसा देवी आपका पंचकूला में, है ना। और आपका एकलव्य मंदिर खांडसा गुरुग्राम में, शीतला माता मंदिर तो आपको आंसर गुरुग्राम। सीतामाई मंदिर, सीतामाई मंदिर करनाल में, ठीक है, हो जाएगा। चामुंडा देवी बार बार नारनौल महेंद्रगढ़ में, भूतेश्वर जींद में, घंटेश्वर रेवाड़ी में। अलग अलग जो मंदिर है ना, इनको अच्छे से याद कर लेना, ठीक है, हो जाएगा ना, है ना। और अगर देवी कूप मंदिर आए कुरुक्षेत्र में, है ना, देवी तालाब मंदिर आए पानीपत में, देवी तालाब कहाँ पे? पानीपत में, हो जाएगा। और अपने और इसके अलावा भाई बारह जैन मंदिर आए सोनीपत में, कौन सा जी? बारह जैन मंदिर, बारह जैन मंदिर, तो बारह जैन मंदिर है सोनीपत में, कर लोगे। बारह जैन मंदिर का है सोनीपत में है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखनी है। प्रणामी मंदिर नया बना है, प्रणामी मंदिर, ठीक है, तो प्रणामी मंदिर कहाँ है जी? भिवानी में। प्रणामी मंदिर कहाँ है? भिवानी में। स्टार टेम्पल यानी सितारा स्मारक मंदिर, ठीक है, कहाँ पे? दिनोद भिवानी में, ठीक है। तो मंदिर से संबंधित जो भी प्रश्न आए रगड़ देना भाई, ठीक है, कोई भी प्रश्न क्यों ना आ जाए। देखिए हरियाणा को कहा जाता है, हरियाणा को क्या कहा जाता है? तो भाई मंदिरों की भूमि ना जी ना, ठीक है, मंदिर तो राजस्थान में भी बहुत है अपने से, पवित्र राज्य ना ना, हरियाणा कहाँ पवित्र है, ठीक है, है ना, फूलों की भूमि ना जी, हरियाणा उत्तराखंड है ना फूलों की भूमि, ठीक है। भारत की गेहूं की टोकरी, सही आंसर क्या आएगा? भारत की गेहूं की टोकरी। वैसे मंदिर ज्यादा हरियाणा के, भारत में अगर देखा जाए, है ना, जो प्रसिद्ध मंदिर है वो तमिलनाडु में ज्यादा है, है ना, तमिलनाडु में छोटे छोटे मंदिरों की बात करें तो राजस्थान में मंदिर बहुत ज्यादा है, ठीक है, तो इनको आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। सितारा स्मारक की समाधि है, सितारा स्मारक की समाधि है ताराचंद महाराज जी की। ताराचंद महाराज है ना, ये भाई अपने जो पांचवें पांचवें गुरु हैं, किनके पांचवें गुरु हैं भाई? ये पांचवें गुरु है राधा स्वामी के, ठीक है, किनके जी? राधा स्वामी, राधा स्वामी के पांचवें गुरु। और इसकी खास बात तारा स्मारक की कि ये बिना खंभों पे खड़ा है, बिना खंभों पे, है ना, बिना पोल पर हो जाएगा, इस पे कोई खंबे का यूज नहीं किया गया बीच में, और सीधा इसको बनाया गया है। दिनोद भिवानी में है, ये कहाँ है? दिनोद गांव भिवानी में, ठीक है, दिनोद, दिनोद भिवानी में, ठीक है। तो याद रखना सितारा स्मारक। एक प्रश्न आता है बार बार, जोगी वाला मंदिर कहाँ है? जोगी वाला मंदिर ये भी आपका कहाँ है जी? भिवानी में है। जोगी वाला मंदिर भी कहाँ है आपका? भिवानी में है। हो जाएगा कहाँ पे? जोगी वाला मंदिर भिवानी में है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट, नेक्स्ट पे चलिए। लीजिए अगला क्वेश्चन, कालका विधानसभा क्षेत्र डोट डोट जिले में आता है। तो कालका विधानसभा, कालका तो आपको पता ही है, प्रसिद्ध है पंचकुला में। कालका के अंदर अगर बात करूं मैं तो घग्गर नदी हरियाणा में प्रवेश करती है। घग्गर नदी हरियाणा में क्या करती है? प्रवेश करती है कालका में, ठीक है। तो ये कालका बहुत इंपॉर्टेंट आता है। कालका रेलवे लाइन, कालका रेलवे लाइन बिछाई गई अठारह सौ अट्ठानवे में। कालका रेलवे लाइन कब बिछाई गई? अठारह सौ अट्ठानवे में। कालका रेलवे लाइन कब कब ये शुरू कर दी गई कंटिन्यू? 1904 से कालका रेलवे लाइन को खोल दिया गया है ना। ये वर्ल्ड हेरिटेज प्लेस में शामिल भी किया गया है किसे? कालका रेलवे लाइन को, ठीक है, हो जाएगा ना। तो कालका का मेला कहाँ लगता है, ये प्रश्न अलग हो जाएगा। कालका का मेला कहाँ लगता है? तो कालका का मेला कहाँ लगेगा आपका? कालका का मेला फरीदाबाद में लगेगा। कहाँ लगेगा जी? फरीदाबाद में लगेगा। कालका माता का मंदिर कहाँ है? कालका में ही है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में बस एक अलग बदलेगा, कालका माता का मेला। देखिए डोट डोट नदी सपत सिंधु प्रदेश का की भाग मानी जाती है। बताओ कौन सी नदी अपने सपत मतलब सात जो नदियां आपस में मिलती थी, सपत सिंधु नदी बोलते हैं जिनको, कौन सी आएगा? यमुना तो नहीं है जी, मारकंडा भी नहीं है, साइबी भी नहीं है, कौन सी आएगी? सरस्वती। सरस्वती का प्राचीन नाम है सुरस्वती था। क्या नाम था? सुरस्वती इसका प्राचीन नाम था, याद रखना क्या नाम था? सुरस्वती इसका प्राचीन नाम था। ऋग्वेद में सरस्वती नदी के बारे में दस बार वर्णन मिलता है। कितनी बार वर्णन मिलता है? दस बार। गंगा का कितनी बार मिलता है जी? गंगा का एक ही बार मिलता है। यमुना का कितनी बार वर्णन मिलता है? ऋग्वेद में तीन बार वर्णन मिलता है, ठीक है। सरस्वती नदी के बारे में ये बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है, ठीक है भाई, सरस्वती नदी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला देखिए, हरियाणा में जितने भी हड़प्पाकालीन शहर थे लगभग सभी सरस्वती नदी के किनारे उस समय सरस्वती नदी पे थे। आज उसने घग्गर ने जगह ले ली इसकी जगह, तो घग्गर नदी आ जाएगा, ठीक है। चलिए, धारणीय विकास को बढ़ावा हरियाणा ने वर्ष दौरान वन नीति, बस यहाँ पकड़िए, वन नीति विकसित की थी 2006 में, ठीक है। धारणीय विकास को बढ़ावा देने के लिए सेम लैंग्वेज में आया वन नीति 2006 में। हरियाणा में सबसे अधिक वन, अगर मैं बात करूं क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो सबसे अधिक वन कहाँ है जी? अपने पंचकूला में। नंबर एक कौन सा है? पंचकूला। नंबर दो कौन सा है? नंबर दो यमुना नगर। नंबर दो कौन सा है? यमुना नगर। नंबर तीन कौन सा है? अपने पंचकुला हो गया, यमुनानगर, ठीक है, दो याद कर लो। कम में कौन सा है? पलवल, सबसे कम वन का पलवल। नंबर दो कम कहाँ पे? पानीपत, ठीक है। नंबर तीन कम कहाँ पे? नंबर तीन, तीन, तीन आ जाएगा फतेहाबाद में, ठीक है। अब प्रतिशत में वो देख लीजिए, प्रतिशत में हरियाणा में सर्वाधिक वन है पंचकुला में, ठीक है भाई, और सबसे कम वन आए तो फतेहाबाद में, ठीक है। कई बार है ना क्षेत्रफल में कम में भी उत्तर आया हुआ है भाई, क्षेत्रफल में कम वन कहाँ है, क्षेत्रफल में कम वन, ठीक है। ऑप्शन में ना तो पलवल ना पानीपत, तो अपने आप ये भी उत्तर हो सकता है। फतेहाबाद, हिसार, रोहतक, भिवानी दे दे तो उत्तर क्षेत्रफल में भी कम में कौन सा हो जाएगा? फतेहाबाद, क्योंकि एक नंबर प्रायिकता तो पलवल को देंगे, दो नंबर पानीपत है ही नहीं ऑप्शन, तो तीन नंबर है अपने आप फतेहाबाद। एक बार ज्यादा क्षेत्रफल में आए तो अगर पंचकुला नहीं है तो अपने आप यमुनानगर हो जाएगा, ठीक है। तो वनों में याद रखना हरियाणा में कुल सोलह सौ तीन वर्ग वर्ग अपने किलोमीटर में वन है, वर्ग किलोमीटर अपने आ जाएगा के के एम टू कर दूं ना, के एम टू वर्ग किलोमीटर के, ठीक है। और हरियाणा में अगर प्रतिशत में आए, प्रतिशत में कितने वन है तो क्या करेंगे, तीन पॉइंट छः तीन आ जाएगा ना प्रतिशत वन, ठीक है। नए आंकड़े अच्छे से आपको याद करने हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, पिंजौर गार्डन के नाम से भी जाना जाता है किसे? यादविंद्र गार्डन को। यादविंद्र गार्डन, इसे पहले पुराने से पुराना नाम था मुगल गार्डन। क्या नाम था? मुगल गार्डन। और ये मुगल गार्डन है ना औरंगजेब के समय बना था। ये भी पेपर में आया था, किसके समय बना? औरंगजेब के समय बना था। औरंगजेब का कार्यकाल है आपका, इसको सत्रहवीं शताब्दी बोलेंगे, ठीक है। सोलह सौ कुछ में बना है ना, सत्रहवीं शताब्दी, शताब्दी भी आती है डायरेक्ट। किसने बनाया था? फिदाई खान ने बनाया था। किसने बनाया था? फिदाई खान के द्वारा इसका निर्माण। बाद में यादविंद्र एक व्यक्ति था पटियाला का, कहाँ का था यादविंद्र? पटियाला का राजा था, इसने इसका पुनर्निर्माण करवा दिया। और ये है कहाँ पर? पिंजौर गार्डन, पिंजौर में, इसलिए इसको पिंजौर गार्डन बोलते हैं। यहाँ पे आम का मेला लगता है, आम का मेला। और आम का मेला ये भाई आपका उन्नीस सौ बानवे से शुरू हुआ था। कब से? उन्नीस सौ बानवे से, और दो दिन के लिए बढ़ता है। लेकिन इस बार दो हज़ार बीस में मैं बात दो हज़ार बाईस में बात करूं तो उनतीसवां मेला लगा है और ये तीन दिन के लिए भरा है, आठ नौ दस जुलाई। महीना किस महीने में लगता है आम का मेला? जुलाई महीने में भरता है। क्लियर हुआ? चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। लीजिए अगला क्वेश्चन, हरियाणा।
में मुख्य मृदा समस्या है, यानी मिट्टी की मुख्य समस्या क्या है? मृदा अपरदन, ठीक है। और मृदा अपरदन को रेंगती हुई, रेंगती हुई मृदा कहते हैं, रेंगती हुई मृदा, ठीक है। रेंगती हुई मिट्टी किसे कहते हैं? मिट्टी अपरदन। और मिट्टी हरियाणा में सर्वाधिक अपरदन होता है, मिट्टी का कटाव, अपरदन का मतलब कटाव, मिट्टी का कटाव सर्वाधिक हरियाणा में होता है। नंबर एक है हवा से, है ना, ये ऑप्शन ना मिले तो नंबर दो पानी के द्वारा, ये भी ना मिले नंबर तीन है पशुओं के द्वारा, ठीक है। हरियाणा में तीन कारण है सर्वाधिक जो कारण रहेगा वो कौन सा रहेगा? हवा के द्वारा होता है, ठीक है, है ना। और किस अपने अगर पूछा जाए किस क्षेत्र में ज़्यादा मिट्टी का कटाव होता है, मृदा अपरदन होती है, तो हरियाणा का पश्चिमी क्षेत्र या बोले दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र, राजस्थान से लगने वाले जिलों में, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, download Divine Study app, contact number वही देख लीजिए आप एक बार स्क्रीन पे, ठीक है। बाकी आनंद लेते रहिए, रजाई में देखिए या कंबल में देखिए, मज़ा आएगा क्लास का, ठीक है। डॉट डॉट ने कहा हरियाणा शब्द आर्यन से उपजा है, ठीक है। तो आर्यन से उपजा है ये कहा जाता है किसने? Doctor H R Gupta. Doctor H R Gupta ने क्या बोला? आर्यन बोला, ठीक है। और राहुल सांकृत्यायन है ये, ये राहुल सांकृत्यायन है, इसने हरियाणा को अपने क्या कहा था? हरियाणा को हरी हरी धान के कहा, हरी धान क्या, हरी धान क्या, बहु धान क्या नहीं, हरी धान क्या, क्या बोला? हरी धान क्या, ठीक है। तो याद रहे राहुल सांकृत्यायन और डॉक्टर एच आर गुप्ता। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। हरियाणा के इतिहास के साक्ष्य डॉट डॉट पर नहीं पाए गए हैं। हरियाणा के इतिहास के साक्ष्य कहाँ नहीं पाए गए हैं? अशोक स्तंभ, सांची का स्तूप, चनेटी का स्तूप, थानेसर स्तूप, ठीक है। अशोक स्तंभ कहाँ मिला है? टोपरा में। कहाँ मिला है? टोपरा में। थानेसर स्तूप थानेसर में है। चनेटी का स्तूप है कुरुक्षेत्र में है, ठीक है। बचा क्या? सांची स्तूप, ये कहाँ है जी? मध्य प्रदेश में। कहाँ है ये? एमपी मध्य प्रदेश में। इसीलिए यहाँ से कोई साक्ष्य हरियाणा के बारे में नहीं मिलते हैं जी। तो आपका उत्तर क्या आ जाएगा? सांची स्तूप है, ठीक है। बिल्कुल सच्ची बात है ना, यहाँ से मध्य प्रदेश से क्या मिलेंगे। चलिए अगला देखिए 24 नंबर क्वेश्चन। महाभारत में हरियाणा को बहुधन कहा गया है। बहुधन का अर्थ है, यानी बहुधन के बोल दो चाहे आप, ठीक है। ये बहुधन लिखा आया था। बहुधन का मतलब देखो, देवों की भूमि ना जीना, अनाज की भूमि हो सकता है, कृषि की भूमि ना जीना, ठीक है। क्या आएगा? अगर कृषि की भूमि और अनाज की भूमि तो मिलता जुलता हो गया, काटना पड़ेगा भाई। इसमें उत्तर HSSC ने ये माना है अत्याधिक समृद्ध भूमि, अत्याधिक समृद्ध भूमि, ठीक है। इसका अर्थ सही यही निकलता है, बहुदान क्या, बहुत ज्यादा धन तो होता है लेकिन भाई अत्याधिक समृद्ध भूमि करके आना पेपर में अगर करके आओ, नेक्स्ट टाइम जब भी रिपीट हो से इसका आंसर अत्यधिक समृद्ध भूमि रहेगा, ठीक है। बहुदान क्या महाभारत के समय कहा गया था। क्लियर हो गया इतना। श्रीकंठ जनपद कुरुक्षेत्र को उस समय कहा गया जब बाणभट्ट था, और जब बाणभट्ट ने अपनी किताब लिखी हर्षचरित्र, ठीक है, तो उसमें उन्होंने क्या कह दिया, श्रीकंठ जनपद कुरुक्षेत्र को बोला था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए जरा। वैदिक काल के अनुसार हरियाणा को पौराणिक डोट डोट वंश की मातृभूमि का इतिहास है। यानी वैदिक काल के अनुसार पौराणिक मतलब एक कहानी सुनी, पुरानी बातें जो हम सुनते आ रहे हैं, ठीक है, मात मातृभूमि का इतिहास है। तो भाई ये भरत भरत वंश की है। क्या आएगा उत्तर यहाँ, क्या भर देंगे, भरत वंश, ठीक है, याद रखना। क्या जाएगा भाई, भरत वंश आ जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है भाई, कर लोगे ना, तो ये भरत वंश इसका सही आंसर है वैदिक काल के अकॉर्डिंग। चलिए, हड़प्पा सभ्यता की खुदाई के दौरान राजा का मुकुट मिला। बताओ कहाँ से राजा का मुकुट मिला? राजा का मुकुट कहाँ से मिला? कुणाल से। कुणाल आएगा, ठीक है, क्या आएगा ये कुणाल लिख रखा है ना, ये ऐसे लिखा था इंग्लिश में, एन ए को ही अणा बोलते हैं और इसको ही बोलते हैं कुणाल। तो कुणाल कहाँ है जी? फतेहाबाद में। यहाँ से मुकुट मिला, एक नहीं दो मुकुट मिले। कितने मुकुट मिले हैं? दो। और दोनों ही कैसे, किस प्रकार के हैं? चांदी के मुकुट। दोनों ही कैसे मुकुट हैं? चांदी के मुकुट हैं, ठीक है। और अपने कुणाल से मिले हैं। और कुणाल से क्या मिला है? चौबीस कैरेट के शुद्ध सोने के आभूषण भी प्राप्त हुए हैं, ठीक है, चौबीस कैरेट के शुद्ध सोने के आभूषण। छह मोती भी मिले हैं। देखो महंगी महंगी चीजें, चांदी के दो मुकुट, ठीक है। आप बताओ आदमी मुकुट पहनेगा, ठीक है, एक देखो कुणाल को आओ, कुणाल में कु निकाल लो। एक आपने हिंदी में पढ़ा है कु और एक आपने पढ़ा है सु। कु और सु, कु का मतलब बुरा, सु का मतलब है अच्छा। अब देखो कुणाल में कु है ना, अब बताओ अगर आदमी राजा मुकुट ना पहने तो बुरा लगता है ना, कुरूप लगता है उसका, तो कुणाल हो गया है ना। अगर महिला आभूषण ना पहने, ठीक है, तो उसका रूप कु रखता है, बुरा लगता है। पर ट्रिक बढ़ा रहे हैं, लगता तो नहीं है, लेकिन उसके बाद में क्या है कि जब ये रूप धारण करती है ना महिलाएं, अड़ंग बड़ंग पहन के, वो मुंह पे सफेद सफेद अड़ंग बड़ंग लथेड़ के, ठीक है, हजार पाँच सौ लगा के, तब क्या है टार्जन जो गाड़ी होती है वो भी मॉडिफाई होकर इंडेवर या फॉर्चूनर जैसी दिखाई देती है, है ना, जैसे फॉर्चूनर जा रही है, है ना। तो देखिए ये मतलब कुरूप रूप को अच्छा कर देता है। आभूषण मोती पहनने से आदमी अच्छा लगता है, चांदी पहनने, चांदी के मुकुट पहनेगा तो भी राजा अच्छा लगेगा, तो कु से जोड़ लेंगे। बनावली से मिट्टी के हल मिले हैं, क्या मिले हैं? मिट्टी के हल। लेकिन मिट्टी के खिलौने आ जाए ना तो भाई मिट्टी के खिलौने में आपका उत्तर है बनावली नहीं आएगा। बनावली भी फतेहाबाद में। मिट्टी के हल, ये मिट्टी के हल है। अगर मिट्टी के आपको पूछा जाए बर्तन, क्या पूछा जाए? बर्तन। ये बर्तन शुद्ध रूप है भाई हिंदी का, मैंने अभी नया नया सीखा है, हिंदी में बर्तन ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, ऊपर रह नहीं आएगा, हिंदी भी सीख लेना थोड़ी। बर्तन अगर बात करें ना तो कुरुक्षेत्र से मिले हैं, भगवानपुर। कहाँ से? भगवानपुर। भगवान जाने बर्तन ऐसे लिखा जाता है क्या? तो उत्तर क्या आएगा? मिट्टी के बर्तन भगवानपुर। क्या आएगा उत्तर भाई? भगवानपुर आएगा, ठीक है, भगवानपुर कुरुक्षेत्र। राखी गढ़ी के बारे में जानती हो? नर कंकाल मिला है, मानव का अपने क्या है प्रेमी जोड़ा मिला है, और नवजात शिशु का कंकाल भी मिला है कहाँ? राखी गढ़ी से, ठीक है, क्लियर हुआ भाई। चलिए अगले पे आ जाइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा भारत में पशुपालन में डॉट डॉट के बाद आता है। HSSC का Previous year question है, पंजाब के बाद आता है। किसके बाद आता है? पंजाब के। जो क्लास देख रहे हैं बता दूं, जो अभी पेपर हुए हैं हर शिफ्ट में 20 प्लस 5 करंट के, ये 20 में से कोई शिफ्ट उठा लो, 18-19 क्वेश्चन है, 18-19 प्रीवियस ईयर के हैं और एनटीए ने पेपर लिया है। अब एनटीए आगे डी का भी लेगी, ठोकेगी सारे प्रीवियस ईयर, उम्मीद है जहां तक, ठीक है, है ना। अगर इनका खुद का क्वेश्चन बैंक तैयार होता तो नए क्वेश्चन देखने को नहीं मिलते, है ना, एक आधा ही देखने को मिला है ना, और वो भी मतलब एक आधा नहीं, लगभग सारे ही निन्यानवे परसेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं। तो आप अच्छे से इन चीज़ों को रगड़ के जाना। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। कुछ जनपदों को संयोजन कहलाता है, ठीक है, ये तो भाई इंडिया जीके का आ गया, क्या आएगा भाई इसका? गण आएगा ना, ठीक है, जनपदों का क्या कहलाता है? गण कहलाता है। इंडिया जी के बीच में टाइप कर दिया, ठीक है, गण आ जाएगा। अगला देखिए, महाभारत में अध्याय थे, तो महाभारत में कितने अध्याय थे? 18 अध्याय थे, याद रखना 18 अध्याय थे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। पांडवों का अपने क्या है ज्येष्ठम पुत्र था, यानी बड़ा पुत्र, बड़े के लिए यूज होता है हिंदी में ये प्रयोग, ठीक है। कौन था? युधिष्ठिर, ठीक है, युधिष्ठिर। तो युधिष्ठिर आपका राइट रहेगा, ठीक है। ये युधिष्ठिर लिखा गलत गया, स आएगा दुए वाला ना, युधिष्ठिर ऐसे लिखा जाएगा भाई, ये भी हिंदी में आता रहता है, युधि और सी और फिर युधिष्ठिर, ठीक है, याद रखना, ऐसे ही होगा भाई, ये बड़ा ही बड़ा था भाई। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, हरियाणा को मुख्य भौगोलिक भागों में बांटा गया है, कितने भागों में? पांच। एक बार चार भी उत्तर माना, लेकिन आपको ऑफिशियल अकॉर्डिंग पांच करना है। कौन कौन सा जी? नंबर एक है शिवालिक, नंबर एक कौन सा? शिवालिक क्षेत्र। नंबर दो आपका गिरिपाद, कौन सा जी? गिरिपाद, ठीक है, पहाड़ों की गिरी मतलब, गिरी मतलब पहाड़, पाद मतलब पैर, पहाड़ों के चरणों में, ठीक है, पिंड मोट भी बोलते हैं इसको। नंबर तीन आपका आ जाएगा घग्गर, घग्गर अपने इसको बोलते हैं कछार, बोल दूं सीधा डायरेक्ट। तीन को क्या बोलेंगे भाई? कछार। तीसरा भाग कौन सा है? कछार भाग तीसरा है, और कछार को ही आपा बोलते हैं घग्गर हकरा, हकरा, और एक ही नदी का नाम है घग्गर हकरा, और यमुना, यमुना के पेट नाली वाला मैदान, वाला मैदान। ये पूरा ठीक इसी लैंग्वेज में ऑफिशियल साइट पे लिखा हुआ है। कितने हो गए? तीन भाग हो गए। चौथा भाग कौन सा आएगा आपका? चौथा भाग आ जाएगा आपका अरावली वाला। कौन सा आ जाएगा? अरावली। पांचवा कौन सा आ जाएगा आपका? पांचवा आ जाएगा आपका रेतीला मैदान, ठीक है, रेतीला यानी रेत वाला, ठीक है, रेत वाला लीजिए। तो ये टोटल पांच भागों में हरियाणा को डिवाइड वर्तमान में किया गया है, ठीक है। अगर बात करूं मैं अपने डॉक्टर जसवीर सिंह ने, उन्होंने मिट्टी के आधार पे आठ भागों में, डॉक्टर जसवीर सिंह ने मिट्टी के आधार पे an agriculture geography of Haryana नामक किताब लिखी थी उसने। डॉक्टर जसवीर सिंह ने मिट्टी के आधार पे आठ भागों में हरियाणा को डिवाइड कर दिया था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। लीजिए, इंदौरी नदी का उद्भव के निकट है, तो इंदौरी नदी का सेम ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन रहेगा। ग्रुप डी था शायद, ग्रुप डी में था, ग्रुप डी में पिछली बार, ठीक है। उत्तर क्या आएगा? इंदौर। वैसे इंदौर मध्य प्रदेश में है, लेकिन ये ऐसे ही ऑप्शन दिए गए थे, ठीक है। तो आपको इंदौर यानी मेवात के अंदर, मेवात की जो पहाड़ी है ना, मेवात की पहाड़ी, ठीक है, वहीं पे जो जहाँ से निकलती है उस स्थान का नाम भी इंदौर बोलते हैं। इंदौरी नदी की लंबाई 50 किलोमीटर। ये ऐसी नदी है जो हरियाणा से निकलकर, है ना, हरियाणा से निकलकर और कहाँ जाती है? राजस्थान में, और पुनः इसका पानी किस में मिलके वापस आ जाता है? साहिबी में मिलके, ठीक है। तो 50 किलोमीटर इसकी लेंथ रहेगी। और ऐसी नदी जिसका उद्गम तो हरियाणा से होता है लेकिन राजस्थान में बहती है, कौन सी रहेगी आपकी? इंदौरी नदी। ऐसी नदी जिसका उद्गम में अपने क्या है, हरियाणा से बाहर होता है और हरियाणा से होकर राजस्थान में बहती है, तो घग्गर नदी। घग्गर का अपने डाग से हिमाचल प्रदेश, हरियाणा होती हुई, पंजाब होती हुई कहाँ बहती है? राजस्थान में बहती है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिले तो कराना। ऐसी नदी जिसका उद्गम हरियाणा से ही होता है, हरियाणा में समाप्त हो जाती है, तो कौन सी? टांगरी नदी। मोरनी हिल से निकलती है टांगरी और आपकी मुलाना के पास है मारकंडा में मिल जाती है, है ना। तो इस डाल के जो प्रश्न आए, ऐसी नदी जो राजस्थान से निकलकर हरियाणा में आती है, साहिबी नदी हो गई एक तो आपकी, कृष्णावती नदी हो गई आपकी, है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, है ना। दोहन भी ऐसी नदी है जो भाई अपने हरियाणा से निकल के हरियाणा में समाप्त होती है। हर्षवर्धन ने थानेश्वर पर दौरान शासन किया था, 606 से छह सौ सैंतालीस तक इसने शासन किया था हर्षवर्धन। पेपर में आया हर्षवर्धन के समय कौन लोग आक्रमण करते थे? हुणों के द्वारा, हुणों के द्वारा हरियाणा में आक्रमण किया जाता था। किसके समय? हर्षवर्धन के समय, ठीक है। किसके समय? हर्षवर्धन। वर्धन वंश का पहला व्यक्ति था पुष्यभूति। अगर ना मिले हर्षवर्धन के एक शिलालेख के अनुसार वर्धन वंश का पहला व्यक्ति था नरवर्धन। कौन था?
नरवर्धन, ठीक है। तो याद रखना नरवर्धन पहला व्यक्ति था, ये एक हर्ष का शिलालेख मिला है उसमें। बाकी पुष्यभूति को ज्यादातर विद्वान मानते कि पहला व्यक्ति था, ठीक है, हो जाएगा ना, ठीक है। वर्धन वंश के बाद कौन सा वंश आया? गुर्जर प्रतिहार वंश। कौन सा? गुर्जर प्रतिहार वंश। बार बार पेपर में आता है कि वर्धन वंश के बाद कौन सा वंश आया? गुर्जर प्रतिहार वंश आया। कौन सा? गुर्जर। लीजिए गुर्जर प्रतिहार वंश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, अगले पे देखिए, हरियाणा राज्य का पुष्प है, फूल पूछ रखा है। हरियाणा राज्य का फूल कौन सा है? तो भाई याद रखना कमल ही है। भारत का कौन सा है? कमल। हरियाणा का भी कौन सा है? कमल है, ठीक है। फूल कौन सा है? कमल हरियाणा का राजकीय फूल है। और ग्लोडियस का फूल सर्वाधिक उत्पादित होता है हरियाणा में। और गुलाब के फूल की मैं बात कर लूँ, गुलाब का फूल है तो गुलाब का फूल हरियाणा में, भारत में बात करें चंडीगढ़ इसके लिए फेमस है। कौन सा? चंडीगढ़, है ना। रोज गार्डन जो सुना होगा आपने, रोज गार्डन, रोज गार्डन आपका लीजिए, रोज गार्डन 1967 हरियाणा बनने के अगले साल गुलाब बंटने शुरू हो गए थे, ठीक है। 67 में रोज गार्डन की नींव रखी गई। रोज गार्डन का बात करें दूसरा नाम क्या है? रोज गार्डन का दूसरा नाम है भारत के राष्ट्रपति जाकिर हुसैन के नाम पे जाकिर हुसैन गार्डन भी इसको बोलते हैं। 1600 से अधिक प्रकार के यहाँ पे गुलाब की प्रजाति पाई जाती है। चलिए अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। हाँ जी, किताब वाला और कोर्स वाला मैं आपको बांटूंगा, प्रश्न आने दो लेवल का। haryana_police स्वयं सेवक प्रणाली दो जिलों में शुरू की गई, कौन से दो जिलों में? लीजिए, एक तो मैंने बता दिया करनाल में, दूसरा जिला बताओ। जब ये स्वयं सेवक पुलिस सेवा शुरू की गई हरियाणा के दो जिलों में, करनाल के अलावा जो दूसरा जिला बताएगा उसको अपनी हरियाणा सामान्य ज्ञान की हरियाणा हरिकेन किताब घर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भेजूंगा। ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, शाबाश, फटाफट उत्तर बताइए। मैं नाम देख लेता हूं, जो भी उत्तर देगा। हाँ जी बिल्कुल, शाबाश, बताइए। दूसरा अपने जिला बताओ जिसमें अपने पुलिस स्वयं सेवक, ये स्वयं है भाई, ठीक है, थोड़ा मिस्टेक लिखा गया है, सेवक प्रणाली शुरू की गई है हरियाणा के अलावा करनाल, हिसार, अच्छा और भाई डी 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 और क्या रहा है, महेंद्रगढ़ आ गया भाई। पूजा प्रिंस है क्या? पूजा प्रिंस, इससे पहले कोई और है? और है कोई? फिर बाद में कहेगा और मैंने उत्तर दिया था, बहुत मिलते हैं ऐसे। महेंद्रगढ़, उत्तर क्या आएगा भाई आपका? महेंद्रगढ़, ठीक है। पूजा प्रिंस नंबर दे रखे हैं, उस पर आप व्हाट्सएप पे भेज देना अपनी आईडी, सॉरी वो अपना क्या बोलते हैं, एड्रेस भेज देना, ठीक है। नाम, पिताजी का नाम, पूरा एड्रेस, उसके बाद पिन कोड, दो मोबाइल नंबर अलग अलग फ़ोन के, ताकि आपको घर भेज दें, ठीक है। पहला कौन सा? करनाल। दूसरा कौन सा?
महेंद्रगढ़। अब देखिए काम की बात देखिए, हरियाणा के अंदर जैसे दो जिलों में स्वयं सेवक पुलिस शुरू, सेवा शुरू की गई पुलिस के द्वारा, महिला पुलिस स्वयं सेवक प्रणाली शुरू की गई। अब इसके अलावा आपसे आएगा कि भाई जो ये नरेगा, मनरेगा जिसका नाम बोलेंगे, मनरेगा, ठीक है, मनरेगा तो बाद में नाम पड़ा था, इसका पहले नाम क्या था? नरेगा। पहले नाम क्या था? नरेगा। नरेगा जो शुरू हुई भारत के अंदर वो दो फरवरी दो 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 हजार छः को शुरू हुई थी नरेगा। इसमें भारत के दो सौ जिले थे। कितने जिले थे? दो सौ जिले थे। हरियाणा के इसमें कितने जिले थे बताओ जब इसका प्रारंभ हुआ? कितने थे? दो ही जिले थे। कौन कौन सा? सिरसा और महेंद्रगढ़। कौन कौन से? सिरसा और महेंद्रगढ़, दो जिले थे जी। उसके बाद में एक अप्रैल, एक अप्रैल दो हज़ार आठ को हरियाणा के सभी जिले, हरियाणा के सभी जिले शामिल कर दिए गए थे। ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, सभी जिले शामिल कर दिए गए। और नरेगा का नाम आगे महात्मा गांधी के नाम पे मनरेगा पड़ेगा। क्या पड़ेगा? मनरेगा। तो ये गांधी का नाम जुड़ रहा है तो दो अक्टूबर लगा लो ना, अक्टूबर दसवां महीना, और दो हज़ार छः में शुरू हुई थी ना, छः का उल्टा बना लीजिए नौ, गांधी का जन्म भी लास्ट में सिक्स नाइन आता है, ठीक है। तो लीजिए ये मनरेगा बन गई। बताओ कौन सी इसमें बड़ी बात है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। देखिए दूल्हे के घर में औरतों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? दूल्हे के घर औरतों द्वारा, आगे एक और बताऊं, औरतों द्वारा पुरुष बनकर, औरतों द्वारा पुरुष बनकर, लुगाई के द्वारा मानस बनकर, ठीक है, मानस भी आ गया ना, जो भी लगा लीजिए आप, किया जाता है कौन सा? खोड़िया नृत्य। कौन सा नृत्य? खोड़िया नृत्य। बारात रवानगी के बाद घर में महिलाओं और लड़कियों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, ठीक है। रासलीला, भगवान श्री कृष्ण की याद में रासलीला नृत्य किया जाता है ना। और लूर नृत्य, ये लूर नृत्य आपका कब होता है? होली के अवसर पे होता है। कब होता है? होली पे होता है, ठीक है। इसमें विवाहित महिला, याद रहे, विवाहित विवाहित महिला, ठीक है, आपस में प्रश्न उत्तर करती है, दो कतार बना करे क्या करती है? आपस में प्रश्न उत्तर करती है। लीजिए दो कतार बना ली, क्या करती है? प्रश्न उत्तर करती है, ठीक है। विवाह के बारे में जो बात करे, क्या बोलेंगे आप, विवाह के बारे में जो प्रश्न उत्तर किया जाते हैं, ठीक है, कौन से नृत्य में? लूर नृत्य में, ठीक है। ये बागड़ क्षेत्र में किया जाता है। किस क्षेत्र में किया जाता है? बांगड़ क्षेत्र बोल दो चाहे बागड़ बोल दो, क्षेत्र में किया जाता है हरियाणा में, ठीक है। रासलीला नृत्य ये आपका किस साइड किया जाता है? ये भाई आपका किया जाता है, लगा लीजिए पलवल साइड में है ना, बिल्कुल बिल्कुल, रासलीला फरीदाबाद पलवल में होती है, हाँ जी हाँ जी, ठीक है। अच्छा उसके बाद में आ जाइए, है ना, यहाँ पे देखिए फाग नृत्य, फाग नृत्य ये फागुन महीने में किया जाता है, ठीक है, है ना, फागुन महीने में। तो लीजिए पुरुष और महिलाओं दोनों के द्वारा फाग नृत्य, खोड़िया केवल महिलाओं का, लूर केवल महिलाओं का, रासलीला महिला और पुरुष दोनों का, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, अगला क्वेश्चन। लूर नृत्य वैसे एक और बता देता हूँ, होली के अवसर पे किया जाता है ना, होली के अवसर पे लूर नृत्य किया जाता है। दूसरी बात ये भाई अपने आ, बरसात जब आती है, बारिश आती है, वर्षा के स्वागत में भी बोल सकते हो इसको, वर्षा के स्वागत में भी आप इसे बोल सकते हो, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक छोटा हथेलियों में थामा जाने वाला ड्रम कहलाता है। HSSC group D previous year question, एक छोटा हथेलियों में थाम कर बजाए जाने वाला ड्रम, बताओ। ढोलक एक हाथ में तो हथेली में आ सकता है क्या? हथेली की बात हो रही है। तबला भी नहीं आएगा, बड़ा होता है। डमरू आ जाएगा। उत्तर क्या आ जाएगा आपका? डमरू आ जाएगा, ठीक है। डमरू एक हाथ में बजा कर, एक हाथ में पकड़ कर बजा सकते हैं, डमरू, डम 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 डम, ठीक है भाई, हो जाएगा। चलिए अगले पे आ जाइए। वैदिक सभ्यता डोट डोट नदी के किनारे फली फूली थी। तो वैदिक सभ्यता सरस्वती नदी के किनारे फली फूली थी, ये आपको अच्छे से ध्यान है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। तार तान कर बनाया गया, तार तान कर बनाया गया एक लकड़ी का यंत्र जिसे एक तीर की सहायता से बजाया जाता है। देखो लकड़ी का एक तीर से, बताओ क्या आएगा, क्या बजता है ऐसे, क्या बजता है ऐसे आइटम कौन सा है, है? डमरू तो ऐसे नहीं बजता, चिमटा, चिमटा तो ऐसे बजता है, ठीक है। ड्रम, ड्रम भी नहीं, क्या आएगा? सारंगी, सारंगी होती है ना, कैसी होती है सारंगी? मास्टर सारंगी दिखा दे एक मिनट भाई, अपनी किताब में देखो फोटो लगा रखी है, ठीक है। हाँ दिखाऊंगा तो क्या पता आप मार्केट में जाके ले भी लो, किसी का दिल पलट जाए कि हाँ आज के बाद ये पढ़ेंगे, ठीक है। लीजिए एक मिनट, ये देखिए इसमें आपको सारंगी दिख रही है कि दिख ली, देख लीजिए एक बार अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। ये होती है जी सारंगी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट है, लीजिए अगले क्वेश्चन को देखिए, इसमें डिटेल भी लिखी हुई है, हरियाणा रिकन मार्केट से ले सकते हो, आपकी मर्जी है। चलिए हड़प्पा घाटी स्थलों में निम्न में से कौन सा हरियाणा का प्राचीनतम है? सबसे प्राचीनतम पूछा है। बिडाना, बनावली, राखीगढ़ी, कुणाल। खुदाई की दृष्टि से नहीं, पहले खुदाई हुई किसकी वो नहीं पूछा हुआ, पहले खुदाई नहीं पूछा हुआ। डेट तो आपको सबकी ध्यान है ना, सबकी ध्यान है। बनावली, बनावली उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर, ठीक है, हो गया। बिडाना दो हजार तीन, दो हज़ार दो और दो हज़ार तीन, ठीक है। अच्छा, अगर बात करूं मैं राखीगढ़ी, राखीगढ़ी 1963 में पता लगा, उत्खनन 1969 में हुआ पहली बार, ठीक है। अच्छा, कुणाल, कुणाल का 1985 में हुआ। ये आपको डेट के हिसाब से नहीं पूछ रहा, ये पूछ रहा है कि हड़प्पा घाटी स्थलों में से निम्न में से कौन सा सबसे प्राचीनतम है, ठीक है। सबसे प्राचीनतम कौन सा है जी? बनना वाले नहीं है भाई मेरे, ये उत्तर दे रहे हो बिरडाना, बिल्कुल बिरडाना सबसे प्राचीन है। अभी कुणाल के बारे में आइडिया लगाया जा रहा है कि कुणाल बहुत पुराना है कहा गया, लेकिन प्रूफ नहीं हुआ अभी कुणाल के बारे में। आपको ये क्लर्क एग्जाम में भी आया था, ग्रुप डी एग्जाम में दो बार आ चुका है पेपर में, तीसरी बार आने के लिए तैयार बैठा है, ठीक है। तो बिरडाना आपको राइट आंसर करके आना है, राखीगढ़ी कुणाल बना वाली नहीं आएगा जी, उत्तर क्या रहेगा? बिरडाना, ठीक है। चलिए, बिरडाना से क्या मिला है? बिरडाना से क्या मिला है? एक अपने नर्तिका का मृत भांड पे बना हुआ चित्र मिला है। जैसे एक नर्तिका की मूर्ति मिली मोहनजोदड़ो से, नाचती हुई महिला इस टाइप की कर लीजिए, ऐसा कर लीजिए चाहे, ठीक है, है ना, एक टांग ऊपर वो मेरी दिख नहीं रही, मैं कर देता, ठीक है। इस तरह से एक मूर्ति मिली अपने कहाँ पर है, मोहनजोदड़ो से, वैसा ही चित्र मिला है सेम, है ना, मृत भांड यानी बर्तनों के ऊपर बना हुआ, कहाँ से? बिरडाना से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, लीजिए अगला क्वेश्चन देखिए। हरियाणा शब्द का प्राचीनतम संदर्भ में पाया जाता है, प्राचीनतम संदर्भ में सेम ये शब्द सेम इसी लैंग्वेज में प्रश्न आए तो आप चामान ग्रंथ करके आएंगे, ठीक है। क्या करके आएंगे? चामान ग्रंथ करके आएंगे। लीजिए आपका राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए। ग्राम पंचायत दो डॉट वर्ष के लिए काम करती है, कितने साल के लिए? पाँच साल के लिए। ग्राम पंचायत हरियाणा में कितने स्तर पे है? तीन स्तर पे है। पूरे भारत में लगभग लगभग तीन स्तर पे ही है। जो छोटे राज्य होते हैं बीस लाख से कम आबादी वाले, बीस लाख से अपने क्या है कम आबादी वाले, तो उस क्षेत्र में क्या है दो स्तर पे काम करती है पंचायती राज, ठीक है। तो हो जाएगा, अभी पंचायत के इलेक्शन हुए हैं, है ना, बड़ा धमाकेदार, तैंतीस तीस पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस लाख का खुड़का है कसुता, ठीक है, लोगों के, है ना, जो आ रहे हैं वो तो बेचारे मर ही गए। चलिए, हुड्डा का अर्थ है, हुड्डा का क्या अर्थ है? हुड्डा, हुड्डा का भी नाम बदल दिया गया है। हुड्डा का नाम है, देखो इसमें क्या आएगा, हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, है ना, हरियाणा अर्बन है डेवलपमेंट अथॉरिटी, नाम क्या कर दिया गया हरियाणा का, तो हरियाणा ही लिखा जाएगा हिंदी में। अर्बन को क्या बोलते हैं? शहरी बोलते हैं। डेवलपमेंट यानी डेवलपमेंट को विकास बोलते हैं, अथॉरिटी को प्राधिकरण बोलते हैं। तो नया नाम क्या है? हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण, इसका नया नाम है। हुड्डा का मेन मुख्यालय कहाँ पे है? पंचकूला में, ठीक है। तो ये आपको मेन बात करनी है, मेन मुख्यालय कहाँ पे है? पंचकूला में, ठीक है, पंचकूला में। लीजिए हुड्डा के बारे में, हुड्डा की स्थापना कब हुई थी? 1977 में, 1977 में स्थापना कब हुई हुड्डा की? बहुत इंपॉर्टेंट अच्छे लेवल का प्रश्न है। हुड्डा की स्थापना हुई है क्या? हुड्डा डिपार्टमेंट है, हुड्डा की स्थापना सत्तर में। ताऊ खट्टर ने बोला कि ये तो हुड्डा के नाम से मैच कर रहा है, इसलिए मैं तो इसका नाम बदलो। बोले क्या करें, नाम तो ये रखना पड़ेगा पड़ेगा हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। बोले क्यों, हरियाणा का हरियाणा अर्बन को शहरी बोल सकते हैं ना? बोले हाँ बड़ी बढ़िया बात है। डेवलपमेंट को विकास बोल सकते हैं? बोले बोल सकते हैं, ठीक है। जब खट्टर ये कह सकता है कि हम स्कूल बंद नहीं कर रहे, हम स्कूल मर्ज कर रहे हैं, तो सीधी सी बात है नाम भी चेंज हो सकता है, कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, है ना। खट्टर ताऊ हमारा कुछ भी कर सकता है, लेकिन बेरोजगारों के लिए भाई अभी नौकरी की जरूरत है। अच्छी पहल करी, मानते हैं, बहुत अच्छी पहल करी। आज मैं माइक लगा के, है ना, और ये सूट साट पहन के खड़ा हूँ, ठीक है। आज कहीं फैक्ट्री में अपने कोई ना कोई काम करता होता, ठीक है, ये अच्छी बात है, लेकिन इसको अच्छी बनाए भी रखना है, आगे कंटिन्यू भी तो रखना है, है ना। चलिए, हरियाणा के डोट डोट जिले में ब्रह्म सरोवर स्थित है। तो ब्रह्म सरोवर देखिए, आपको उत्तर क्या करके आना है, थानेसर। ऑप्शन में अगर कुरुक्षेत्र भी हो ना, ऑप्शन में अगर कुरुक्षेत्र भी हो तो भी आपका आंसर ये रहेगा। भगवान ब्रह्मा के द्वारा इसे खोदा गया था, बाद में इसे राजा कुरु ने, राजा कुरु ने खोदा। बाद में किसने खोदा, ये ऑफिशियल साइट पे दे रखा है। कहा जाता है कि भगवान ब्रह्मा ने नाखूनों से खोदा, उसके बाद राजा कुरु ने इसकी खुदाई की। अच्छा, एक चीज और आती है इसके बाद में, क्या आती है जी? एक चीज ये आती है कि ब्रह्म सरोवर एक पक्का तालाब है, ठीक है, ये भी बात सही है। अच्छा, ब्रह्म सरोवर के बारे में अपने बताओ, किसने ब्रह्म सरोवर को लघु महासागर कहा? क्या कहा भाई? लघु महासागर, लघु महासागर, एक छोटा महासागर का नाम दिया। कौन था वो बताइए? लघु महासागर किसने बोला था अपने ब्रह्म सरोवर को? नाम बताओ फटाफट, मैं इतने अगले प्रश्न पे ले चलता हूं। लीजिए, चौवालीस के बाद में पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, भिवानी नहर डोट डोट से निकलती है। भिवानी नहर किससे निकलती है? तो भिवानी नहर भाखड़ा नहर से निकलती है, यमुना से, ओखला बांध से, गंगा से। कहाँ से? भाखड़ा नहर से। भिवानी नहर की लंबाई 220 किलोमीटर है जी, और इसका दूसरा नाम है B N Chakravarti, B N Chakravarti नहर इसका हरियाणा के दूसरे राज्यपाल, हरियाणा के सेकंड राज्यपाल, हरियाणा के लॉन्गेस्ट, ठीक है, लॉन्गेस्ट अपने गवर्नर, सबसे लंबे कार्यकाल वाले गवर्नर के नाम पे इसका नाम रखा गया है भिवानी नहर का। इससे दो लिफ्ट नहरें निकलती है, जूही और लोहारू लिफ्ट नहर, ठीक है। लोहारू लिफ्ट नहर से चरखी दादरी में भी सिंचाई होती है, है ना। तो ये कहानी आपको पूरी कंप्लीट इसमें ध्यान में रखनी है। हाँ जी बताइए। बिल्कुल अबुल फजल, अबुल फजल बिल्कुल सही है, अबुल फजल, कोई दिक्कत नहीं है। हरियाणा में 2017-18 में कितने जिले थे? 22 जिले थे, ठीक है। अगर 2016 से पहले पूछे तो 21 थे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। लीजिए अगला क्वेश्चन, शिवालिक की पहाड़ियाँ हरियाणा के किस भाग में है? तो शिवालिक की पहाड़ियाँ आपको पता है हरियाणा के इस क्षेत्र में आती है। तो ये कौन सा उत्तर और ये कौन सा पूर्व? उत्तर पूर्व आ जाएगा। कहाँ है ऑप्शन? उत्तर पूर्व। हरियाणा में अगर अरावली की पूछे तो अरावली की हरियाणा में दक्षिण भी करके आ सकते हो। अगर दक्षिण ऑप्शन में नहीं है तो आप दक्षिण और पश्चिम भी दोनों राइट आंसर रहेंगे। उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम दिया हुआ है तो दक्षिण में है कौन सी पहाड़ी, दक्षिण में अरावली की, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ अरावली की, है ना। अगर ऐसे उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पूर्व दिया हो तो आपका दक्षिण पश्चिम राइट आंसर रहेगा। चलिए इतना कर लोगे, है ना। अब देखो अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए अपने शिवालिक पहाड़ी, शिवालिक पहाड़ी हरियाणा के कितने एरिए को घेरती है, शिवालिक। अगर आप अपने अरावली कितने एरिए को घेरती है, अरावली, अरावली, ठीक है, तो याद रखना शिवालिक है वो हरियाणा को 1.67% को घेरती है, है ना, 1.67% है टोटल एरिए में से। और अरावली है वो 3.09% घेरती है, 3.09। और हरियाणा में रेतीला मैदान, रेतीला मैदान अगर पूछा जाए, रेतीला मैदान, तो हरियाणा में रेतीला मैदान जी 11% है। कितना है? 11% रेतीला मैदान है, ठीक है, हो जाएगा, कर लोगे बिल्कुल जी। ये प्रश्न आपको अच्छे लेवल के ध्यान में रखने। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद अपने कन्नौज पर शासन किया था, कन्नौज पर शासन किया था हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद। पहली पहली राजधानी थानेसर, दूसरी राजधानी कन्नौज। तो किसने किया था भाई? गुर्जर प्रतिहार ने। किसने किया था? गुर्जर प्रतिहार ने किया था। वही आए थे इनके बाद में, जो एरिया हर्षवर्धन का था इसको घुमा दिया पर्सन को, थोड़ा कन्नौज पूछ दिया, तो एक ही बात है भाई, वर्धन वंश के बाद में गुर्जर प्रतिहार वंश आया है, तो इन्होंने ही कन्नौज पे अधिकार कर लिया, ठीक है, बिल्कुल जी, गुर्जर प्रतिहार काल, ठीक है। गुर्जर प्रतिहार काल का महिर भोज नाम सुना है? क्या नाम था जी? महिर भोज, जिसके समय पेवा में घोड़ों के अवशेष मिले, वो गुर्जर प्रतिहार वंश का था महिर भोज, ठीक है। हाँ जी, अंबाला के लिए अंबाला प्रसिद्ध है किसके लिए? आम के लिए अंबाला भाई प्रसिद्ध है। आम ज्यादा पूछा जाए तो यमुनानगर, लेकिन ये प्रश्न ऐसे ही आता है बार बार, ठीक है। चलिए, अंबाला सिलाई मशीन के लिए भी प्रसिद्ध है, है ना, आपको पता होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए। वह नृत्य जिसमें गोपियां कृष्ण के चारों ओर वर्त बनाती है, क्या कहलाता है? गोपियां कृष्ण को चारों तरफ से घेर लेती है, है ना, ऐसा कौन सा नृत्य? भरतनाट्यम, मराठी, रासलीला, बिहू। इसे तो समझ रहे हो, भरतनाट्यम कहाँ का है भाई? भरतनाट्यम तमिलनाडु का है ना। मराठी, मराठी ये महाराष्ट्र साइड का हो जाएगा। बिहू असम का है। रासलीला आ जाएगा भाई, क्या आ जाएगा? रासलीला आ जाएगा। उत्तर क्या आएगा आपका? रासलीला। रासलीला में आपको ध्यान में रखना है, गोपियां कृष्ण को चारों ओर वर्त बना के घेर लेती है। रासलीला वृंदावन और मथुरा इस साइड का फेमस है, है ना, यानी यूपी का। चलिए अगले पे आइए। वैसे आ जाए रासलीला प्रसिद्ध है हरियाणा में, पूछ, भारत में पूछा जाए हरियाणा, यूपी, बिहार, तो आप उत्तर करके आओगे यूपी। लेकिन ऐसे है हरियाणा में प्रसिद्ध है तो आप क्या करके आओगे? हरियाणा में किस से? उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, तो पूर्व यूपी के साथ लगता हुआ। अगर जिले दे दे तो मेवात साइड का, मेवात, फरीदाबाद, पलवल, होडल साइड, ठीक है। चलिए कुरुक्षेत्र के युद्ध में का वर्णन धृतराष्ट्र को किसने सुनाया था? संजय ने सुनाया था, सारा का सारा विवरण, ठीक है भाई। चलिए, है ना, अगर पूछा जाए कि गीता में कुल कितने श्लोक है, गीता में कुल श्लोक कितने, बताओ भाई, गीता में कुल कितने श्लोक है, गीता में कुल कितने श्लोक है? कौन उत्तर बताएगा? जो उत्तर बताएगा सही उसको हरियाणा रफ्तार बुक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भेजी जाएगी। एक अक्टूबर तक का इसमें करंट अफेयर का डाटा है, ठीक है। सर्वेक्षण रिपोर्ट को छोड़ के सारा मामला इसमें से आया हुआ है पेपर में, ठीक है। हाँ जी बताइए, गीता में कुल कितने श्लोक है? एक तो अपने जो लड़की थी पहले, है ना, पूजा प्रिंस नाम से, है ना, इसके बाद बताओ सात सौ। जी बिल्कुल है, सबसे पहले उत्तर आया है सुरेंद्र कौर का, कितने हैं जी? सात सौ। सुरेंद्र कौर ने बहुत बढ़िया आंसर दिया, ये पेपर में आया हुआ है, सात सौ श्लोक पेपर में आया हुआ है। ये मैं टाइप नहीं कर पाया, पाँच सौ टारगेट था मेरा आज, लेकिन मैं जो चीजें मेरे दिमाग में आ रही है साथ के साथ बताता जा रहा हूँ। गीता में कितने श्लोक है? सात सौ। सात सौ में से अधिक से अधिक भगवान श्री कृष्ण के हैं, कुछ इसके धृतराष्ट्र के हैं और कुछ इसके संजय ने भी बोले थे, ठीक है। इन तीनों ने सात सौ श्लोक बोले हैं टोटल। चलिए अगले पे आ जाइए, अपने भगवान श्री कृष्ण अर्जुन भी आएगा, अर्जुन भी, कृष्ण, कृष्ण के बाद अर्जुन ने ज्यादा जवाब दिया, फिर धृतराष्ट्र ने भी संजय से पूछा, संजय ने भी कुछ ना कुछ श्लोक बोले। चलिए, महाभारत का युद्ध अपने किस दौरान हुआ था? तो महाभारत का युद्ध नौ सौ ईसा पूर्व, क्या आएगा जी उत्तर है नौ सौ ईसा पूर्व। वैसे देखा जाए तो साढ़े नौ सौ ईसा पूर्व है, लेकिन ये नियर में बताइए साढ़े नौ सौ है ही नहीं ऑप्शन में, आठ सौ है, सात सौ है, छह सौ है, नौ सौ है। तो नौ सौ ईसा पूर्व महाभारत का युद्ध लड़ा गया था। आपको ध्यान होगा अठारह दिन तक ये महाभारत का युद्ध चला था। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। देखिए, हरियाणा में बच्चों की स्थिति सुधारने के लिए कार्यान्वित किया गया है, बताओ कौन सी योजना परियोजना चलाई गई है? एकीकृत बाल विक, बाल विकास योजना, ठीक है। बच्चों की स्थिति सुधारने के लिए एकीकृत बाल विकास परियोजना का शुभारंभ किया, उस समय करंट का था भैया, ठीक है, है ना। बाकी रिपीट हो जाए क्या पता, तो एकीकृत बाल परियोजना रखना। चलिए, मुस्तफाबाद का नया नाम क्या है? मुस्तफाबाद का सरस्वती नगर है। अगर सरस्वती नगरी बोल देते तो सिरसा को कहते हैं, किसे कहते हैं? सिरसा को कहते हैं। इसका नाम किस व्यक्ति ने रखा था? किस व्यक्ति के कारण मुस्तफाबाद यमुनानगर में है, कहां पे है मुस्तफाबाद? है यमुनानगर में है। किस व्यक्ति के कारण मुस्तफाबाद को सरस्वती नगर कहने लग गए? उस व्यक्ति का नाम बताओ। दर्शन लाल जैन। कौन था जी वो? दर्शन लाल जैन। लीजिए, दर्शन लाल जैन, यमुनानगर का समाज सेवी दर्शन लाल जैन, जिन्होंने सरस्वती नदी के बारे में उत्खनन कार्य किया, इनकी मृत्यु भी हो गई है। भिवानी बोर्ड की जो किताबें आई है, पहले पेज पे दर्शन लाल जैन को किताब समर्पित की गई है। प्रेरणा मानी है इनसे कि हरियाणा सामान्य ज्ञान जोड़ा है ना बुक के अंदर, वो इन्हीं को प्रेरणादायक मान के जोड़ा है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा नगर निगम संशोधन है।
अधिनियम के अनुसार शहरी स्थानीय निकाय के चुनाव लड़ने के लिए पुरुष न्यूनतम योग्यता होनी चाहिए। तो कितनी होनी चाहिए भाई? पुरुष योग्यता कितनी होनी चाहिए? जनरल कैटेगरी का पूछ रहा है, ठीक है, क्योंकि जब कोई चीज़ का जिक्र ना हो, पुरुष का आया है लेकिन आरक्षित का नहीं है तो ये सामान्य, तो दसवीं आएगा, ठीक है। L L B M B S बारहवीं नाना जी क्या आएगा? दसवीं आएगा, ठीक है। आपको इतनी याद रखना है, चाहे आपका शहरी स्थानीय निकाय हो या आपका हो अपने बात करें ग्राम पंचायत, पंचायत वाला याद कर लीजिए अच्छे से। पंचायत में पुरुष अगर आप बात करूं मैं मैन की, अगर जनरल कैटेगरी से है तो दसवीं, और पुरुष अगर बात करूं मैं लगा लेते हैं यहाँ पर, क्या यहाँ पर क्या लिखें भाई, यहाँ लिख देता हूँ, अगर वो रिजर्व कैटेगरी से है तो आठ, ठीक है, हो जाएगा रिजर्व कैटेगरी से आठ। अगर महिला है, ठीक है, अपने जनरल की रिजर्व कैटेगरी से है तो आठ आ जाएगी, यहाँ पे महिला लिख दूँ वुमेन, आठवीं आएगी, यहाँ पाँचवीं आएगी, ठीक है। तो ये आपको रेशियो ध्यान में रखना है, पेपर में डायरेक्ट डायरेक्ट सीधा सीधा पूछा जाएगा। पहली हरियाणवी फिल्म कौन सी है? तो आपको उत्तर इसमें धरती रहेगा 1968 में। 1970 में हरफूल सिंह जाट जुलानी आई थी जी, कौन सी? हरफूल सिंह जाट जुलानी, ठीक है, कर लोगे ना ये फिल्में बार बार। पेपर में लाडो फिल्म के बारे में आता है, लाडो फिल्म कब आई थी? 2000 में। लाडो फिल्म कब आई? 2000 में। इसे पहली फिल्म हरियाणा की, हरियाणा की पहली फिल्म जिसे राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया, जिसे राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया, तो कौन सी थी जी? लाडो फिल्म थी, याद रहे भाई, ठीक है। चलिए बाकी चंद्रावल वगैरह का आपको पता ही है। लीजिए जोगिंदर सिंह एक साहित्यकार है, कहाँ से? प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। जोगिंदर सिंह एक साहित्यकार है, किस जिले से बिलोंग करते हैं? एक जोगिंदर सिंह है, क्रिकेटर भी है भाई, वो गुरुग्राम से। जोगिंदर सिंह क्रिकेटर गुरुग्राम से, पहले रोहतक से संबंध रखते थे, गुरुग्राम से है वो, ठीक है। लेकिन ये जोगिंदर सिंह साहित्यकार है, ये कहाँ से है? जोगिंदर सिंह साहित्यकार है शाहबाद, कहाँ क्या आएगा भाई? शाहबाद कुरुक्षेत्र से, शाहबाद कुरुक्षेत्र से जोगिंदर सिंह है, क्या है भाई? एक साहित्यकार है। एक पेपर में बार बार आया हुआ है, प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट का नाम बताओ, ठीक है, जिसका संबंध हरियाणा के गुरुग्राम से है और उसने अपने भाई जो कारगिल विजय दिवस का कार्टून बनाया था, बताओ। कारगिल, कारगिल, कारगिल विजय, विजय का कार्टून, कार्टून है, ठीक है, कार्टून बनाया था। किसने बनाया था, वो व्यक्ति कौन था जिसका संबंध अपने कहाँ से है? गुरुग्राम से। क्या आएगा? शेखर गुरेरा। क्या आएगा भी? शेखर गुरेरा। ये आता है बार बार पेपर में। एक आया था पेपर में, तूने मेरे जाना नामक गीत किसका है? पर प्रसिद्ध गीत था ना, तूने मेरे जाना, सिरसा का वो व्यक्ति बताओ जिसने तूने मेरे जाना नामक गीत। ये सारे प्रीवियस ईयर के बता रहा हूँ, जो एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए बताइए, तूने मेरे जाना कौन था भाई? सिरसा का कौन है वो व्यक्ति? बाल मुकुंद गुप्त हरियाणा के एक साहित्यिक है। कैसे साहित्यिक है भाई अनुज बता, बाल मुकुंद गुप्त कैसे हैं?
उर्दू है। अच्छा ऑनलाइन वाला बताओ भाई, शाबाश फटाफट। बाल मुकुंद दास गुप्त गुडियाणी कहाँ से हैं? गुडियाणी। और गुडियाणी कहाँ पड़ता है जी आपका? रेवाड़ी में। कहाँ पड़ता है? रेवाड़ी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है, बाल मुकुंद गुप्त का। और अपने इन्होंने शिव शंभू के चिट्ठे, भारत प्रताप, ठीक है, है ना, इस जैसे कई रचनाएं इन्होंने लिखी थी, ठीक है भाई। हाँ जी बताओ भाई, उर्दू, हिंदी, हिंदी डी सी, है ना, बताओ शाबाश फटाफट। राइट आंसर क्या आएगा भाई इसका? राइट आंसर है हिंदी आएगा भाई, ठीक है, क्या आएगा? हिंदी कवि थे। मालदेव भी कैसे थे? हिंदी कवि थे। नाम पे देखो बाल मुकुंद गुप्त, गुप्त गुप्त गुप्ता, हिंदी हिंदी, जैसे भी करो आप इसको थोड़ा याद रखना भाई, ठीक है। बाल हिंदी का शब्द ऐसे कर लीजिए, ठीक है, उसमें मालदेव, देव हिंदी है, ठीक है। हरियाणा का क्षेत्रफल है चौवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। अगर वर्ग स्क्वेयर, ये वर्ग किलोमीटर में है, वर्ग मील में आए तो one seven zero seven zero वर्ग मील कराएंगे। क्या कराएंगे? वर्ग मील कराएंगे, ठीक है, one seven zero seven zero, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। भारत के क्षेत्रफल का कितना परसेंट है ये? हरियाणा का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना है? एक पॉइंट तीन चार प्रतिशत है। ओहो, चौवालीस दो सौ बारह वाला कहाँ रह गया? ए है यार, ये लो ए है, ठीक है, चौवालीस हजार दो सौ बारह लो भाई, ठीक है, तो एक पॉइंट तीन चार प्रतिशत रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, ठीक है भाई। देखिए अगला, निम्न में से कौन सी पहाड़ियां हिमालय और मैदान के बीच में योजक है? बताओ कौन सी पहाड़ियां हिमालय, ये हिमालय है, ठीक है, ऊपर वाला हिमालय है, पंचकूला है, ये अम्बाला है, है ना, यमुनानगर है, ये आपकी रहेगी पहाड़ी, ठीक है। इसमें नीचे क्या है? मैदानी भाग है, इनके बीच में एक संयोजक है। कौन सी पहाड़ी? टिपरा है ये, टिपरा। आ, टिपरा को टिपड़ा ही लिखा जाएगा, पेपर में भी आर ए होगा, अड़ा लिखा जाएगा, तो कंफ्यूज नहीं होना। मोरनी पहाड़ी, अरावली पहाड़ी, अम्बाड़ा की पहाड़ी। तो भाई हिमालय और मैदान के बीच में टिपरा पहाड़ी उतर करके, मोरनी नहीं करके आएंगे, क्या करके आएंगे? टिपरा पहाड़ी, ठीक है। राइट आंसर क्या रहेगा आपका? टिपरा पहाड़ी रहेगा भाई, ठीक है, टिपरा करके आना है। टिपरा पहाड़ी के नीचे से घग्गर जाती है, ये टिपरा है, ये टिपरा है, नीचे क्या है? मोरनी है, ठीक है, मोरनी है। तो बीच में से कौन सी नदी जाती है भाई? घग्गर। तो भाई पूछा जाए घग्गर के ऊपर उत्तर में क्या है? टिपरा। घग्गर के, टिपरा के दक्षिण में क्या है? घग्गर नदी है, ठीक है। लीजिए इसको ऐसे ही आंसर करेंगे। मोरनी भी वैसे सही है, लेकिन टिपरा ही करके आएंगे, ठीक है। टिपरा प्रसिद्ध पहाड़ियाँ हैं और ये मोरनी से थोड़ी ऊपर है, नीचे मैदान, मैदान आना शुरू हो जाता है जब अपनी नदी आती है ना, ये कौन सी? घग्गर नदी आती है। घग्गर तो मैदान में ही आएगी ना, पहाड़ों के ऊपर थोड़ी ना चढ़ेगी, बीच में जगह आ जाती है, वो मैदान ही कहलाता है बीच वाला भी। चलिए, अरावली पहाड़ियों की मुख्य उपस्थिति किस जिले में पाई जाती है? तो अरावली की कहाँ पाई जाती है बताओ भाई?
अरावली कहाँ कहाँ है? गुड़गांव, फरीदाबाद। इस देखो दोनों जगह पढ़ते हैं ना आपा, अपने को पता है महेंद्रगढ़ में अरावली है, भिवानी में अरावली है, दादरी में भी है, रेवाड़ी में भी कुछ न कुछ है, और अपना गुरुग्राम में भी अरावली है, मेवात में भी अरावली है, ठीक है, और फरीदाबाद, इस एरिया में सब जगह है लगभग लगभग। लेकिन इस कंडीशन में पेपर में आए तो भाई आपको पहले प्रायिकता गुरुग्राम में ज़्यादा है, ठीक है, यहाँ पर तो नाम मात्र है फरीदाबाद। गुरुग्राम में आपने सुना होगा सोहना, ठीक है, है ना, तो सो हाँ अरावली का प्रवेश द्वार। चलिए उत्तर क्या आएगा आपका? गुड़गांव आएगा, ठीक है। तो इसको आप ध्यान में रख लेना, भिवानी मेन रूप से भिवानी, दादरी, गुरुग्राम, मेवात और कौन सा अपना महेंद्रगढ़, और उसके बाद में रेवाड़ी में भी कुछ न कुछ है। इन रेवाड़ी में इन चारों से कम है, ठीक है, और सबसे लास्ट में फरीदाबाद। तो इस कंडीशन में आपका उत्तर है गुरुग्राम ही रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से कौन सर्वाधिक बार हरियाणा विधानसभा के स्पीकर रह चुके हैं? सबसे अधिक बार है हरमिंदर सिंह चड्ढा। कितने टाइम है? तीन बार। कितने बार भाई? तीन बार, ठीक है, है ना। तो ये तीन बार, और हरमिंदर सिंह चड्ढा आपका राइट आंसर। कम का कौन है? कम का बताओ कौन है? राव वीरेंद्र सिंह। कम कौन है भाई? राव वीरेंद्र सिंह, ठीक है, राव वीरेंद्र सिंह का सबसे कम में हो जाएगा, ठीक है। क्या इसके बारे में पूछ रखा है? स्पीकर के बारे में पूछ रखा है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दमदमा झील कहाँ है? तो दमदमा झील, खलीलपुर झील, गाटा झील, ठीक है, कौन सी? गाटा झील, भीमकुंड झील, भीमकुंड झील, ठीक है, और एक बसई आदर्श, इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट है बसई आदर्श या आदर्श झील बोल दो, बसई आदर्श झील, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पेपर में आती है ये वाली झील। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। अगला देखिए, सूर्य देव को समर्पित झील है। तो सूर्य देव को समर्पित झील कौन सी है भाई? दामोदर झील, अनंगपुर झील, सूरजकुंड झील, हथनीकुंड झील। हथनीकुंड तो भाई बांध है, ठीक है। दामोदर झील, ऐसी तो हरियाणा में दामोदर तो अपने दमदमा है, दामोदर तो है ही नहीं। अनंगपुर ये भी एक बांध है। उत्तर अपने आप झील में सूरजकुंड निकल गया, लेकिन याद रहे सूरजकुंड झील है ना, सूरजकुंड, इसका आकार सूर्य की तरह बनाया गया। कैसे? उगते हुए सूर्य की तरह, थोड़ा सा ऐसे कर दीजिए जैसे सूर्य निकलता है ना सुबह सुबह, उस आकार में बनाई गई है सूरजकुंड, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य आते हैं। एक आपका आता है बड़खल झील। क्या जी? बड़खल झील। बड़खल का अर्थ क्या है? बड़खल का अर्थ क्या है? तो बड़खल का अर्थ आएगा बिना किसी रुकावट, बिना किसी रुकावट, रुकावट, ठीक है, बिना किसी रुकावट। ये बड़खल का अर्थ है, फारसी भाषा का शब्द है बड़खल। जैसे अपना हिसार, हिसार का अर्थ क्या निकलता है? किला या दुर्ग निकलता है ना, वही फारसी का है, ये भी फारसी का है। ज़्यादातर भाषा के जो पुराने नाम है फारसी भाषा से बहुत सारे नाम है मैच करते हैं, लिए गए हैं, ठीक है। चलिए अगले पे आ जाइए। यमुना नदी हरियाणा में वन के पास में प्रवेश करती है। कौन से वन के पास? भी कलेसर वन के पास, ठीक है। उत्तर क्या आएगा? कलेसर, कलेसर लिखा कलेसर आएगा, ठीक है। तो कलेसर के पास में प्रवेश करती है। बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है। अगर ये ना दिखे ना आपको, कलेसर ऑप्शन में ना हो, तो यमुना नगर का कौन सा स्थान करेंगे फिर आप बताइए कौन सा स्थान? ताजे वाला। फिर क्या करेंगे? ताजे वाला। ताजे वाला भी ऑप्शन में होता, ताजे वाला, तो भी आंसर कलेसर ही रहता। क्या रहता अपना? कलेसर ही रहता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। देखिए आज का हरियाणा ब्रिटिश शासन के नियंत्रण में किस वर्ष आया था? आज का जो अपना हरियाणा है सेम है, वो ब्रिटिश शासन के नियंत्रण क्षेत्र में किस वर्ष आया था? तो सुरजी अर्जन गांव की संधि के तहत हरियाणा आया था, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखनी है बातें, बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन देखिए, खाने के संबंध में हरियाणा डॉट डॉट कहलाता है। क्या कहलाता है? रोटी की भूमि। खाने के क्षेत्र में क्या कहलाता है? रोटी की भूमि। बहुत छोटा सा एरिया है फिर भी, ठीक है। तो रोटी की भूमि याद रखना, अनाज की भूमि भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। खाने की दृष्टि से बात हो रही है ये। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। लीजिए अगला क्वेश्चन देखिए। लो भी, कौन सा हरियाणा का सबसे बड़ा जिला है? तो भाई बड़ा बड़ा छोटा, ये तो पहले का प्रश्न है, पहले तो भिवानी हो जाएगी, इनमें से ऐसे भी आ जाए तो कौन सा बड़ा है? अब बताओ इनमें से पहले तो भिवानी था, लेकिन अब वर्तमान में सेम ये रिपीट हो जाए ना तो पहले वाले का आंसर बदलेगा, ठीक है, इसका आंसर बदल जाएगा क्योंकि ये पेपर में पहले आया था। बड़ा जिला कौन सा है? तो बड़ा जिला कौन सा है भाई? सोनीपत है, हिसार है, फरीदाबाद है या भिवानी है? तो उत्तर क्या आएगा? हिसार। तीन हजार नौ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर के साथ दूसरे नंबर पे है कौन सा जिला अपना भाई? हिसार जिला, ठीक है। लीजिए चलिए आगे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अगला, अक्टूबर दो हजार अक्टूबर उन्नीस सौ सात, ठीक है, लाला लाजपत राय द्वारा एक राज्य स्तरीय सम्मेलन का आयोजन किया गया जिसे कहा गया। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है बिल्कुल, और नेक्स्ट टाइम आया ना तो कहेंगे नया पर्सन आ गया। अब हम कई पर्सन पेपर देखते नहीं है, कोई खुद देख के आया वो तो आंसर देखता है, बाकी दूसरों से कोई लेना देना ही नहीं है अपने को। सभी के पेपर देखा करो, ठीक है, अपना अपना नहीं सबका आगे काम आएंगे। क्या आएगा भाई? स्वदेशी आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन तो नहीं आएगा, आज़ाद हिंद भी नहीं आएगा, सत्याग्रह गांधी गुंदी का था, क्या था? स्वदेशी आंदोलन। और उन्नीस सौ सात को लाला लाजपत राय को कहाँ भेज दी? बंगाल विभाजन की बात आई है, बंगाल विभाजन उन्नीस सौ पाँच लॉर्ड कर्जन के समय हुआ था ना, तब से इन्होंने आंदोलन चलाया। बाद में उन्नीस सौ सात में आंदोलन को आंदोलन का नाम दे दिया गया स्वदेशी आंदोलन, ठीक है। तो भाई ये लाला लाजपत राय को मांडले जेल भेज दिया गया था, मांडले जेल, ठीक है, मांडले जेल। अगर पेपर में आए कि मांडले जेल, लाला लाजपत राय को भाई मांडले जेल कब भेजा गया था, कहाँ पे?
मांडले जेल। तो मांडले जेल म्यांमार में पड़ती है ना भाई, तो मांडले जेल भेज दिया गया था 1907 में। ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है भाई। लाला लाजपत राय, ठीक है, हिसार इनका केंद्र, हिसार में आर्य समाज की शाखा लेके आए, हिसार में कांग्रेस की शाखा ले गए, रोहतक में कांग्रेस की शाखा लेके। प्रसिद्ध अभिनेत्री जूही चावला का संबंध किस जिले से है? अंबाला से है, ठीक है। और कौन कौन है भाई अंबाला से प्रसिद्ध? आपको पता होगा परिणीति चोपड़ा अंबाला से है, है ना। इसके अलावा मैं बात करूं ओमपुरी कहाँ से है? अंबाला से है, ठीक है। बताइए प्रसिद्ध अपने अभिनेता अपर आ, क्या नाम था भाई, वेद गांधी। बताओ इसका जो राइट आंसर बताएगा उसे आज का कोर्स फ्री मिलेगा। वेद गांधी का संबंध है, वेद गांधी, ना ना जोर से नहीं बोलना, आपको बताना नहीं है किसी को, मैं इनसे पूछ रहा हूँ, ठीक है। जो अपना कंप्लीट बैच है पूरा का पूरा सात सौ रुपये वाला Divine Study ऐप पे, वो बिल्कुल फ्री मिलेगा। वेद गांधी बता दो भाई, वेद गांधी, हाँ जी ओमपुरी आ गया। वेद गांधी का पूछ रहा हूं मैं, तो राइट आंसर दीजिए। यमुना नगर कौन है ये? नसीर हुसैन, बिल्कुल नसीर हुसैन का सबसे पहले आंसर आया भाई, नसीर हुसैन आपका सही है। क्या आएगा उत्तर? यमुना नगर आएगा, ठीक है, यमुना नगर आपका राइट आंसर है, वेद गांधी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। डिजाइन, अच्छा, चंडीगढ़ उच्च न्यायालय की इमारत का डिजाइन बनाया था, तो किसने बनाया था? तो वही बात है, चंडीगढ़ में जो चीज़ बनी है, रॉक गार्डन नेकचंद को छोड़ दो, ठीक है, रॉक गार्डन नेकचंद को छोड़ दो, बाकी में ली कार्बूजियर को छोड़ दो, ठीक है। और दिल्ली में जो चीज़ बनी है वो क्या आएगी? एड, एडविन लुटियंस, ठीक है। चाहे संसद भवन हो, राष्ट्रपति भवन हो, दिल्ली के रूपरेखा हो, ये दिल्ली के बारे में आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। अगला क्वेश्चन क्या है कि डॉट डॉट में पुरातात्विक खोज दर्शाती है कि हरियाणा में मौर्य समाज का, हरियाणा मौर्य समाज का भाग था। बताओ कौन सी चीज हमें बताती है कि हरियाणा मौर्य समाज का भाग था? एमसीक्यू पढ़ रहे हैं प्रीवियस ईयर के, जो नया है, जो इस चैनल पे न्यू है भाई, चैनल को क्या कर लेना, subscribe कर लेना, ठीक है। चैनल को subscribe करिए, आपका अपना YouTube चैनल है। बेल आइकन दबा लीजिए, घंटे का बटन ऐसा है, उस पर आप क्लिक करोगे ना घंटे पे, ठीक है, तो ऐसा हो जाएगा। ऐसा करना है अपने को ताकि नोटिफिकेशन आ जाए। मौर्य समाज का बताओ उत्तर क्या करके आते, अगर सेम ये रिपीट हो जाए पेपर में, बिल्कुल जी क्या आएगा, सुग या सुग, ठीक है, घ आएगा इसमें, बिल्कुल राइट आंसर है जी आपका सी इसका। यमुना नगर में स्थान कहाँ पे है? यमुना नगर में है। अगला देखिए, हरियाणा की विधानसभा संविधान की अनुसूची में शामिल विषयों पर कानून बना सकती है। तो देखिए सीधी सी बात है, संसद बनाएगी कानून देश के अंदर और राज्य में बनाएगी विधानमंडल। राज्य में क्या बनाएगी? विधानमंडल। तो हरियाणा में भाई बात करें विधानमंडल का एक ही भाग है, निम्न स्तर विधानसभा। कौन सा है? विधान सभा है हरियाणा में। तो विधानसभा है तो यानी विधानमंडल और अपने संसद का कानून सातवीं अनुसूची में, कौन सी? सातवीं अनुसूची में, संघ सूची, केंद्र सरकार संसद बनाएगी, राज्य सूची हरियाणा सरकार बनाएगी, ठीक है, कोई भी सरकार हो चाहे विधानसभा द्वारा, और समवर्ती में दोनों मिलके बनाएगी, ठीक है। तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है सातवीं अनुसूची। चलिए अगले पे आ जाइए। हरियाणा की स्थापना डॉट डॉट की संसदीय समिति की स्तुति पर हुई है, है ना। बताइए हरियाणा की स्थापना तो सरदार हुकम सिंह करके आएंगे। क्या करके आएंगे? सरदार हुकम सिंह। सरदार हुकम सिंह समिति आपको ध्यान होगा 23 सितंबर 1965 को गठित की गई थी और इसने अपने अंडर में, अपने अंडर में तेईस अप्रैल, तेईस अप्रैल 1966 को एक अपने सीमा आयोग बनाया था। J C Shah, M M Phillips, S Dutt, तीन बंदे इसमें थे। इसने अपनी रिपोर्ट दी थी इकतीस मई को। कब दी थी? इकतीस मई को, और इकतीस मई 1966 को। इसकी रिपोर्ट के अनुसार सरदार हुकम सिंह ने 18 तारीख नौवें महीने में 1966 में भारत का 18वां संवैधानिक संशोधन कर दिया और हरियाणा 17वें राज्य के रूप में उभर कर आया, 17वें राज्य के रूप में उभर कर आया। ये प्रोसेसिंग है पूरी की पूरी हरियाणा निर्माण की। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सुल्तानपुर पक्षी विहार है, तो सुल्तानपुर पक्षी विहार सीधी सी बात सुल्तानपुर दे ही रखा है, प्रॉपर स्थान सुल्तानपुर हो जाएगा, ठीक है, सुल्तानपुर पक्षी विहार। लीजिए अगला देखिए, अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए। हर्षवर्धन राजा द्वारा शासित थानेसर के आसपास डॉट डॉट थी, तो किसके आसपास भाई? कुरुक्षेत्र के आसपास, ठीक है। राइट आंसर क्या रहेगा आपका? कुरुक्षेत्र इसका राइट आंसर रहेगा। देखिए हरियाणा भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। जनसंख्या की दृष्टि से हरियाणा कौन सा राज्य है भाई? सोलहवां, सत्रहवां, पंद्रहवां, चौदहवां। इसमें भाई क्या आएगा? अठारहवां राज्य। ऑल ऑप्शन रॉन्ग है, अठारहवां राज्य है, ठीक है, जनसंख्या में अठारहवां स्टेट है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। ग्यारहवें राज्य विधानसभा, सेम पेपर आया था, ग्यारहवें राज्य विधानसभा के चुनाव हुए हैं, 2014 उत्तर माना गया। अब देखिए इसमें टाइपिंग है, मिस्टेक है। अभी कौन सी विधानसभा चल रही है फिलहाल में? चौदहवीं विधानसभा 2019 से, ठीक है। और तेरहवीं विधानसभा कब आई थी? तेरहवीं विधानसभा आई थी अपने भाई 2014 में, ठीक है। तो ये यहाँ पर गलती है थोड़ी, ठीक है। चलिए इस चीज़ों को आप ध्यान में रख लेना। आगे चलिए अगले क्वेश्चन देखिए, हरियाणा राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है? तो कितने राज्यों से? पाँच से, और दो क्या है? यूटी। चलिए कौन कौन से पांच राज्य? ऊपर से देखिए, हरियाणा के उत्तर में कौन सा है? हिमाचल प्रदेश। हरियाणा के दक्षिण में कौन सा है? राजस्थान, ठीक है। हरियाणा दो हो गए। हरियाणा के पूर्व में कौन सा है? अपने यूपी। हरियाणा के उत्तर और पूर्व में कौन सा है? उत्तराखंड। हरियाणा के उत्तर और पश्चिम में कौन सा है? पंजाब, ठीक है। तो ये पांच राज्यों की सीमा हरियाणा और उत्तराखंड से भी अपने लगती है, ठीक है। पांच करके आने हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए फटाफट एक बार लीजिए। अगला क्वेश्चन पूरी स्क्रीन पे दिख रहा है ना आपको। देखिए, भारत में आधुनिक कृषि के संदर्भ में निम्न में से कथनों से विचार कीजिए। इसकी वजह से 1950 में कृषि उत्पादन हरित क्रांति हुई। 1950 में तो कोई हरित क्रांति नहीं हुई। इसमें गेहूं के बीज उच्च उत्पादक किस्में केवल लाई गई, इसमें और भी आ जाएगी, केवल गेहूं भी नहीं आएगी। पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों ने सबसे पहले भारत में आधुनिक कृषि क्या है, तरीकों का उपयोग किया। ये सही है, एच वाई, ये दोनों सही है। मतलब आप देख लेना इन दोनों को भाई, तीन और चार है क्या कहीं, तीन और चार है, ये वाला सही राइट है भाई, ठीक है। ये Previous year का क्वेश्चन है भाई, इस टाइप का आया हुआ है एक पेपर में। करनाल का युद्ध हुआ था, तो करनाल का युद्ध बताओ कब हुआ था, पहले ये बताइए करनाल का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ उनचालीस में लड़ा गया था ना भी करनाल का युद्ध, ठीक है। किस किस के बीच लड़ा गया था? नादिर शाह और मोहम्मद शाह रंगीला। तो नादिर शाह यहाँ भी है और यहाँ नहीं है, यहाँ भी है, मोहम्मद शाह रंगीला। तो याद रखना ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है अभी। चलिए अगले क्वेश्चन पे नेक्स्ट पे आ जाइए। लीजिए अगला क्वेश्चन, पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया, बहुत सिंपल है, तीनों के तीनों पता है, पंद्रह सौ छब्बीस, ठीक है, पंद्रह सौ छब्बीस और पंद्रह सौ छप्पन और सत्रह सौ इकसठ। सत्रह सौ इकसठ वाला चौदह जनवरी, कितने जनवरी? चौदह जनवरी। पंद्रह सौ छप्पन दूसरा युद्ध पाँच नवंबर, ठीक है, और ये आएगा इक्कीस अप्रैल, इक्कीस अप्रैल। तीनों की डेट याद कर लेना, क्योंकि ये चीज़ें तो नॉर्मल है, लेकिन डेट आपको थोड़ी ध्यान करनी पड़ेगी। देखिए, शिवालिक की पहाड़ी डोट डोट जिले में नहीं पाई जाती, तो अंबाला, पंचकुला, यमुनानगर, क्या जाएगा उत्तर सीधा सिरसा आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे देखिए, जहां लग रहा है कि आसान है उसको आगे निकाल देते हैं। हरियाणा के प्रथम राज्यपाल थे डॉक्टर अपने क्या जाएगा श्री धर्मवीर सिंह। ये अगर पे, पेपर में आए कहाँ से थे? बिजनौर यूपी से। कहाँ से थे भाई? बिजनौर, बिजनौर आएगा, बिजनौर यूपी। राइट आंसर क्या रहेगा? बिजनौर उत्तर प्रदेश से थे, ठीक है भाई। अभी वर्तमान में अठारहवें राज्यपाल कौन है? अठारहवें राज्यपाल कौन है भाई? बंडारू दत्तात्रेय। कहाँ से हैं? हैदराबाद से, हैदराबाद से हैं वर्तमान वाले, हैदराबाद तेलंगाना में पड़ता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए, भगवान शिव की कृपा से अर्जुन को एक शस्त्र प्राप्त हुआ जो कहलाता है, बताओ भी, भगवान शिव की कृपा से अर्जुन को एक शस्त्र प्राप्त हुआ, क्या कहलाता है? क्या कहलाएगा? पशु अपने पाशु, पाशुपत, पाशु पतास्त्र, पाशुपतास्त्र, ठीक है, पातु पाशुपतास्त्र हो जाएगा भी। और इसके अवशेष कहाँ से मिले अपने को, है ना, कहाँ से उत्तर क्या करके आएंगे, सिरसा से, ठीक है, पाशुपतास्त्र जो भी है, ठीक है भाई, पढ़ लेना आप। चलिए देखिए भाई, कई जगह जीभ अटक जाती है ना। पांडवों के गुरु द्रोणा कुरुक्षेत्र में, कुरुक्षेत्र के युद्ध के दौरान किस ओर से लड़े थे, किस ओर से लड़े थे भाई, कौरवों की तरफ से। तभी तो सामने अर्जुन के कौन आ गया था, गुरु द्रोणाचार्य आ गया था। और अर्जुन ने क्या किया, हथियार डाल दिए, है ना। फिर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं क्या हो गया, तो बोले मेरे सामने मेरा गुरु खड़ा है। बोले तेरे सामने तेरा गुरु खड़ा है। बोले अच्छा, अगर तू हथियार नहीं उठाएगा तेरा गुरु तुझे मार नहीं देगा, ठीक है, सही बात है ना। बोला हो सकता है ये बात तो सही है। बोला वो कर्म कर रहा है ना अपने, बोले बिल्कुल, तो तू भी तेरा कर्म कर, ये कर्म करो, फल की चिंता मत करो। ये जब गुरु द्रोणाचार्य सामने आते हैं, किसके, अपने अर्जुन के, तब भगवान श्री कृष्ण कहता है कि कर्म कर बेटे, फल की चिंता मत कर। फिर ठीक है, अर्जुन फिर हथियार उठाता है, ठीक है, बोलो तीर कहाँ चलाऊं, बोले वहीं चला दे जहाँ खड़ा है कौन, गुरु द्रोणाचार्य, ठीक है भाई। चलिए अगला देखिए, हरियाणा के गुड़गांव जिले का कब बना था, सीधा सीधा सिंपल से भी आ जाते हैं कई बार, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, गुजरी महल कहाँ पे है, हिसार में है, सबको ध्यान है। चलिए अगला देखिए, हाँ, हरियाणा के किस भाग में को किस भाग में करेवे निर्माण और एक अद्भुत प्रकार की मृदा, करेवे निर्माण है भाई, एक अद्भुत प्रकार की मृदा पाई जाती है, ठीक है। तो किस भाग में, ये सेम इसी तरह का आया था भाई, हिमालय के किस भाग में करेवा निर्माण, ठीक है। तो ये इंडिया जीके का प्रश्न है, Haryana GK का नहीं है। आप कहीं Haryana GK करके उत्तर पूर्वी हिमालय कराओ, ठीक है, क्या आएगा, कश्मीर हिमालय, ठीक है, ये कश्मीर हिमालय है भाई, इसका राइट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, मोरनी पहाड़ियों का उच्चतम बिंदु कौन सा है, तो कौन सा, करो, करो आ जाएगा, ठीक है भाई, करो आ जाएगा, पता है। हरियाणा में अंतरजातीय विवाह के लिए नगद पुरस्कार राशि दी जाती है, पहले एक लाख थी, अभी ढाई लाख है, कितनी कर दी गई है भाई, ढाई लाख, दो लाख पचास हजार रुपये अंतरजातीय विवाह, यानी अगर आप अपनी जाति को छोड़ के दूसरी जाति में शादी करते हैं, ढाई लाख रुपए मिलेंगे भाई, ढाई लाख, सूट दिलवा देना ढाई लाख वाला, ठीक है। अगर बात बन गई नौकरी में तो ठीक है, है ना, नहीं तो कहीं ना ढाई लाख दिलवा दे, ठीक है, तो कोई ऐसी पकड़ लेना जो आपकी जाति में ना हो, ठीक है, चाहे कोई भी जाति में हो, तो आपको क्या है कि भाई ढाई लाख रुपए मिल जाएंगे, एक सूट आ जाएगा पूरा का पूरा कंप्लीट, ठीक है, सूट सूट ही पल्ले होगा, बाकी परिवार परिवार कुछ पल्ले नहीं होगा, ठीक है। चलिए, हरियाणा सरकार ने 2015 में यह घोषित किया कि वह डॉट डॉट को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित किया विकसित किया करेंगे, ठीक है। तो बताइए अपने किसको, गुड़गांव को। पहले 2015 में गुड़गांव को किया गया था हरियाणा सरकार के द्वारा, और करनाल और फरीदाबाद को 2015 की अगर पूछा जाए ना, पुराना नहीं आएगा, करनाल और फरीदाबाद, करनाल और कौन सा, फरीदाबाद को, इसको भारत सरकार ने स्मार्ट सिटी बनाने का दावा किया था। तो ना तो करनाल स्मार्ट सिटी बना भारत सरकार से, ना फरीदाबाद बना, वैसा का वैसा पड़ा है। हरियाणा सरकार बोले गुड़गांव को बना देंगे, गुड़गांव इतना खिंडा पड़ा है, अगर कोई गुड़गांव से है तो बुरा हाल है, ठीक है। अच्छा, एक इन्फॉर्मेशन थी भाई, है ना, आपके लिए शेयर करनी थी, ठीक है। Divine Study ऐप पे कंप्लीट कोर्सेज सात सौ रुपये का, हिंदी विनोद शास्त्री सर दो सौ रुपये, इंग्लिश दो सौ रुपये, मैथ रीजनिंग दोनों दो सौ, और यहाँ पे ये चीज़ें साथ साथ में एक दो चीज़ें और देख लीजिए, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखाऊं भाई, ये देखिए अपने गुरुजी हैं राजेश सर, उनके पिताजी, ठीक है, जिला परिषद में खड़े हुए हैं। अगर कोई है नज़दीक का मास्टर वोट मांगने लग गया, ठीक है भाई, कल को अगर कोई काम होगा तो भी आप बता देना। कोई देखिए वार्ड नंबर बारह जिला परिषद हेतु छत्तीस बिरादरी के सांझे उम्मीदवार, ठीक है, हवा सिंह। तो ये मटके का निशान है, अगर कोई इस क्षेत्र में वार्ड नंबर बारह में है, कोई देख रहा है इधर गुआना अपने बुन्ना साइड का, ठीक है, तो कृपया दृष्टि दिखाएं थोड़ी, ठीक है, है ना, और भारी बहुमत से जिताएं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए भाई, ठीक है। आपने राजेश सर नहीं देखे क्या? राजेश सर जो दाढ़ी वाले, कुछ अपने वीडियो भी करवाई थी पहले, पढ़ाया भी था, ठीक है, हाँ अभी भी है अपने पास। तो रंजीत सागर बांध किस जिले में, किस नदी पर है? ये इंडिया जीके का आ गया, रावी नदी आ जाएगा। देखिए जिला क्या है, डोट डोट जिले में हल्के इंजीनियरिंग वस्तु उद्योग है। डोर डोर जिले में हल्के इंजीनियरिंग वस्तु उद्योग हैं, तो राइट आंसर आपका अंबाला आएगा, ठीक है भाई। हल्के इंजीनियरिंग उद्योग वस्तु कहाँ पे है? अपने अंबाला में। भारी उद्योग अगर पूछा जाए, ठीक है, तो आपका फरीदाबाद जाएगा। हल्के में क्या आ जाएगा? हल्के इंजीनियरिंग वस्तु उद्योग है अंबाला, आपका राइट आंसर है। पेपर में आए अंबाला ही उत्तर माना HSSC ने। देखिए हरियाणा के किस जिले का जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? तो जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक फरीदाबाद का हो जाएगा। कितना भी? चौबीस सौ बयालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। कम सिरसा का है तीन सौ तीन भाई। और पूरे हरियाणा का कितना है? पूरे हरियाणा का पाँच सौ तिहत्तर व्यक्ति। और भारत का कितना है? तीन सौ तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यही है ना भाई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। अगला देखिए, यमुना नदी हरियाणा में प्रवेश करती है किस क्षेत्र में? पूर्वी क्षेत्र में, ठीक है। अच्छा, अंबाला जिले में सिंचाई पर निर्भर है। देखिए अंबाला सिंचाई पर मैंने एक बार पेपर में इसका आपको वर्षा करवाया था, है ना, वर्षा करवाया था। देखिए इसकी मैंने आज आंसर की देखी है, ग्रुप डी में आया था ये, इसका भाई नहरी उत्तर माना गया है भाई, ठीक है। तो आप कल को भविष्य में जब भी आए इसका नहरी करके आना। मैंने दो तीन बार चेक करा कि अंबाला जिला सिंचाई पर निर्भर है, नहरी उत्तर माना गया। हरियाणा में तो वर्षा तो देखो होती ज़्यादा है अंबाला में, लेकिन पूरा अंबाला वर्षा पे निर्भर थोड़ा ही ना है, वर्षा तो हर टाइम थोड़ी ना होती है और इतनी होती नहीं हरियाणा में। हरियाणा न्यूनतम वर्षा वाला राज्य है, तो आपको नहरी करके आना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। अगला क्वेश्चन, युद्ध भूमि धर्म भूमि के नाम से जानी जाती है, कुरुक्षेत्र जाना जाता है, ठीक है। देखो भाई धर्म की भूमि यानी धर्म, धर्म की भूमि तो याद रहे कौन सी है, कुरुक्षेत्र है। धार्मिक धर्म नगरी कौन सी है, देखो पेपर में आए धर्म नगरी, धर्म नगरी तो आपके आंसर क्या हो गया, कुरुक्षेत्र। अगर पेपर में आ जाए धार्मिक नगरी, धार्मिक नगरी तो आपका उत्तर पेवा आएगा भाई। धार्मिक नगरी क्या आएगा, पेवा। मैं जब भी चंडीगढ़ और इस पंचकुला साइड जाता हूँ कभी, ठीक है, तो हर बार एन एच बावन पकड़ के एक सौ बावन पकड़ लेता हूँ आगे, ठीक है, बावन पकड़ के यहाँ से हिसार से आगे नरवाना से एक सौ बावन, तो आगे जब पेवा आता है ना इस रोड पे, ठीक है, तो जो वहाँ पे गेट लग, मेन जो वो लगा होता है अपना स्वागत करने वाला, वहाँ लिखा धार्मिक नगरी पेवा में आपका स्वागत है। और जब कुरुक्षेत्र में जाते हैं ना तो धर्म नगरी कुरुक्षेत्र में आपका हार्दिक स्वागत है। फर्क है। जब बहादुरगढ़ में जाते हैं ना, ओल्ड उद्योग विहार में आपका स्वागत है, ठीक है। और जब हम गुरुग्राम में जाते हैं, उद्योग विहार में आपका स्वागत है। और जब हम फरीदाबाद में जाते हैं, औद्योगिक नगरी में आपका स्वागत है, ठीक है। जब हम फतेहाबाद में जाते हैं, गुलाबी नगरी में आपका स्वागत है। जब हिसार में आते हैं हमें तो आपका क्या आता है, स्टील सिटी इस्पात नगरी में आपका स्वागत है, ठीक है। हो जाएगा ना ये स्वागत वाली बात है, सारी ध्यान में रख लेना। चलिए ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। लीजिए, डॉट डॉट के उत्पादन में हरियाणा का प्रथम स्थान है। तो डॉट डॉट में किस चीज़ में भाई, मशरूम में, और पूरे एशिया के अंदर मशरूम भारत प्रसिद्ध है, भारत का हरियाणा, हरियाणा का सोनीपत। लीजिए सोनीपत, खुम्बी होती है ना मशरूम भाई, ठीक है, सांप की छतरी बोलते थे आप बचपन में। किसने शाहजहाँ का मयूर सिंहासन लूटा? तो शाहजहाँ का मयूर सिंहासन नादिर शाह ने लूटा था, करनाल का जब युद्ध हुआ उसके बाद में, ठीक है। चलिए अपना बताइए शाबाश, 101 नंबर प्रश्न, अपने H U H U H M का अर्थ क्या है? Haryana urban health mission, Haryana urban health mission. Right answer क्या रहेगा? हरियाणा अर्बन हेल्थ मिशन इसका राइट आंसर। अपनी भी बुक हरिकेन में फुल फॉर्म भी दी हुई है, टोटली मैटर बढ़िया ढंग से दे रखा है। ये बुक मार्केट से आप ले ले लीजिए, काम आएगी, बहुत बढ़िया स्टैंडर्ड ढंग से लिखी हुई है भाई मेरे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पानीपत का दूसरा युद्ध हेमू, हेमू है ये, और किसके बीच लड़ा गया था? तो हेमू और अपने किसके बीच था भाई? हेमू और अकबर, ठीक है। लीजिए आगे चलें, अगला देखिए, बाग और फुलकारी का संयोजन है। लीजिए ये अच्छा आया प्रश्न, अच्छे लेवल का आया। क्या पूछ रहा है कि बाग और फुलकारी का संयोजन कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? ठीक है, बाघ और फुलकारी का संयोजन कहलाता है। क्या कहलाएगा? चौप। ये एक प्रकार से जो फुलकारी होती है ना, उसके प्रकार होते हैं। चौप बोल दो, फुलकारी बोल दो, या बोल दो आप बाघ, ठीक है। तो वैसे देखा जाए तो बाघ और फुलकारी का संयोजन मिलाने के बाद चौप बोलते हैं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य बार बार पेपर में ये आता रहता है, प्रश्न दो बार आ गया ये, ठीक है। चलिए, वर्तमान में 103 के बाद 105 आ गया, एक मिसिंग हो गया, ठीक है। 105 नंबर, वर्तमान में हरियाणा में विधानसभा की कुल कितनी सीटें हैं? तो क्या करके आएंगे? 90 सीटें हैं, 17 आरक्षित है। चलिए ठीक है, बताइए, ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग, शेरशाह सूरी मार्ग डॉट डॉट को कहा जाता है, किसे कहते हैं? एन एच वन को कहते हैं। आज किसे बोलेंगे? एन एच फोर्टी फोर। ऐसा हाईवे जिसपे हर आठ किलोमीटर बाद, हर आठ किलोमीटर बाद अपने चार्जिंग स्टेशन लगेंगे, यानी गाड़ियां आ गई ना, लाइट वाली चार्जिंग वाली बाइक आई है, ठीक है, तो उनके लिए हर आठ किलोमीटर पे चार्जिंग सिस्टम है लगेगा। नेशनल हाईवे 44 सबसे लंबा हाईवे है ये। लीजिए, सड़क यातायात सुरक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल फोरम ने सड़क दुर्ग दुर्घटनाओं के कारण होने वाली मौतों और चोटों को कम करने के लिए HAryana_police की पहल सराहना की है। निम्न में से किस सराह सराहना निम्न में से किस पर की थी, है ना? तो भाई किस एनएच पे करी है, ठीक है, एन एच फोर्टी फोर पे, एन एच फोर्टी फोर पे हरियाणा, हरियाणा की प्रशंसा की गई है, ठीक है। यानी मतलब यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल फोरम ने, है ना, संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल फोरम ने की है ये कि भाई बहुत बढ़िया आपने सुविधा कर रखी है एन एच फोर्टी फोर पे, ठीक है। चलिए ऐसा आए तो फोर्टी फोर कराना। निम्न में से हरियाणा की भैंस कौन सी किस्म को भारत का काला सोना कहते हैं? मुर्रा को कहते हैं, सबको पता है। 15 से 20 लीटर प्रतिदिन दूध है, औसतन दूध देती है। कितना? औसतन दूध देती है। चलिए, हरियाणा राज्य में बाजार समितियों के अधीक्षक और नियंत्रण के लिए 1 अगस्त 1969 को निम्न में से किसकी स्थापना की? पहले देखो, हरियाणा में बाजार समितियों के अधीक्षण और नियंत्रण, इसका ये भी आ सकता है। सबको पता है हरियाणा agriculture, Haryana agri, Haryana state agriculture marketing board, Haryana state agriculture marketing board, कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा? सी, यही तो है ना भाई, Haryana state agriculture marketing board 1 अगस्त 1969 को स्थापित हुआ और इसका उद्देश्य क्या है? बाजार समितियों के अधीक्षण और नियंत्रण के लिए इसकी स्थापना की गई है, ठीक है भाई। तो 1 अगस्त 1969 को, 69 को। हरियाणा में हथनीकुंड बैराज किस नदी पर है? तो हथनीकुंड बैराज किस पे है? यमुना नदी पे है, सब ध्यान है सबको, है ना। हथनीकुंड, हथनीकुंड बैराज का पहले नाम ताजेवाला था। क्या नाम था?
ताजेवाला था। और हथनीकुंड का नाम ताजेवाला से, जो अपने ताजेवाला से हथनीकुंड कब किया गया? 1999 में। ये पेपर में आया हुआ है। कब किया गया? 1999 में। इसका नाम 1999 से पहले ताजेवाला बांध बोलते थे और आज 1999 के बाद क्या बोलते हैं? हथनीकुंड बांध बोलते हैं। जी बिल्कुल, 500 प्लस लाइव चल रहे हैं। एक बार लाइक भी कर दीजिए, फटाफट हज़ार लाइक तक पहुंचा दीजिए जितने लाइव चल रहे हैं भाई। बिल्कुल दो घंटे होने वाले हैं कंटिन्यू, ठीक है, कंटिन्यू दो घंटे होने वाले हैं। हरियाणा नलका योजना 2021 का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो 2021 का जो नलका योजना है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? ग्रामीण लोगों तक नल का पानी पहुंचाना, ग्रामीण लोगों तक नल का पानी पहुंचाना नलका योजना 2021 का उद्देश्य है। महाभारत काल में सदियों पहले कुरु वंश के आर्यों ने, आर्यों के काल में, आर्य आएगा, ठीक है, आर्यों के काल में अपने निम्न में से किस युग की शुरुआत के साथ चिन्हित किया गया था? किसके साथ है? कृषि युग। ये एलम के एग्जाम में पिछले बार पेपर में आया था भाई, जो एलम का एग्जाम था ऑफलाइन है, उसमें एक क्वेश्चन है था कृषि युग, इसका राइट आंसर आंसर की में माना गया। हरियाणा के निम्न में से किस प्रांत ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में ब्रिटिश सेना को बहुमूल्य सहयोग प्रदान किया? तो किसने किया था भाई? बहादुरगढ़ रियासत ना जी, झज्जर रियासत ना जी, तावड़ू रियासत, बिल्कुल तावड़ू रियासत गुरुग्राम में पड़ती है तावड़ू रियासत है। इसने और जींद रियासत ने, लोहारू रियासत ने, इन रियासतों के कुछ राजा, कुछ राजा सभी कुछ राजा गद्दार निकले थे, ठीक है, क्रांति में। तावड़ू रियासत आएगा ये तावड़ू, ऐसे इंग्लिश में भी जब लिखते हैं ना हिंदी में तो ऐसा ही कन्वर्ट करता है कंप्यूटर, ठीक है, तो पेपर में ऐसा आप इसको इंग्लिश में पढ़ लेना। हरियाणा विधानसभा का प्रथम स्पीकर था सन्नो देवी थी भाई। सन्नो देवी एक नवंबर 1966 को हरियाणा विधानसभा की डिप्टी स्पीकर बनी थी। क्या बनी थी? डिप्टी स्पीकर बनी थी। अगर तारीख एक, एक दिसंबर, एक नवंबर देना तो डिप्टी स्पीकर, और छः दिसंबर, छः दिसंबर 1966 को ये हरियाणा विधानसभा की स्पीकर बन गई थी, ठीक है। पहले डिप्टी स्पीकर, जब ये डिप्टी स्पीकर थी ना तब स्पीकर कोई नहीं था, स्पीकर कोई नहीं था, और ये जब ये स्पीकर बन गई ना तब डिप्टी स्पीकर बनाया गया था मुल्तान सिंह को, ठीक है। तो याद रखना हरियाणा के पहले डिप्टी स्पीकर मुल्तान, पहले डिप्टी स्पीकर यही सन्नो देवी है, यही रहेगी आंसर, स्पीकर भी यही रहेगी। अगर ऑप्शन में नहीं दे रखी ना कि डिप्टी स्पीकर कौन था तो मुल्तान सिंह आप करके आओगे, ठीक है। तो इन चीज़ों का विशेष रूप से आपको ध्यान में रखना है भाई। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हरियाणा राज्य के किसान निम्नलिखित में से किसमें मछली पकड़ने के लिए प्रेरित है, प्रेरित है? बताओ किसमें पकड़ते हैं मछली? तो भाई अपना कृत्रिम तालाब जोड़ होता है ना भाई, जोड़ होता है कृत्रिम मानव निर्मित जो गांव में जोड़ बना दिए जाते हैं, बाहर है पानी आता है वर्षा का, तो ये आपका सीधा उत्तर है भाई। हरियाणा में कौन सा समुद्र है, ठीक है, कौन सा मुआवना, मुआवना तो नदियों का होता है, ये तो नदियां है नहीं, खारा पानी तो समुद्र का होता है। चलिए हरियाणा में निम्न में से किस जिले में लाल चेस्टनट मिट्टी पाई जाती है? तो लाल चेस्टनट मिट्टी आपकी यमुनानगर में, और डाबर मिट्टी आए डाबर, ठीक है, डाबर मिट्टी आपकी आ जाएगा भाई थानेसर। कहाँ पे? थानेसर कुरुक्षेत्र में। और अगर डाकर मिट्टी आ जाए डाकर, तो आपको आंसर करना है जगाधरी में। कहाँ पर है? जगाधरी में, ठीक है। दोनों का फर्क रहेगा, डाबर और डाकर का बार बार आते। लाल और भूरे रंग की मिट्टी तो आपकी कैथल में, ठीक है, लाल और भूरे रंग की कैथल में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फटाफट भाई। निम्न में से हरियाणा के निम्नलिखित में से महान योद्धाओं में से कौन सा सिपाही विद्रोह के मेरठ का नायब कोताल को, कोतवाल था? मेरठ का नायब कोतवाल था। हरियाणा के बात कर रहे हैं भी, बात तो मेरठ की हो रही है, लेकिन हरियाणा का व्यक्ति बताओ जो मेरठ का नायब कोतवाल था। एलएम एग्जाम में आया था ये भी भाई, एलएम एग्जाम, ठीक है। देखिए कौन सा था भाई, अपने राइट आंसर क्या रहेगा? राव कृष्ण गोपाल। राव है ये, राव कृष्ण गोपाल, ठीक है। तो राव कृष्ण गोपाल मेरठ के कोतवाल थे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पेपर में ये आता रहता है। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में बल्लभगढ़ में निम्न राजाओं में से किसने दिल्ली में क्रांतिकारी सेना का नेतृत्व किया था? दिल्ली में क्रांतिकारी सेना का नेतृत्व किसने किया था भाई? तो आपका उत्तर क्या आएगा? राजा नाहन सिंह लिखा हुआ था अंग्रेजी में भी, लेकिन इसमें माना गया इनमें से कोई नहीं, क्योंकि नाहन है। ये आएगा क्या? राजा नाहर सिंह इसका सही आंसर है। सही आंसर क्या आएगा? राजा नाहर सिंह। इंग्लिश में भी नाहन लिखा गया था, तो इसका पहले तो ये उत्तर दिया गया, बाद में बच्चों ने कोर्ट केस कर दिया, बोले कि भाई ये नाहन कहाँ है, नाहर, नाहन तो कोई राजा था ही नहीं, नाहर था। बोले इंग्लिश वाला माने, बोले इंग्लिश में भी देख लो, लास्ट में आर नहीं है, नाहर नहीं है, आ, लास्ट में अन है। बोला ठीक है, इनमें से चार और पांच ऑप्शन आ रहे थे, इनमें से कोई नहीं, इसको राइट आंसर माना गया बाद में भी, ठीक है। तो चलिए नाहर सिंह आपका सही आंसर है। ये दिल्ली दे रख, बल्लभगढ़ दे रखा है ना, ठीक है, बल्लभगढ़, हाँ जी। चलिए बासमती चावल के लिए प्रसिद्ध है कौन सा भाई? करनाल आपका राइट आंसर हो जाएगा सीधा सीधा। कौन सा? करनाल। तरावड़ी ज़्यादा फेमस है बासमती के लिए। देखिए क्रिकेट, क्रिकेट टेस्ट मैच में हरियाणा के कपिल देव ने सबसे अधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाने के लिए 432वां विकेट लिया और आयोजित हुआ था। ये खेल कब आयोजित हुआ था? तो जी ये उन्नीस सौ चौरानवे में 8 फरवरी को न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच था। किसके खिलाफ था? न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच था और कपिल देव ने 432 विकेट लिए, 432 गुब्बारे ग्राउंड में छोड़े गए थे, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बन गए 432। फिर भी दो विकेट और चटकाए, 432 भी नहीं माने, ये तो रिकॉर्ड टूटा था इसलिए है। 434 विकेट लिए हैं अपनी ज़िंदगी में किसने? कपिल देव ने टेस्ट मैच में, ठीक है, हो जाएगा। कपिल देव ने पहला मैच सन 1978 में अपने पाकिस्तान के खिलाफ खेला था। और अगर बात करूं 1983 के वर्ल्ड कप की, तो जिम्बाब्वे के खिलाफ मैच चल रहा था, ठीक है, जिम्बाब्वे के खिलाफ उन्नीस सौ तिरासी वाला वर्ल्ड कप चल रहा था और उस दिन ये कोई आ, क्या बोलते हैं, हड़ताल वगैरह थी, ठीक है, ये जो संचार मीडिया मीडिया की हड़ताल थी उस दिन, ठीक है। तो हड़ताल वाले दिन तिरासी में वर्ल्ड कप चल रहा था और हुआ क्या, कपिल देव नहा धोई कर रहे थे, साबुन सुबुन लगाई थी। इतने में एक बंदा आया, बोले भाई कपिल पाजी, कपिल पाजी क्या हुआ? बोले भाई सत्रह विकेट आउट हो गए, सत्रह रन, सत्रह रन पे पाँच विकेट हो गए। बोले सत्रह पे पाँच आउट हो गए। बोले अच्छा, साबुन सुबुन फटाफट नहा धो के कपड़े जल्दी जल्दी में ग्राउंड में चले गए। अब ग्राउंड में गए, सत्रह पर पाँच आउट, और कपिल देव बेचारे ढंग से नहाए ही नहीं, ठीक है। भाई वहाँ से गेम पलटता है, कपिल देव शुरुआत करते हैं, एक सवा सौ पे गए, इतने में आठ विकेट जा लिए थे, ठीक है, फिर भी डटे रहे, खेलते रहे, ठीक है। जो रोजर बिन्नी ने साथ दिया, ठीक है, सुनील गावस्कर ने साथ दिया उस समय, और अकेले कपिल देव ने एक सौ पिचहत्तर रन ठोक दिए, बताओ भाई, ठीक है। ये था कपिल देव। कपिल देव को क्या कहते हैं? कपिल देव को पाजी भी कहते हैं, कपिल पाजी। कपिल देव को कप्तान भी कहते हैं, कप्तान। देखो कप्तान था वो बात अलग है, कप्तान किसे कहते हैं? आ जाए, कप्तान किसे कहते हैं? सचिन तेंदुलकर, और ये दे दे नाम है सुनील गावस्कर दे दे। कप्तान तो सारे ही रहे हैं, लेकिन कप्तान नाम से फेमस कौन हुआ? कपिल देव भी कप्तान आ गया, ठीक है। इस, इस जैसा कप्तान कोई नहीं हुआ आज तक। ये जिम्बाब्वे के खिलाफ था, तोड़ के रख दिया जिम्बाब्वे को, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए अगले पे। और आजकल वाले, आजकल वाले क्या आपने टीम बनाई ड्रीम इलेवन पे? बनाई टीम, बना दी टीम इस बार पक्का। क्या वो ऐड आ रही थी, ले आओ ना, कई साल हो गए इस बार एशिया कप घर में ले आए, एक विकेट नहीं पड़ा, ठीक है, लड़ाई नहीं लड़ी सब, आप देखना लड़ाई नहीं लड़ी बिल्कुल भी, ठीक है। छह ओवरों में क्या रन बनाए उन्होंने, ठीक है, चलो जितने बना दिए बॉलर से एक विकेट तक नहीं गिरा। एशिया कप में भारत का विकेट तक नहीं गिरा, और खुश हो रहे हैं, बोले पाकिस्तान बाहर हो गया, कि टिंडी हो गया पाकिस्तान बाहर, ठीक है। चलिए ये तो ड्रीम इलेवन पे रह गए डूड करते। हरियाणा की प्रसिद्ध खिलाड़ी गीता जुत्सी का संबंध है, गीता जुत्सी जींद की दौड़ इनका संबंध हो जाएगा जी, किससे दौड़ती, बहुत दौड़ती है गीता भाई, ठीक है। चलिए अगले पे आ जाइए, जुत्ती हाथ में, गीता जुत्सी है ना, गीता जुत्ती लेके हाथ में दौड़ती है, ठीक है, बिल्कुल। देखिए हरियाणा महिलाओं द्वारा कमर पर टकने तक पहनी जाने वाली सरकट जो बिना किसी कली के होती है और चार चार नीले और चार लाल धागों के उपयोग करके मोटे कपड़े की बनी होती है। तो भाई आप कंफ्यूज ना होना, ये चार नीले और चार लाल, चार चार में और कोई प्रश्न नहीं बनता हरियाणा के पहनावे से। सिर्फ उत्तर क्या करके आएंगे आप, खारा। उत्तर क्या आएगा आपका?
खारा, ठीक है, तो बी बिल्कुल राइट आंसर इसका रहेगा खारा, ठीक है, कराओगे ना, ठीक है। चलना अगले क्वेश्चन पे देखो, हरियाणा में सूर्य सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सूर्य सम्मान पुरस्कार आपको पता है कि भाई साहित्य में दिया जाता है, ठीक है। कृषि में ताऊ देवीलाल दिया जाता है। खेल में बात करें तो महाराणा प्रताप पुरुषों को दो लाख के साथ और महाराणा लक्ष रानी लक्ष्मीबाई दो लाख है महिलाओं को खेल में दिया जाता है। भीम अवार्ड सबसे बड़ा है खेल में, आपको पता है, ठीक है। और अगर बात करूं मैं उद्योग क्षेत्र में, मुख्यमंत्री रत्न पुरस्कार दिया जाता है उद्योग क्षेत्र में। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए भाई, ठीक है। देखो राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र आपका हिसार में। घोड़ा हमेशा साथ देता है एक आदमी का, कहते ना एक आदमी को घोड़े पे सवार नहीं होना चाहिए, ठीक है, दो, दो घोड़ों पे नहीं होना चाहिए। तो सात जनवरी, ठीक है, और उन्नीस सौ अपने क्या आएगा छियासी में ये आपका घोड़ा अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई, ठीक है। एक स्टालिन केंद्र टोहाना में भी बना हुआ है। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं बात करूं भैंस अनुसंधान की, तो भैंस भैंस घर में अपने एक होनी चाहिए, दो रख लो कोई बात नहीं, ज़्यादा ना रखना, गोबर कौन गिरेगा। और उन्नीस सौ पिचासी, ठीक है, ये आपका भैंस अनुसंधान केंद्र रहेगा जी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हरियाणा विद्युत सुधार अधिनियम उन्नीस सौ सतानवे चौदह अगस्त उन्नीस सौ अठानवे को लागू हुआ। अधिनियम सतानवे वाला चौदह अगस्त उन्नीस सौ अठानवे को लागू हुआ। हरियाणा विद्युत सुधार अधिनियम उन्नीस सौ सतानवे हरियाणा विधानसभा द्वारा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को पास किया गया, ठीक है। ये लागू बाद में डेट देखिए, इससे पहले विधानसभा में पारित होगा, अगर नहीं पता होता तो भी आपको ऐसे कथनों पे विचार करना पड़ जाए, दोनों राइट है, ठीक है। क्या है, एक और दोनों, दोनों सही है, ठीक है भाई, दोनों बिल्कुल सही है, दोनों राइट आंसर रहेंगे, किसी प्रकार को किंतु परंतु नहीं करनी। इस झील का उल्लेख अलबरूनी की प्राचीन पुस्तक है किताब उल हिंद में किया गया है। तो अलबरूनी की जो पुस्तक है किताब उल हिंद, उसमें ब्रह्म सरोवर का प्रयोग किया गया है और अपने किसका किया गया है, ब्रह्म सरोवर का वर्णन किया गया है अलबरूनी ने, ठीक है, अलबरूनी की किताब उल हिंद में। और वामन पुराण में भी वर्णन मिलता है ब्रह्म सरोवर का। चलिए, मिर्जा अलीजान का ताकत और बाउली बता दो फटाफट, आपको सात सौ रुपये वाला पेड कोर्सेज बिल्कुल फ्री दूंगा Divine Study ऐप पे जो अपना बैच चल रहा है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर देगा उसे Divine Study ऐप पे फ्री ऑफ कॉस्ट, जो ऑफलाइन लेक्चर है वही अपने ऑनलाइन रिकॉर्डेड मिलते हैं, तो वो सारे मिल जाएंगे आपको अगर इसका सही उत्तर दोगे। बताइए, मिर्जा अलीजान की ताकत है ना और बावली हरियाणा में कहाँ पर है? देखता हूँ मैं कौन देता है उत्तर। हाँ जी, सबसे पहले उत्तर आया है नारनौल। एक मिनट, गया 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 ऊपर गया, वही ऊपर गया, एक मिनट वही नारनौल, नारनौल से ऊपर, इससे पहले सचिन से ऊपर लाडू है। Haryana GK by M R C, नारनौल, बिल्कुल। Haryana GK by M R C, right answer है सी भाई, ठीक है, बिल्कुल सही है भाई, राइट आंसर नारनौल है, महेंद्रगढ़। Previous year के क्वेश्चन है भाई, ये दौरे दौरे मैं नहीं बना के लेके आया, मुश्किल मुश्किल। आगे देखिए, हरियाणा का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थापित हुआ? तो हरियाणा का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र आपके फतेहाबाद में हुआ, स्थापित हुआ। इसका उद्घाटन तेरह जनवरी दो हज़ार चौदह को डॉक्टर मनमोहन सिंह, ठीक है, डॉक्टर मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन जो मन ही मन में मोहन का नाम लेते थे, बताओ मोहन किसका पर्यायवाची है, है ना, डॉक्टर मनमोहन सिंह, ठीक है, ने तेरह जनवरी तेरह जनवरी 2015 में इसका उद्घाटन किया फतेहाबाद में, ठीक है। ये 700 700 की मेगावाट के हिसाब से चार इकाई है, इसमें 2800 मेगावाट का ये आपका अपने परमाणु ऊर्जा संयंत्र रहेगा, ठीक है भाई। गोरखपुर फतेहाबाद, जी बिल्कुल गोरखपुर, और ध्यान में रखना कौन सा, गोरखपुर, ठीक है, गोरखपुर फतेहाबाद में है। लीजिए कर लोगे, हो जाएगा। हाँ जी, गोरखपुर फतेहाबाद, बिल्कुल बिल्कुल, मोहन कृष्ण, जी बिल्कुल मोहन कृष्ण का है, ठीक है। चलिए अगले पे आ जाइए। किस वर्ष सुखना झील को राष्ट्रीय आदर भूमि दिया गया? Haryana GK किताब फ्री दूंगा, मैंने कहा था ना तीन चार किताबें और तीन चार कोर्सेज फ्री दे के जाएंगे। तो बता दो इनमें से सुखना झील का राष्ट्रीय, सुखना झील, सुखना झील आपको पता है उन्नीस सौ कब बनी थी जी? अट्ठावन में बनी थी, ठीक है। अब इसे आदर भूमि घोषित कब किया गया बताओ भाई? आदर भूमि, बिल्कुल जी राइट आंसर सबसे पहले आया है भाई किसका, ये कौन है? तनिषी मलिक, बिल्कुल जी Tanishi Malik is right answer है अपने 1988, ठीक है। ये Previous year के क्वेश्चन है। सुखना झील को राष्ट्रीय आदर भूमि, आदर भूमि घोषित किया गया। बनी तो थी इस, ये झील बनी तो थी अट्ठावन में भाई, लेकिन अपने क्या है अट्ठावन के बाद में आठ व आठ या लगा लीजिए आप अट्ठासी में, नब्बे नहीं आएगा भाई, नब्बे ऑप्शन में है कि है नहीं आएगा, गलत है, ठीक है। अट्ठासी में इसे आदर भूमि का दर्जा दिया गया भाई। ऐसे प्रश्नों पे गलती ना करिए, अच्छे से इनको याद करिए, बिल्कुल जी। चलिए अगले क्वेश्चन पे, हाँ जी, और बस दो क्वेश्चन और कर लेते हैं, उसके बाद ब्रेक लेते हैं पाँच सात मिनट का। आपको दिनेश सर आएंगे बीच में भाई, ठीक है। आर्यभट्ट क्षेत्रीय विज्ञान केंद्र और संग्रहालय कहाँ पर है? तो आर्यभट्ट अपना अंबाला में है। कहाँ पे है जी? अंबाला में है। अगला देखिए, रोहतक की इस मॉडल ने 2017 में विश्व सुंदरी का खिताब जीता। देखो उत्तर तो आपका मानुषी छिल्लर है। अब रोहतक की दे रखा है, कोई बड़ी बात नहीं है, ये है तो कहाँ की, मेन रूप से आपको याद रखना है बामडोल गांव की। कौन सी? बाम बामेडोल गांव झज्जर, कौन सा आएगा भाई? झज्जर, ठीक है, झज्जर की है ये। तो झज्जर तो इसी से निकला है ना, रोहतक से, तो ये लिख दिया, कोई बड़ी बात नहीं है, मानुषी छिल्लर आएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलें। लीजिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस जिले में यमुना नदी प्रभावित प्रभावित नहीं है? यमुना नहीं बहती, तो यमुना भाई लीजिए लीजिए हिसार में नहीं बहती। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। ये भाई यूपी से लगने वाले सभी जिलों में है, है ना। आ, देखो अपनाने वाला राज्य पहला राज्य है, तो भाई अब महिला पुलिस क्या आएगा अपना भाई? Mobile police station, e governance पहल, तीर्थ योजना, तीर्थ दर्शन योजना, महिला पुलिस स्वयं सेवक पहल, यही आ जाएगा भाई, ठीक है, राइट आंसर है बिल्कुल जी। तीर्थ दर्शन योजना तो बाद में शुरू की है बुजुर्ग लोगों के लिए तीर्थ दिखाने के लिए, उससे पहले कई राज्यों ने कर रखी थी, लेकिन ये नहीं करी। बी राइट आंसर रहेगा। बताइए, Haryana roadways engineering corporation HREC किस कहाँ पर है? तो इंजीनियरिंग जो रोडवेज इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन है वो आपका गुरुग्राम में। कहाँ पर है भाई? गुरुग्राम में। भारी उद्योग कहाँ पर है? भारी रोडवेज भारी उद्योग, तो आ जाए भारी उद्योग प्रशिक्षण केंद्र। क्या पूछ ले? रोड भारी भारी उद्योग प्रशिक्षण केंद्र आए, प्रशिक्षण केंद्र लगा रहा हूं मैं सब साथ में, सोनीपत आएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, सोना कार रैली। सोना कार रैली किससे संबंधित है भाई? सोना कार रैली गुरुग्राम, गुरुग्राम सोना में 1964 में कार रैली हुई थी। कब हुई थी जी? 1964। डेट याद कर लेना, 1964 में कार रैली हुई थी भाई, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। लीजिए, राज्यसभा में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो राज्यसभा में कितने होते हैं भाई? देखो राज्यसभा राष्ट्रपति मनोनीत करता है, कितने? 12 को करता है। हरियाणा से 5 होके जाते हैं, लेकिन वो 5 इलेक्टेड होते हैं, ठीक है, है ना। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा का जनसंख्या घनत्व कितना है? 573 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फटाफट। निम्न में से कौन सा जिला हरियाणा में अर्ध रेगिस्तान मैदान के अंतर्गत नहीं आता? अर्ध अर्ध रेगिस्तान मैदान के अंतर्गत नहीं आता, तो कौन सा नहीं आता भाई? लीजिए करनाल नहीं आता, सीधी सी बात है, करनाल बहुत दूर है, ये सारे राजस्थान से लगते हुए जिले हैं। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। यह हरियाणा से प्रकाशित होने वाला उर्दू समाचार पत्र है। हरियाणा समाचार पत्र, हरियाणा केसरी, सावधान, हरियाणा तिलक। उत्तर क्या आएगा आपका? हरियाणा तिलक पंडित श्री राम शर्मा का है। किसका है? श्री राम शर्मा का है ये। श्री राम शर्मा आप जानते होंगे, झज्जर निवासी श्री राम शर्मा, जिन्होंने तिलक निकाल कर बोले एक, देखो एक दो तीन चार, बाबा तेरी जय जयकार, तो नौ लगा दीजिए। 1923 में तिलक समाचार पत्र, ठीक है भाई, है ना, तिलक समाचार पत्र बहुत इंपॉर्टेंट है। हरियाणा केसरी, हरियाणा केसरी समाचार पत्र बनारसी दास गुप्ता का है। नेकीराम को उपाधि दी गई है, नेकीराम हरियाणा केसरी है, लेकिन केसरी हरियाणा केसरी समाचार पत्र बनारसी दास गुप्ता का है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। निम्न में से हरियाणा का कालिदास कहते हैं, हरियाणा का कालिदास दीपचंद बैमन को कहते हैं। पंडित लक्ष्मीचंद तो बेचारे पढ़े लिखे भी नहीं थे भाई, ठीक है जी बिल्कुल। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। सोनीपत को को हरियाणा का क्या कहते हैं? स्वर्ण नगरी, गोल्डन सिटी कहते हैं सोनीपत को। हाँ जी।
निम्न में से कौन सा चुनाव क्षेत्र हरियाणा के भिवानी जिले के अंतर्गत नहीं आता? तो भिवानी में भाई देखिए लोहारू मैम मैम नहीं आता। तो क्या दे रखा है इसमें? हरियाणा का चुनाव चुनाव हरियाणा में विधा भिवानी जिले में नहीं आता। तो भाई ये आपका बाढड़ा है, ठीक है। यह क्या है? बाढड़ा है। तो बाढड़ा तो अब दादरी में क्या पहले का प्रश्न था बाढड़ा, ठीक है। और ये हो गया आपका दादरी, सारे आ जाएंगे, सिर्फ मैम नहीं आ गई, मैम है, ठीक है। ये ओल्ड क्वेश्चन है, अभी तो दादरी भी बन गया ना अलग, बिल्कुल दादरी में आपका बाढड़ा और दादरी दो अलग दो अलग विधानसभा सीट है, दो ही है केवल। भारत का पहला एरो एरो स्पोर्ट्स सेंटर किस स्थान पे खोला गया? बताइए, एरो स्पोर्ट्स सेंटर किस स्थान पे खोला गया जी? उत्तर क्या आएगा आपका? नारनौल में। राइट आंसर क्या रहेगा आपका? नारनौल इसका राइट आंसर है, aero sports centre Narnaul. Dot dot को आधुनिक हरियाणा का वास्तुकार कहते हैं। आधुनिक हरियाणा जो अब हरियाणा है ना, इसका वास्तुकार चौधरी बंसीलाल, और हरियाणा का वास्तुकार सीधा आता तो देवीलाल होता। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। पर यमुनानगर में पशुपालन डेयरी विभाग कब अस्तित्व में आया था? यमुनानगर में पशुपालन डेयरी विभाग कब बना था? ये सेम प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है भाई, उन्नीस सौ इक्यानवे में राइट आंसर रहेगा। क्या आंसर रहेगा इसका? उन्नीस सौ इक्यानवे। ये पेपर में आया हुआ है, ऐसे ही नहीं कि मैंने डाल दिया, ठीक है। राइट आंसर क्या रहेगा आपका? उन्नीस सौ इक्यानवे इसका सही उत्तर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। भारतीय गेहूं और जौ अनुसंधान संस्थान हरियाणा के किस स्थान पे है? तो गेहूं अनुसंधान के साथ जो भी है याद रखना अपना कहाँ पे है? करनाल में, ठीक है। और ये उन्नीस सौ अठहत्तर में स्थापित हुआ था भाई। कहाँ पर कब हुआ था? करनाल में उन्नीस सौ अठहत्तर में स्थापित हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन देखिए। हरियाणा सरकार सत्कार नागरिक उड्डयन विभाग का गठन कब किया गया था? तो भाई एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को ही हुआ था इसका गठन, ठीक है। ये नागरिक उड्डयन विभाग दुष्यंत चौटाला के पास है। किसके पास है? दुष्यंत चौटाला के पास है। चलिए, किस अकादमी ने शब्द बूंद नामक पुस्तक विमोचन किया? शब्द बूंद, शब्द बूंद, बूंद आती है ऊपर से, हरियाणा के ऊपर है पंजाब, हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी, ठीक है। हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी। उर्दू का जमुना तट है, है ना। हिंदी का अगर पूछे हरिगंधा है, और संस्कृत का पूछे हरि प्रभा है, है ना। और हरियाणा सदन विधानसभा का पूछे तो हरियाणा सदन समाचार पत्रिका है, और हरियाणा संवाद पूछे तो जनसंपर्क एवं लोक सूचना भाषा विभाग का हरियाणा संवाद पत्रिका है, ठीक है। चलिए आगे चलिए अगले क्वेश्चन पे। हरियाणा में ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वालों को कितने रुपए मिलते हैं? तो ओलंपिक में अगर कोई गोल्ड लेके आता है छः करोड़ रुपए मिलते हैं। कितने? छः करोड़। अगर कोई सिल्वर मेडल लेके आता है उसे चार करोड़ रुपए मिलते हैं, और कोई ब्रॉन्ज मेडल लेके आता है, bronze, gold silver bronze medal लेके आता है उसे ढाई करोड़ रुपए मिलते हैं। कितने?
ढाई करोड़ रुपए भाई, ठीक है। अगर कोई, अगर बात करूं मैं एशियाई खेल में, किसमें? एशियाई खेल में, एशियाई में गोल्ड लेके आएगा उसे मिलेंगे तीन करोड़ रुपए, ठीक है। और एशियाई में अगर कोई सिल्वर मेडल लेके आएगा उसे डेढ़ करोड़ रुपए मिलेंगे। अगर कोई ब्रॉन्ज मेडल लेके आएगा तो उसे पिचहत्तर लाख रुपए मिलेंगे, पिचहत्तर लाख, ठीक है। अगर कोई राष्ट्रमंडल खेल में गोल्ड लेके आता है, राष्ट्रमंडल में, तो राष्ट्रमंडल में गोल्ड लेके, गोल्ड लेके आने पर डेढ़ करोड़ रुपए मिलते हैं जी, ठीक है, गोल्ड पे। और अगर कोई सिल्वर मेडल लेके आता है भाई तो उसे मिलते हैं पिचहत्तर लाख रुपए, ठीक है। और अगर कोई ब्रॉन्ज मेडल लेके आता है उसे मिलते हैं पचास लाख रुपए, ठीक है। ये चारों के चारों, तीनों के तीनों घोट के पी लेना। चलिए लास्ट क्वेश्चन अभी का, उसके बाद पाँच मिनट का ब्रेक। हरियाणा में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र है? तो हरियाणा में कृषि जलवायु क्षेत्र सेम यही दो जीरो आठ छः ये दे रखे थे। अगर ऐसा ही आए, यही प्रश्न आएगा रिपीट, दो करके आएंगे, लेकिन है कितने भाई? तीन है। है कितने? तीन है। कैसे जी? देखो उत्तरी कृषि जलवायु क्षेत्र पूछा है ना, ठीक है, कृषि जलवायु क्षेत्र, ठीक है। उत्तरी कृषि जलवायु क्षेत्र का मुख्यालय जो है अपने हिसार में है, हिसार में है, ठीक है। वो कृषि जोन है ये जलवायु क्षेत्र, ठीक है, ये दो हो जाएंगे जलवायु क्षेत्र। कृषि जोन तीन है, कृषि जोन कितने हैं? तीन है। कृषि जोन उत्तरी कृषि जोन है हिसार में, दक्षिण कृषि जोन है बावल रेवाड़ी में, बावल रेवाड़ी में, और पूर्वी कृषि जोन आए पूर्वी तो करनाल में। ये कृषि जोन है भाई, ठीक है, करनाल में तीन कृषि जोन है, याद रखना, तीनों अलग अलग ये मैंने लिख दिए। अभी दिनेश सर आएंगे आपके बीच, डेढ़ सौ परसेंट हो चुके हैं, यानी अभी तक तो आधे ही नहीं हुए, ठीक है, आधे ही नहीं हुए। आप लगा लीजिए दो घंटे हो गए, ढाई घंटे तीन घंटे और क्लास चलेगी रात को, कंटिन्यू बने रहना। क्या टाइम हो गया? साढ़े दस हो गए, ठीक है, बिल्कुल सिर्फ दस मिनट बाद मिलते हैं अभी, सिर्फ ओनली दस मिनट बाद।
हेलो जी, नमस्कार, जय हिंद जय भारत। कैसे हो भी सारे? ये भाई जल्दी से कमेंट कर दो भाई, क्लास कैसी चल रही है आप सभी की। अभी तक अपने पास लगभग पूरे 400 क्वेश्चन हैं भाई, 400 में से अपने पास 150 क्वेश्चन अभी तक हो चुके हैं। अब इसी तरीके से अपने पास 250 क्वेश्चन और होने वाले भाई आप सभी के, ठीक है ना। 250 क्वेश्चन और होंगे, तो किसी को कहीं पे जाना नहीं है भाई, सिर्फ 5 से 7 मिनट के बाद सर अपने पास यहाँ पे आ जाएंगे भाई।
अरे भाई विशाल वर्मा, आज तो हुई थी ऐप पे क्लास, आज ऐप पे क्लास हुई थी मैथ की, चेक कीजिए जाके, वहाँ पे रिकॉर्डेड में मिल जाएगी, क्योंकि अगर आप लाइव नहीं देख पाते हो तो वो रिकॉर्डेड में मिल जाती हैं जी आपको, ठीक है। देखो एक बार बता देता हूँ मैं भी सारी चीज़ क्या क्या है अपने पास। वो <clears throat> ये आपको बताइए भाई, अपने राजेश सर हैं भाई, ठीक है, आप जानते ही होंगे, लगभग बच्चे यूट्यूब पे देखा होगा, राजेश सर हैं अपने, उनके फादर हैं वो अपने पास जिला परिषद में खड़े हुए हैं, वार्ड नंबर 12 भाई। जो भी बच्चे वार्ड नंबर 12 में होंगे अपने पास एक बारी मटके के निशान पर हवा सिंह जी हैं, ठीक है, इनको एक बारी वोट देकर जरूर जिताना भाई, क्योंकि शिक्षक के परिवार से बनेंगे तो सीधी सी बात है भाई, अपने पास शिक्षा के क्षेत्र में ज़्यादा काम किया जाएगा, ठीक है, तो अपने पास <clears throat> वोट जरूर देना भाई। और देखो बात करता हूँ भाई, अपने पास जो बच्चे आज दिक्कत आ रही थी बहुत से बच्चों को क्या बता देता हूँ भाई, अपना है जो CET का ग्रुप डी के लिए और अपने पास मेंस के लिए एक बैच लॉन्च किया है हमने, जो कि अपनी ऐप पर है। अपनी ऐप कौन सी है जी? अपनी ऐप का नाम है जी Divine Study app. कौन सी ऐप है जी अपने पास यहाँ पर? Divine Study app. इसको सबसे पहले आप डाउनलोड कर सकते हो, फ्री डेमो है जी, कोई पैसा नहीं लगेगा, कोई कुछ भी नहीं मिलेगा जी, ठीक है। पीडीएफ कहाँ मिलेगी? पीडीएफ मिलेगी भी gk by diwan sir अपना Telegram Channel है, ठीक है ना, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो वहाँ पे लिंक भी मिल जाएगा। gk by diwan sir नाम से अपने पास Telegram Channel है, उसको ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे सारे की सारी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो Divine Study app के ऊपर भी कोर्स लॉन्च किया है, पूरा बिल्कुल लाइव कोर्स रहेगा, जो कि मात्र और मात्र सिर्फ और सिर्फ सात सौ रुपये का रहेगा अपने पास, ठीक है ना भाई। <clears throat> सिर्फ सात सौ रुपये का कोर्स रहेगा, जिसके अंदर आपको मिलेगा क्या क्या भाई। एक तो आपको जितनी भी लाइव क्लास है सारी की सारी मिलेंगी, जो कि सुबह नौ से लेकर एक बजे तक होंगी, ठीक है। अब क्लास किस चीज़ की होगी अपने पास? एक तो मैथ होगा, इसकी क्लास अपने पास डेली चलेगी। एक Haryana GK है, इसकी क्लास डेली चलेगी। एक हिंदी है, इसकी क्लास डेली चलेगी। और जो चौथी क्लास होगी वो तीन दिन रीजनिंग की होगी और तीन दिन इंग्लिश की होगी। तीन दिन रीजनिंग की होगी और तीन दिन इंग्लिश की होगी जी अपने पास, ठीक है ना। तो नौ से एक अपने पास लाइव क्लास रहेगी। Divine Study app पर डेमो लगा सकते हो आप, ऐप के ऊपर डेमो पड़ा है, जो आज चार क्लास हुई थी, ठीक है ना। तो वो अभी आपको लाइव में नहीं, वो रिकॉर्डेड एक फोल्डर है अपने पास। जैसे कोर्स के अंदर जाओगे लाइव और रिकॉर्डेड दोनों दिखाएगा, तो रिकॉर्डेड के अंदर सभी सब्जेक्ट की एक एक क्लास डली हुई है, वहां पे जाके आप डेमो लगा सकते हैं जी, ठीक है। फिर उसके बाद में कोर्स परचेज कर सकते हैं। फिर भी कोई भी किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आती है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो जी, छियासी जीरो चौहत्तर सोलह आठ सौ निन्यानवे। किस पे करेंगे जी? छियासी जीरो चौहत्तर सोलह आठ सौ निन्यानवे पे आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो जी अपने पास, ठीक है ना। अब ये साथ साथ ये तो अपना रहा जी ऑनलाइन का। अब बात करते हैं भाई ऑफलाइन की। तो अपनी एक DIWAN SINGH ACADEMY नाम से है भाई अपने पास हिसार में, ऑफलाइन अकेडमी भी है, जो बच्चा हिसार के आसपास का है या बाहर से जो भी हो अपने पास कोई दिक्कत नहीं है, हॉस्टल फैसिलिटी भी आपको यहाँ पे मिलेगी, ठीक है ना। अपने पास सारी सुविधाएं हैं यहाँ पर, तो DIWAN SINGH ACADEMY ज्वाइन कर सकते हो। ऑफलाइन बैच भी अपने पास चल रहे हैं यहाँ पर अभी, जैसे आज ही हमने एक ऑफलाइन बैच स्टार्ट किया है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला। पहले दिन ही 25 बच्चे डेमो पर आए हैं भाई आज, ठीक है ना। कुछ बच्चे बाहर से हैं अपने पास, 25 में से लगभग 12-13 बच्चे बाहर से आए हैं। कोई रोहतक से है, कोई पलवल से है, कोई मेवात से है, कोई दादरी से है, बाहर से आए हैं। बहुत प्यार मिल रहा है आप सभी का, तो इसी तरीके से प्यार बनाए रखिएगा भाई, ठीक है ना। तो आप DIWAN SINGH ACADEMY HISAR में ऑफलाइन कोचिंग लेना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हैं, नहीं तो ऑनलाइन मैंने आपको बता ही दिया कि Divine Study app है भाई अपनी, ठीक है ना। इस ऐप पे जाके आप कोर्स परचेज कर सकते हो। ये तो बात रही पूरे के पूरे कोर्स की। अगर आप स्पेशल कोर्स भी लेना चाहते हैं, जैसे मैं बात करता हूँ मैथ और रीजनिंग का स्पेशल कोर्स है, ये अपने पास सिर्फ दो सौ रुपये का रखा गया है। लाइव रिकॉर्ड दोनों मिलेंगे आपको, पीडीएफ भी आपको मिलेगी, सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। इसी तरीके से आप HARYANA GK का भी कोर्स है, वो भी अपने पास दो सौ रुपये का रखा गया है, वो भी आप जाके परचेज कर सकते हैं। इसी तरीके से इंग्लिश का भी अलग से कोर्स रखा गया है और हिंदी का भी अलग से कोर्स रखा गया है, ठीक है ना। हिंदी विनोद शास्त्री सर आप जानते होंगे उनको हूबहू, ठीक है ना, क्योंकि बहुत उन्होंने अच्छी क्लासें ली हैं, बहुत ऑफलाइन बैचेज निकाले हैं उन्होंने। इनका कोर्स भी मेरे हिसाब से दो सौ के आसपास है, एक सौ निन्यानवे है कि एक सौ अठानवे ऐसा कुछ है, दो सौ के आसपास है, ठीक है। इंग्लिश का भी अपने पास मनदीप सर हैं भाई, बहुत ज़बरदस्त इंग्लिश पढ़ाते हैं, ठीक है ना, बिना पिए आपको इंग्लिश सिखा देंगे भाई। तो दो सौ रुपये के आसपास का ये है, एक सौ निन्यानवे का एक दो सौ का ऐसा कुछ है भाई, ठीक है ना। तो ये अपने पास सारी चीज़ें रहेंगी भाई। ए एल एम, ए एल एम का बता देता हूँ भाई, अपने पास एक टेक्निकल, अगर ए एल एम के आप बच्चे हो तो टेक्निकल कोर्स अपने पास स्टार्ट हो चुका है। अब ऐप पे भी है और ऑफलाइन भी है, ठीक है ना। ऑनलाइन भी है अपने पास टेक्निकल, प्लस में कौन सा है जी, ऑफलाइन भी है। दोनों के दोनों अपने पास कोचिंग यहाँ पर रहेगी, ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन रहेगी, ठीक है ना। आप जाके देख सकते हो, Divine Study app ही डाउनलोड करनी है, वहाँ पे जाके ऑनलाइन कोर्स भी आपको मिल जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी का, इलेक्ट्रिकल का, ठीक है, इलेक्ट्रिकल जो कोर्स आता है आपका, जो सब्जेक्ट आता है उस उसके अगर आपको अगर क्वेश्चन करने हैं, थ्योरी पढ़नी है, एमसीक्यू पढ़ना है, तो वो भी ऑनलाइन है अपने पास, वो भी आप जाके खरीद सकते हैं। सोनी सर को आप जानते होंगे भाई, ठीक है ना, बहुत एकमात्र ऐसे टीचर हैं जो हरियाणा में इलेक्ट्रिकल की तैयारी करवाते हैं, ठीक है, और बहुत ज़बरदस्त तैयारी करवाते हैं। बहुत सारे सिलेक्शन इन्होंने पिछले एलएम में भी दिए हैं, ठीक है। कोई बच्चा अगर <clears throat> एएलएम का है, टेक्निकल का है और इलेक्ट्रिकल की बात करता हूँ मैं, सिर्फ इलेक्ट्रिकल वालों की बात कर रहा हूँ कि उनको आप तैयारी कर सकते हो, ठीक है। ऑफलाइन भी कर सकते हो हिसार अकेडमी आके DIWAN SINGH ACADEMY पर, और अपने पास यहाँ पर ऑनलाइन भी कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, जैसे भी आप करना चाहते हो, ठीक है। और देखो मेन अपने पास जो रोल रहता है अपने पास इन्हीं का रहता है। जैसे कि अभी आपने पैटर्न भी देखा था कि एक मैथ है, एक रीजनिंग है, <clears throat> इंग्लिश है, हिंदी है, ठीक है, और एक अपने पास HARYANA GK है। इन पांच सब्जेक्ट का बहुत बड़ा रोल हो चुका है अभी अभी। जैसे कि अपने अभी हाल में देखा था कि जो अपने पास एनटी ने एग्जाम लिया था अपना, ठीक है, इसी पैटर्न पे आया था कि ये पांच जो सब्जेक्ट हैं पिचासी नंबर के थे, ठीक है ना। जो बच्चे की जनरल अवेयरनेस वो अपने पास पंद्रह नंबर की थी भाई, ठीक है। जींद वाले CET qualify nature. देखो जी, अपनी पूरी कोशिश में लगे हुए हैं, सभी टीचर लगे हुए हैं, आप सभी स्टूडेंट भी अपना पूरा पूरा जोर दिखाइए, जोश दिखाइए भाई, क्वालिफाई नेचर करवा के रहेंगे, ठीक है ना। आप सभी भी कोशिश करिए, टीचर भी सारे कोशिश कर रहे हैं, सभी अगर मिलकर मेहनत करेंगे तो जरूर एक दिन क्वालिफाई नेचर हो जाएगा जी, ठीक है। <clears throat> अब ये आपको बताइए, जैसे 15 नंबर का अपने पास मैथ हो चुका है, 15 नंबर की रीजनिंग आ रही है, 15 नंबर की इंग्लिश आ रही है, ठीक है ना, 15 नंबर की हिंदी आ रही है और 25 नंबर की अपने पास Haryana GK आ रही है। तो इन पांच सब्जेक्ट का सबसे बड़ा रोल हो चुका है अभी 85 नंबर का इन सभी में से आता है। तो सबसे ज़्यादा अगर जो भी अपने पास अभी ग्रुप डी का जो एग्जाम होगा अपना, जो ग्रुप डी का आगे एग्जाम होना है फरवरी मार्च के आसपास, उसके अंदर एनटीए ही पेपर लेगी और हमें एनटीए का पैटर्न पता चल गया है कि अपने पास ये पांच सब्जेक्ट अपने पास बनते हैं जी, ठीक है ना। ये पांच सब्जेक्ट अपने पास आते हैं, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, हिंदी और क्या आता है अपने पास Haryana GK अपने पास आता है जी, ठीक है ना। तो अपने पास पंद्रह पंद्रह नंबर के हैं, पच्चीस नंबर के हैं। और सबसे बेस्ट बात है कि बहुत अच्छे कंसेप्ट से पेपर इस बार पूछा गया था। जैसे मैथ की बात करें तो मैथ में अर्थमेटिक का ज़्यादा पार्ट रहा था, एडवांस थोड़ा बहुत पूछा गया था। रीजनिंग है बिल्कुल अपने पास लो लेवल की पूछी गई थी, मीडियम से लगा सकते हो आप। पंद्रह में से बारह तेरह क्वेश्चन तो हर बच्चे करके आए ही आए हैं, ठीक है ना। लगभग कई बच्चे तो ऐसे भी हैं जो पंद्रह ही पंद्रह करके आए हैं और कई ऐसे हैं अपने पास बारह तेरह के आसपास तो लगभग है ही हैं भाई, ठीक है। अब इंग्लिश पे ज्यादा फोकस रखना पड़ेगा। अगर जो बच्चा इंग्लिश को अच्छे से कवर करेगा वही बच्चा आगे सिलेक्शन ले पाएगा भाई, <clears throat> ठीक है ना। जो बच्चा अपने पास इंग्लिश को अच्छे से कवर करेगा, क्योंकि इंग्लिश अभी अपने पास पंद्रह नंबर की हो चुकी है जी, ठीक है ना। हाँ, <clears throat> एच HSSC भाई ग्रुप सी का सेकंड पेपर लेगी, ठीक है ना। जो ग्रुप डी का पेपर है अपने पास वो एनटीए ही लेगी और एनटीए का अपने को पता है पैटर्न क्या है अपने पास, ये एनटीए का पैटर्न रहेगा, आपको पता ही है, ठीक है। जो बच के पंद्रह वो अपने पास जनरल अवेयरनेस होगी, जिसमें अपने पास साइंस भी होगी, कंप्यूटर भी हो गया और इंडिया जीके भी होगी, सारी की सारी चीजें अपने पास उसके अंदर से होंगी, ठीक है भाई। तो ये पांच सब्जेक्ट है जो इंग्लिश पे बहुत सारा फोकस रखना भी, और एक हिंदी के ऊपर, ये दो लैंग्वेज हैं। पहले लैंग्वेज को ज़्यादा महत्व नहीं देते थे भाई, क्योंकि पाँच पाँच नंबर की आती थी और तुक्के मार लिया करते थे, पाँच में तो दो तीन तो ठीक हो ही जाएंगे हैं। और इस बार अपने पास देखने को मिला होगा, आपको देखा भी है आपने कि पंद्रह क्वेश्चन अपने पास आए थे यहाँ पे। पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन लैंग्वेज के बहुत हो जाते हैं भाई, अगर आपको अच्छी नॉलेज है उसके बारे में तो ही आप उसको कर पाओगे, तुक्के से नहीं कर पाओगे, उस दिन जो आप भूल जाइए अब, ठीक है। और जैसे आपको बताइए एनटीए के पास क्वेश्चन बैंक की बात करें Haryana GK की, तो वो अपने पास प्रीवियस ईयर ही पूछे जाएंगे अपने पास। जैसे अभी जो हुआ भी था अपने पास ग्रुप सी के लिए, उसमें भी पूछे जा रहे थे, तो ग्रुप डी के अंदर भी है अपने पास प्रीवियस ईयर ही पूछे जाएंगे, जो कि आज आपको करवाए भी जा रहे हैं, ठीक है। चार सौ क्वेश्चन होंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन अपने पास हो चुके हैं, जो बच के ढाई सौ क्वेश्चन वो अभी दोबारा आपके सामने हो जाएंगे भाई, ठीक है। तो एक बार सारे बच्चे क्लास को लाइक कर दो, कम से कम हजार पहुंचा दो और शेयर कर दो ज्यादा से ज्यादा जितना आपके पास हो सकता है जी। लो सर आ जाइए।
एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए थोड़ा ताकि दोबारा जुड़ जाए। हम्म। चलो अभी क्लास कंटिन्यू करते हैं आगे, फटाफट सुपर फास्ट पढ़ेंगे भी। अभी ना आपा ने डिटेल ज़्यादा पढ़ ली थी, इस वजह से क्वेश्चन हुए नहीं थे। अब दो घंटे, अगले दो घंटे में <clears throat> पूरा कंप्लीट निपटा देंगे भाई। अगले दो घंटे में कंप्लीट 400 क्वेश्चन निपटा देंगे। बिल्कुल सर, जियो का नेट प्रॉब्लम करने लग गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। नेट तो भी देखो सीधी बात, सारे दिन चलाते हो आइटम, तो भाई अब शाम को जवाब देगा ही देगा, है ना। चलिए यहाँ तक आपने पढ़ लिया भाई, अभी उसी जोश के साथ आगे बढ़ेंगे, है ना, उसी जोश के साथ जिस जोश में आपने क्लास शुरू की थी। चलिए बिल्कुल जी आ जाइए अगले क्वेश्चन पे। एक सौ इक्यावन number question, super fast. Cyber crime का जो मुख्यालय है हरियाणा में कहाँ है? गुरुग्राम में है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, बस अभी ऐसे चलेंगे क्वेश्चन, सिर्फ ओनली ओनली ये। हरियाणा का चाणक्य कहते हैं किसे भाई? भजन लाल को कहते हैं चाणक्य हरियाणा का, आपको ध्यान है सबको। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से किस जिले में 2800 मेगावाट की क्षमता से नाभिकीय संयंत्र ऊर्जा स्थापित की गई है? फतेहाबाद के गोरखपुर में। रिपीट हो गया क्वेश्चन, जो काम का बढ़िया होगा उसको आप डिटेल में पढ़ेंगे। हथनीकुंड बैराज यमुना नगर में यमुना नदी पर है जी, है ना। आमतौर पर लूर नृत्य किया जाता है होली के अवसर पर, महिलाओं के द्वारा किया जाता है होली के अवसर पर अपने लूर नृत्य, है ना। बागड़ क्षेत्र में महिलाएं आपस में सवाल जवाब पूछती है, विवाह की असफलताओं के बारे में पूछती है। निम्न में से कौन सा जिला हिसार पुलिस रेंज के अंतर्गत नहीं आता? तो हिसार पुलिस रेंज के अंतर्गत नहीं आता। नज़दीक नज़दीक वाले देखिए, हिसार पुलिस रेंज, ठीक है, हरियाणा में पांच पुलिस रेंज है, आपको पता है। तो भाई अपनी साइड में हिसार तो आएगा, सिरसा भी आएगा, हांसी भी पुलिस रेंज में आएगा, रोहतक झज्जर नहीं आता। ये झज्जर अपना भाई जो जो अपने दक्षिण दक्षिण क्या रोहतक पुलिस रेंज हो गया क्या अपने, हाँ जी उसमें आ जाएगा, झज्जर नहीं आएगा भाई, ये आपका गलत है। चलिए अगले पे आइए। कौशल्या बांध है, कौशल्या बांध किस नदी पर है? तो कौशल्या बांध कौशल्या नदी पर पिंजौर में है। गुरुग्राम अपने राइट आंसर क्या रहेगा? पिंजौर में है, कौशल्या नदी पर है। कौशल्या नदी पर नहीं आए तो आपको घग्गर करके आना है। अगर कौशल्या नदी नहीं दिया हो तो घग्गर करके आएंगे कौशल्या बांध, याद रहे। कौशल्या नदी की मैं अगर बात करूं, कौशल्या नदी, तो कौशल्या नदी जो आपकी है इसकी लंबाई बीस ही किलोमीटर है। जिस हिसाब से सह आ रहा है कौशल्या में 20 किलोमीटर इसकी लंबाई कर दें, केवल पंचकूला में बहती है। कैथल में शेख तैयब का मकबरा, यानी शेख तैयब का मकबरा कहाँ है जी? कैथल जिले में है। और ये मकबरा है मुगल काल का वास्तुकार, मुगल काल में बना था ये सत्रहवीं शताब्दी में। किस शताब्दी में? सत्रहवीं शताब्दी में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हरियाणा के किस मुख्यमंत्री ने जुलाई उन्नीस में शराबबंदी करी थी। तो आपको ध्यान होगा एक जुलाई एक जुलाई उन्नीस सौ अठानवे से शुरू हुई। इंपॉर्टेंट बात एक जुलाई याद करना है। और इसे हटा दिया गया पाबंदी को एक अप्रैल को। एक अप्रैल से नए ठेके छूट गए थे अठानवे में। ये छियानवे आएगा यहाँ पर, ठीक है, छियानवे से अठानवे क्या जाएगा भाई, छियानवे से अठानवे, ठीक है। तो मेन बात एक जुलाई छियानवे और एक अप्रैल अठानवे, क्लियर हुआ। चलिए, और शराबबंदी करने वाला पहला राज्य है वो गुजरात है, 1960 में गुजरात ने करी थी। राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान संस्थान है आपका मानेसर गुरुग्राम में। कहाँ रहेगा? मानेसर गुरुग्राम में है। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतानवे में हुई। बार बार ये पेपर में आता रहता है। Research, brain research centre, national brain research centre. अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का आयोजन फरवरी में होता है, लेकिन इस बार 2022 में पैंतीसवां जो मेला लगा है 2022 में, ठीक है, इस मेले का आयोजन पहली बार अपने बात करें 19 मार्च से शुरू हुआ और 4 अप्रैल तक इसका आयोजन किया गया। कब तक? 4 अप्रैल तक इसका आयोजन किया गया। जम्मू कश्मीर इसका थीम स्टेट था, है ना। और बताइए थीम कंट्री कौन सी थी, फटाफट बता दो। उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, है ना, बताइए कौन सी थी। निम्न में से एक पुलिस जिला है लेकिन हरियाणा का जिला नहीं है, हांसी। हांसी के अलावा एक आपका मानेसर भी है जो कि पुलिस जिला है लेकिन जिला नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। देखिए पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय का वर्तमान न्यायाधीश रविशंकर झा है, जो कि पैंतीसवें नंबर के, कौन से नंबर के हैं? पैंतीसवें नंबर के हैं रविशंकर झा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। हरियाणा में उत्तम रेफरी, अंपायर और निर्णायक हेतु पुरस्कार दिया जाता है। बताओ रेफरी को कौन सा अवार्ड दिया जाता है? रेफरी, अंपायर या निर्णायक, निर्णायक जो निर्णय करता है, एक ही बात है इन तीन, तीनों शब्द की, अवार्ड दिया जाता है विक्रमादित्य पुरस्कार। कौन सा भाई? अपना विक्रमादित्य। अर्जुन, अर्जुन और विक्रमादित्य नहीं आएगा, केवल क्या आएगा? विक्रमादित्य पुरस्कार आएगा, ओनली सी आंसर इसका राइट है जी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। एक सौ चौंसठ नंबर, हरियाणा का एकमात्र हिल स्टेशन है तो कौन सा? मोरनी। मोरनी हरियाणा का एकमात्र हिल स्टेशन रहेगा, मोरनी याद रहे, ठीक है भाई, मोरनी हो जाएगा। आगे चलिए, 2011 की जनगणना के अनुसार जो अनुसार हरियाणा की जनसंख्या की विभाग भारत से कम है। बताओ भारत से कम किसकी है? लिंगानुपात भारत से कम है क्या? दशकीय वृद्धि दर भारत की 17.70, हरियाणा की 19.90, ज़्यादा है जी, ठीक है, हरियाणा की ज़्यादा है। साक्षरता दर भारत की पिचहत्तर, भारत की चौहत्तर, भारत की चौहत्तर पॉइंट चार और हरियाणा की पिचहत्तर पॉइंट छः, तो हरियाणा की ये भी ज़्यादा है। लिंगानुपात जी बिल्कुल, हरियाणा का लिंगानुपात एट अपने क्या था, 879 था जी, ठीक है, और भारत का 943 था, ठीक है। तो ये हरियाणा से कम है जी, तो 2011 के अनुसार लिंगानुपात में कम हो जाएगा। चलिए अगले पे आ जाइए। इस जिले को हरियाणा का दरी बनाने का कारखाना कहते हैं। दरी, कंबल और बैग आपके बनते हैं जी पानीपत में। राइट आंसर क्या आएगा? पानीपत इसका राइट आंसर आएगा। चलिए हल्दी उत्पादन में आपका जिला है जी कौन सा? अम्बाड़ा है। और अगर लाख की चूड़ी पूछी जाए तो आपका महेंद्रगढ़ आएगा, है ना। और मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है मेहंदी। देखो मैं आपको बताता हूँ, लाख की चूड़ी, लाख की चूड़ी, ठीक है, लाख की चूड़ी के लिए कौन सा? महेंद्रगढ़, ठीक है। मेहंदी, मेहंदी अपने क्या आएगा? मेहंदी में प्रसिद्ध है कौन सा? फरीदाबाद। कौन सा जी? फरीदाबाद, ये मेहंदी में प्रसिद्ध है, ठीक है। और इसके अलावा और कौन सा आ सकता है भाई? और आपको जलेबी वगैरह पता ही है, है ना। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलें आगे, लीजिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। राय बहादुर की उपाधि किसे नवाजा गया था? तो राय बहादुर लाला मुरलीधर को भी राय बहादुर दी गई थी, लाला मुरलीधर, लेकिन इसमें लाला मुरलीधर ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। लाला मुरलीधर को भी दी गई थी और सर छोटू राम को भी दी गई। छोटू राम को राय बहादुर की उपाधि 1927 में मिली थी, 27 में, और 1937 में छोटू राम को सर की उपाधि मिली। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सर और राय की उपाधि वापस लौटा दी दोनों की दोनों, ठीक है। तो 27 और 37 सर की दोनों याद रखना भाई। छोटू राम ने 38 में जमींदारा लीग भी बनाया था। हरियाणा के डोट डोट जिले में 2011 की जनगणना के अनुसार नियम निम्नतम शहरी लिंगानुपात है, तो शहरी लिंगानुपात कम से कम से कम से कम है कहाँ हो जाएगा? गुरुग्राम में, है ना। राइट आंसर आपका लिंगानुपात की ओर है गुरुग्राम में, ठीक है। चलिए अगला देखिए, हरियाणा में पीढ़ी का एक प्रसिद्ध डिजाइन है पासे के खेल से मिलता है। बताओ भाई, अच्छे लेवल का प्रश्न आया कि पासे के साथ मैच होता है कौन सा? पच्चीसी। राइट आंसर क्या रहेगा? पच्चीसी, ठीक है। ये पेपर में ग्रुप डी में आया था, पच्चीसी आंसर करना है, पच्चीस आए या पच्चीस आए, यही करके आना है आपको। चलिए हरियाणा की सबसे बड़ी आर्द्र भूमि है, तो हरियाणा की सबसे बड़ी आर्द्र भूमि कौन सी है जी? आर्द्र भूमि आपकी भिंडावास है। कौन सी है जी? भिंडावास आपको याद करना है। प्लस में सुल्तानपुर, सुल्तानपुर को भी, सुल्तानपुर, ठीक है, सुल्तान है, सुल्तानपुर को भी आर्द्र भूमि में यानी रामसर साइट में ऐड कर लिया है। कहाँ पर है? रामसर साइट में जोड़ा गया है, ठीक है। एक बसई, उस झील का नाम बसई है, गुरुग्राम में एक झील है बसई आदर झील, ठीक है, ये बसई आदर झील है। तो सबसे आदर पूछा है, सबसे बड़ी भिंडावास है, सुल्तानपुर उसके बाद में है, दोनों रामसर साइट में ऐड है। एक बसई नाम से आए, सीधा उत्तर गुरुग्राम करके आएंगे, ठीक है। चलिए अगले आ जाइए, पूर्वी कृषि, पूर्वी पूछा है ना, तो हरियाणा के पूर्वी कृषि अपने जलवायु अंचल है, तो कौन सा है? करनाल वाला राइट आंसर रहेगा। कौन सा जी? करनाल। चलिए आगे आ जाइए। और अगर उत्तरी पूछा जाए तो हिसार आएगा उत्तरी में, ठीक है, कहीं सोचो पंचकुला वगैरह नहीं आएगा क्या। और अगर दक्षिण में पूछा जाए, तीन ही है, दक्षिण में पूछा जाए बावल आएगा। चलिए डॉट डॉट की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, उन्नीस सौ उन्यासी को हुई थी, सेवेंटी नाइन उन्नीस सौ उन्यासी को हुई थी। बारहवां जिला बना था कौन सा? फरीदाबाद। राइट आंसर क्या रहेगा? फरीदाबाद। लीजिए, हरियाणा में फाग लोक नृत्य किया जाता है, फागुन माह में आएगा, होली पे किया जाता है फाग नृत्य। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नीरज चोपड़ा 2022 टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता, किसमें? भाला फेंक में जीता। नीरज चोपड़ा 24 दिसंबर 24 का आधा बारह और उन्नीस सौ सतानवे में इनका जन्म हुआ था जी, उनका जन्म हुआ था। पानीपत का गांव का नाम बताओ, शाबाश, पानीपत के गांव का नाम बताओ, क्या आएगा? खंडरी आएगा, कुछ और आएगा इससे संबंधित, फटाफट बताइए। अगला देखिए, हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले में काकरोई जल विद्युत परियोजना है? तो काकरोई जल विद्युत परियोजना पश्चिमी यमुना नहर पे, पश्चिमी यमुना नहर पे बनी हुई है। तो कहाँ पे है? सोनीपत में काकरोई जल विद्युत परियोजना है जी, काकरोई जल विद्युत परियोजना। छोटूराम विद्युत परियोजना आपकी कहाँ पे है बता दीजिए? छोटूराम जल विद्युत परियोजना यमुनानगर में है। कहाँ पे है? यमुनानगर में है। चलिए, झज्जर पहले हरियाणा के डोट डोट जिले में था, रोहतक जिले में था। झज्जर भी पहले किस जिले में था? रोहतक में था। आगे, हरियाणा सरकार ने यमुनानगर जिले में ग्राम का नाम बदलकर सरस्वती नगर कर दिया है। मुस्तफाबाद बिल, बिल्कुल सिंपल सा है, बार बार अभी भी आ रहा था ये पेपर में। मोहम्मद शाह के काल में भारत को पराक्रमण का सामना करना पड़ा। मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह रंगीला नादिर शाह ने किया था। किसने किया था? नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचालीस में करनाल में किया था। हरियाणा का राजकीय खेल कौन सा है? कुश्ती हरियाणा का राजकीय खेल है। चलिए, हरियाणा की पहाड़ियों से नहीं गुजरती, अब बताइए अरावली पहाड़ियाँ नहीं गुजरती, मतलब कहाँ से नहीं गुजरती? अरावली हरियाणा में है, राजस्थान में है और गुजरात से आती है और दिल्ली में भी है, ठीक है, कहाँ है? दिल्ली में भी है। अगर अरावली की शुरुआत पूछ ले, पंजाब उत्तर हो जाएगा इसका, शुरुआत कहाँ से होती है, गुजरात या दिल्ली? तो आप उत्तर क्या करके आओगे? अरावली की शुरुआत दिल्ली से होती है, गुजरात में जाकर समाप्त हो जाती है। रास्ते में दिल्ली के बाद हरियाणा और उसके बाद में राजस्थान और फिर गुजरात, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। लीजिए अगला क्वेश्चन देखिए, चौधरी देवीलाल प्राकृतिक हर्बल पार्क चूहड़पुर में है, 2001 में इसकी नींव रखी गई, प्राकृतिक हर्बल पार्क रहेगा ये। ओम प्रकाश चौटाला उस समय सीएम थे, ओम प्रकाश चौटाला क्या थे? ओपी चौटाला सीएम थे, ठीक है, ओम प्रकाश चौटाला। और आपसे पूछा जाए कि बताइए चूहड़पुर में उद्घाटन करने कौन आया था? डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम आए थे। नारनौल का जल महल किस शताब्दी में बना था? तो जल महल पंद्रह सौ इक्यानवे में शाह कुली खां ने बनाया था। किसने? शाह कुली खां ने बनाया था, पंद्रह सौ इक्यानवे है।
तो सोलहवीं शताब्दी कौन सी होगी? सोलहवीं शताब्दी होगी। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे भगवत दयाल शर्मा। चलिए नाहर स्टेडियम कहाँ पे है? फरीदाबाद में। नाहर स्टेडियम कहाँ पे है? फरीदाबाद में। उन्नीस उन्नीस नौ में इक्यासी, यानी उन्नीस सौ इक्यासी को इसकी स्थापना नाहर स्टेडियम की की गई थी। चलिए, है ना, और ये क्रिकेट स्टेडियम है नाहर एक। हरियाणा राज्य चुनाव आयोग आयुक्त नियुक्त कौन करता है? चुनाव आयोग, चुनाव आयोग होता है जिसका चुनाव आयुक्त को कौन नियुक्त करता है? हरियाणा का राज्यपाल करता है। राइट आंसर क्या आएगा? हरियाणा का राज्यपाल। अगला देखिए, जो 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता दर्ज की गई है, कम साक्षरता, कम पढ़ा लिखा मेवात, सबसे कम पढ़ा लिखा कौन सा? मेवात सबसे कम पढ़ा लिखा। आगे देखिए अगला, निम्न में से किसे पारंपरिक लोक रंगमंच का जनक के रूप में जाना जाता है? अब देखिए बालक राम लक्ष्मीचंद नहीं आएगा, अली बख्श और अहमद बख्श, ये सेम ऐसे ही दो ऑप्शन बक्स बक्स करके दे दिए गए। उत्तर आपका क्या रहने वाला है? अली बख्श। ये सेम रिपीट हो जाए भाई मेरे, तो उत्तर क्या करके आएंगे? अली बख्श आपका राइट आंसर रहेगा, अली बख्श आपका सही उत्तर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय कहाँ पे है? सिरसा में है, 2003 में बना था, है ना, देवीलाल विश्वविद्यालय। अगला देखिए, हरियाणा का एकमात्र परमवीर चक्र विजेता कौन है? तो मेजर होशियार सिंह रहेगा। इन्हें उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई के लिए दिया गया। किस लड़ाई के लिए? इकहत्तर की लड़ाई के लिए दिया गया मेजर होशियार सिंह, है ना। आ, अपने पूछ लिया जाए आपसे, मेजर होशियार सिंह है, क्या बोले, मेट्रो स्टेशन कहाँ पे है? बहादुरगढ़ मेट्रो स्टेशन का नाम है बहादुरगढ़। चलिए झज्जर में। नाहर वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? रेवाड़ी में रहेगा, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, नाहर वन्य जीव अभ्यारण्य रेवाड़ी। चलिए अगला देखिए, गुरुग्राम में स्टेडियम द्रोणा द्रोणाचार्य स्टेडियम का पुराना नाम क्या था? बता दो भाई फटाफट, देखते हैं कौन उत्तर देगा। द्रोणाचार्य स्टेडियम का पुराना नाम आया हुआ है, HSSC ने एमसीक्यू पे पहले जो Previous year question है उनमें पूछा है कि गुरुग्राम में स्थापित उन्नीस सौ सतासी में स्थापित उन्नीस सौ सतासी में स्थापित द्रोणाचार्य स्टेडियम का पुराना नाम क्या था? नेहरू स्टेडियम। क्या था भाई? नेहरू स्टेडियम इसका पुराना नाम था। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि महावीर स्टेडियम का पुराना नाम क्या था, तो भी नेहरू स्टेडियम था। महावीर का भी क्या नाम था? नेहरू स्टेडियम। महावीर स्टेडियम सन उन्नीस सौ बहत्तर में स्थापित हुआ और महावीर स्टेडियम का नाम है महावीर स्टेडियम उन्नीस सौ सतासी में किया गया। बहत्तर में महावीर का नाम भी नेहरू था और सतासी में नेहरू स्टेडियम है द्रोणाचार्य जो आज है इसका भी नेहरू स्टेडियम था। दोनों का राइट आंसर है द्रोणाचार्य का पुराना नाम और महावीर स्टेडियम का पुराना नाम नेहरू स्टेडियम, जवाहरलाल नेहरू। चलिए राष्ट्रीय कैरियर सेवा का मॉडल कैरियर केंद्र निम्न में से किस जिले में शुरू किया गया? ठीक है, तो आपका आंसर आएगा जी हिसार। राइट आंसर क्या रहेगा? हिसार। राष्ट्रीय कैरियर सेवा का मॉडल कैरियर केंद्र निम्न में से किस जिले में स्थापित, उस समय का करंट का है भाई। चलिए अगला आ जाइए फटाफट अगले क्वेश्चन पे।
हरियाणा उर्दू साहित्य अकादमी द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। उर्दू हाली पुरस्कार देती है, कौन सा हाली पुरस्कार देती है जी। चलिए अगले पे आ जाइए, अगला देखिए और ऑप्शन देख लीजिए एक बार। सबसे ये सारे उर्दू के हैं, लेकिन हाली क्या है, सबसे बड़ा है, गुमानी भी उर्दू का है। चलिए, हरियाणा के किस जिले में पुलिस द्वारा अगस्त 2020 में बदमाशी विरोध अभियान चलाया गया? तो बदमाशी विरोध अभियान चलाया गया कहाँ पर जी? करनाल में चलाया गया था, है ना। सीएम खट्टर ने बोले बदमाशी पकड़ेंगे। पेवा में अभिलेख किससे संबंधित है? तो भाई राजा भोजदेव से, ठीक है। राजा भोजदेव गुजर प्रतिहार वंश का था, पेवा में इससे संबंधित अभिलेख मिले हैं। हाँ जी बिल्कुल। और साथ में आपको याद करना है कि यहाँ घोड़ों का व्यापारिक केंद्र भी था, उस अभिलेख से अपने को जानकारी मिलती है। हरियाणा नगर पालिका अधिनियम द्वारा स्थानीय शासन के कितने स्तर बताए गए हैं? तीन स्तर होते हैं भाई, नगर पालिका, नगर परिषद और नगर निगम, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नगर पालिका तीस हजार से पचास हजार, नगर परिषद पचास हजार से तीन लाख, नगर निगम तीन लाख से ऊपर। दमदमा झील हरियाणा के किस जिले में है? तो दमदमा हरियाणा के भाई सबको पता है गुरुग्राम में है, है ना। घाटा है, भीमकुंड है, बसैया आदर्श है, खलीलपुर है, सारी गुरुग्राम में। पानीपत थर्मल पावर प्लांट कब चालू किया गया था? तो भाई 1979 में पानीपत थर्मल पावर प्लांट 1370 मेगावाट, आठ इकाई है इसकी। कितनी इकाई है? आठ इकाई है जी इसकी। अपने कब स्थापित हुआ? 1370 मेगावाट का 79 में। चलिए चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय, ये फिर पुनः रिपीट हो गया सिरसा में। हरियाणा में निम्न में से किस जिलों में उत्तरी रेलवे द्वारा, उत्तरी रेलवे द्वारा रेलवे कैरिज और वेगन वर्कशॉप, इसका दोनों का ही उत्तर है यमुनानगर है, लेकिन HSSC ने यमुनानगर पंचकुला इसका राइट आंसर माना था। अगर इस डाल में प्रश्न आए तो आप यमुनानगर पंचकुला कराना, नहीं तो अदरवाइज इसका राइट आंसर तो यमुनानगर ही है, ठीक है। Railway carriage and and wagon workshop एक ही है, ये जगाधरी आएगा, इसका उत्तर क्या आएगा? जगाधरी, ठीक है, जगाधरी यमुनानगर में। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, इसका ये मानना है भाई, ठीक है। चलिए छिलछिला वन्य जीव अभ्यारण्य हरियाणा में सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य छिलछिला है, कितना जी? 28.9 हेक्टेयर में फैला हुआ है और ये कहाँ पर है? ये कुरुक्षेत्र में है सबसे छोटा। और सबसे बड़ा अबूब शहर एक पंद्रह तीस यानी ग्यारह हजार पाँच सौ तीस हेक्टेयर, हेक्टेयर है ये, वर्ग किलोमीटर नहीं है भाई, ठीक है। इसमें फैला हुआ है अबूब शहर सबसे बड़ा है। चलिए हरियाणा के सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग राज्य मंत्री कौन है? तो हरियाणा का सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है? रणजीत सिंह, ये तो जेल विभाग है। ओम प्रकाश यादव, छोड़िए एक बार। बनवारी लाल, ये भैया पिछड़े वर्ग आयोग का है। ओम प्रकाश यादव, क्या हो जाएगा उत्तर? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है? ओम प्रकाश यादव। चलिए इनमें से देखिए दामन शब्द का अभिप्राय है, दामन तो एक प्रकार सा क्या होता है, अभी घाघरा ही होता है ना, तो क्या आएगा? एडी तक लंबा अपने क्या है, घेरेदार है घाघरा। राइट आंसर क्या रहेगा? सी इसका सही उत्तर रहेगा। चलिए, निम्न में से कौन सा हरियाणा का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है? तो इनमें से अगर बात करें सबसे छोटा तो एन एच एक सौ अड़तालीस आ जाएगा। गुरुग्राम में, दिल्ली से गुरुग्राम तक है ये, दिल्ली से गुरुग्राम, ठीक है। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो राइट आंसर यही रहेगा, दिल्ली से गुरुग्राम 15 किलोमीटर लगभग है। इससे छोटे और भी हैं लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग यही रहेंगे। अब मैं आपको एक बार ले चलता हूं जी, लीजिए एक बार आप इंपॉर्टेंट चीज़ देखते हैं। इंपॉर्टेंट क्या, लो भाई आपको मैं ओरिजिनल पीडीएफ खोल के दिखाता हूँ हरियाणा में जो एनएच से संबंधित है, ठीक है। हरियाणा में एनएच लीजिए, ये तो Haryana GK Rajesh sir high court Dinesh sir ये आ गया भाई। देखो भाई इसको ओपन करते हैं। देखो भाई हाईवे अच्छे से पढ़ लेना, ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम में डालूंगा free of cost. National highway in the Haryana, in the state of Haryana, देख पा रहे हो ये बिल्कुल ऑफिशियल है जी। देखो यहाँ पर नेम दिया हुआ है रोड का, यहाँ पर ओल्ड नाम दिया गया है पुराना, ये नया नाम है, ये रीच है, ठीक है। और ये अगर बात करूं लेंथ लंबाई है, आपको लंबाई ध्यान में रखनी है कुछ एक की, और नया और पुराना नाम ध्यान में रखना है और रोड का नाम। देखिए यहाँ पर सब चीज़ दे रखी है, डिटेल में दे रखी है। चौवालीस की लंबाई, एक का नाम, एक का नाम चौवालीस, दो का चौवालीस, आठ का अड़तालीस, दस का नौ, बाईस का पाँच, इकहत्तर ए का सात सौ नौ, तिहत्तर का तीन सौ चौवालीस। देखो एक एक हाईवे दे रखे हैं डिटेल में। ये पूरी पीडीएफ है, आपको मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना भाई। देखिए पूरी डिटेल में है ना, पूरी डिटेल में रो-, रूट तक दे रखे हैं। ये देखो 148 बी, ये पूरा रूट दे रखा है इसका। लीजिए पूरे के पूरे हाईवे हैं भाई, ये पूरे हाईवे आपको मिल जाएंगे, ठीक है, बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे, टेंशन ना लीजिए। लीजिए उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, तैंतीस हो गए, ठीक है, ये 33 हाईवे यहाँ तक हो गए। एक सौ बावन डी और बन गया है तो 135 हो गए, ठीक है। एक सौ चौंतीस तो ये है, सीधे 34 तो ये, एक सौ बावन डी और बन गया, कितने हो गए, 35 हो गए। इसके अलावा कुछ जो ग्रीन है वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं भाई, ग्रीन फील्ड वगैरह एक्स्ट्रा है जो है ना स्टेट है, ये हरियाणा स्टेट है, ये हरियाणा स्टेट के हो जाएंगे कुछ एक्स्ट्रा, ये देख लेना आप, ठीक है। बाकी टोटल भैया आपको एक सौ, टोटल कितना के 35 करके आना है हाईवे, ठीक है, टोटल 35 रहेंगे। ये एक्स्ट्रा है, इनको नहीं जोड़ना, ठीक है, ये अलग है, ये अलग है, यहाँ पे देख लेना इंग्लिश में क्या लिखा है, ठीक है। तो भाई ये रहेंगे, ये नेशनल नेशनल है, ये क्या है, national highway authority of India के अंतर्गत है। देख लीजिए, पूरा देख लिया ना आपने, ठीक है। अभी मैं आपको वापस अपने उसी प्रोजेक्ट पे ले चलता हूँ जो आप जहाँ से पढ़ रहे हैं, ठीक है। एक एक चीज़ निचोड़ के साथ मिलेगी भाई, एक एक चीज़ बढ़िया निचोड़ के साथ मिलेगी। मैं चाय पी लेता हूँ, ठीक है। ये सारे टेलीग्राम में डाल दूंगा। इस वीडियो की पीडीएफ जी, इस वीडियो की पीडीएफ आज तो नहीं मिलेगी, कल शाम तक मिलेगी, क्योंकि ये वन साइड में ही पर्सन है, इसको टू साइड करके दोनों साइड, ताकि और बीच में जो गैप है ये गैप खत्म करूँगा, दोनों साइड कराऊंगा और साथ में निशान, राइट आंसर के निशान भी लगाऊंगा। एक दिन लग सकता है, डालूंगा टेलीग्राम में पक्का कंफर्म हंड्रेड परसेंट, ठीक है। हाँ जी, हरियाणा में शुरू करने वाला पहला राज्य है ये, तो वहाँ से आ गया ना। एक मिनट भाई, वो प्रश्न निकाल लेते हैं अपना, वहीं पे चलते हैं भाई। अपन दो सौ के नज़दीक आ गए थे ना भाई, दो सौ के नज़दीक आ गए ना। चौधरी देवीलाल आ गया था, चिलचिला आ गया था, ब्राह्मण आ गया था। लीजिए अभी चाय पी ली है, अब गर्म हो गए हैं बिल्कुल, फटाफट पढ़ेंगे। लीजिए, हरियाणा में किस मिट्टी को रोसली मिट्टी कहते हैं? तो अत्यंत हल्की मिट्टी को, ठीक है। हल्की दोम दोमट है ये, आनुपातिक रेतली दोमट है, रेतली दोमट मिट्टी, ठीक है, हल्की मिट्टी, अत्यंत हल्की है क्या ऑप्शन में नहीं है, तो आपका अत्यंत हल्की नहीं है तो ये क्या आ जाएगा, हल्की दोमट है मिट्टी, दोमट है ये, ठीक है भाई। तो आगे चलें, अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। लीजिए, हरियाणा के अंदर मारा गांव जगमग गांव योजना का संबंध है। तो मारा गांव जगमग, जगमग गांव कब होगा? जब बिजली आएगी, ठीक है। गांव को बिजली आपूर्ति, गांव और शहर को के लिए यात्री बस से वगैरह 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 सब कुछ है, बिजली आपूर्ति आ जाएगा। मारा गांव जगमग गांव एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह को योजना शुरू की गई थी भाई, एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह को योजना ये शुरू की गई। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला टोक्यो पैरा ओलंपिक दो हज़ार बीस, अभी वो पर्सन आ गए भाई जो अभी हाल ही में पेपर हुए हैं। टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार बीस में किस खिलाड़ी ने तीरंदाजी में कांस्य पदक जीता है? तो तीरंदाजी में हरविंदर सिंह, ठीक है, क्या आएगा भाई? तीरंदाजी में हरविंदर सिंह, इसे आर्चरी भी बोल सकते हैं आपा, आर्चरी, आर्चरी भी बोल सकते हैं, ठीक है। आर्चरी या तीरंदाजी में हरविंदर सिंह ने जीता है भाई। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आया था अभी हाल फिलहाल में। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। राजा हर्षवर्धन के शासनकाल में कौन दरबारी कवि था? बाणभट्ट दरबारी कवि था।
चलिए अगला देखिए, कॉलम एक और कॉलम दो का सही मिलान करना है। तो लीजिए कॉलम एक और दो का मिलान करते हैं। इस साइड में दिए गए हैं मंडल, इस साइड में दिए गए जिले। तो करनाल मंडल में आएगा भाई आपका कौन सा? पानीपत कैथल। हिसार में आएगा जींद सिरसा। अंबाला में आएगा आपका कुरुक्षेत्र यमुनानगर। रोहतक में आएगा झज्जर और भिवानी। ये मैच हो गए, मिला लेना कौन सा किससे मिलता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। है हिसार से आने वाली शिवांगी पाठक है, शिवांगी पाठक पर्वतारोही। ये वो पेपर है अभी जो हुए हैं ना, एक शिफ्ट अलग दे दी गई थी, एक शिफ्ट अलग, एक शिफ्ट क्या, एक पेपर अलग दिया गया। चार शिफ्ट में हुआ, चार पेपर नहीं थे, पांच पेपर थे। कितने थे? पांच पेपर थे। ये पांचवा पेपर एक्स्ट्रा वाला। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, कभी भी रिपीट हो सकता है, क्या पता अगले में। आई I am Rohtak की दो हज़ार नौ में स्थापना हुई, दो हज़ार नौ में। चलिए सर छोटूराम ने दिल्ली विश्वविद्यालय के किस विश्वविद्यालय में अपनी उपाधि ली थी? ठीक है, स्नातक की उपाधि ली थी। किसकी? स्नातक। उत्तर दीजिए भाई, कौन कौन इस प्रश्न का उत्तर देगा? ठीक है, देखो भाई सीधी सी बात है, इसमें आगरा यूनिवर्सिटी नहीं दे रखा, आगरा ला, आगरा से तो ला की थी, लेकिन इसमें क्या आएगा? सेंट स्टीफन महाविद्यालय। ठीक है, राइट आंसर क्या रहेगा आपका? चार नंबर इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए पांच नंबर क्वेश्चन पे, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की नींव किस राष्ट्रपति के द्वारा रखी गई थी? कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय 1956 में स्थापित हुआ था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, और ये केवल संस्कृत भाषा से शुरू हुआ था। किससे? संस्कृत से। और बाद में 1960, 1959, तीन साल बाद में अन्य विषय जोड़ दिए गए। अन्य विषय कब जोड़े गए? तो अगर आपसे पूछा जाए अन्य विषय कब जोड़े गए, से अपने फिफ्टी नाइन में जोड़े गए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। लीजिए, हरियाणा में शारदा देवी मेला कहाँ लगता है? शारदा देवी, श्रद्धा से बावन आम खाओ, बावन द्वादशी शारदा देवी, कहाँ आ गया? आम खाओ अम्बाड़ा। श्रद्धा से, अपनी श्रद्धा से बावन आम खाओ, तो बावन द्वादशी शारदा देवी कहाँ आएगा? आम खाओ अम्बाड़ा में आएंगे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। हरियाणा भारत के किस हिस्से में स्थित है? हरियाणा भारत के किस हिस्से में स्थित है? तो हरियाणा उत्तर में, और अपना क्या आ जाएगा? पश्चिम में, उत्तर पश्चिम वाला है। ठीक है, उत्तर पश्चिम वाला है। अगर ये ऑप्शन ना मिले ना आपको, तो आप क्या कर सकते हो? उत्तर मध्यम। ठीक है, क्या करेंगे? नॉर्थ मिडल भी राइट आंसर है। नॉर्थ, नॉर्थ मतलब बोले उत्तर, मिडल। ठीक है, यानी हरियाणा नॉर्थ मिडल वाला है, नॉर्थ के अंदर मिडल में है। ठीक है, समझ रहे हो? यानी उत्तर मध्यम भी राइट आंसर हो सकता है और उत्तर पश्चिम भी सही है, दोनों सही आंसर है। ठीक है, कल को उत्तर मध्यम आए तो भी आप कराना भाई, घबराना नहीं है, उत्तर मध्यम ही आएगा। ठीक है, परमवीर चक्र विजेता मेजर होशियार सिंह है, सोनीपत गोहाना साइड के हैं। हरियाणा का भौगोलिक क्षेत्रफल चौवालीस हजार दो सौ बारह ये आया था। हरियाणवी लोकोक्ति, हरियाणवी लोकोक्ति कौन सी लोकोक्ति है भाई? लोकोक्ति है थाली बैठा नाण काटड़े मुंडे, काटड़े मुंड, काटड़े मुंड आएगा, काटड़े मुंड। बताओ भाई, ठाली बैठा नाण काटड़े मुंड। हरियाणवी लोकोक्ति का अर्थ है कि उपयोगी कार्य की अनुपस्थिति में अनुपयोगी कार्य करना, यानी आदमी खाली बैठा होता है ना, उसको ढंग का जो काम करना है वो नहीं करता, दूसरों के चुगली चांटे करता है। आजकल यूट्यूब पे भी यही हो रहा है। यूट्यूब पे जिनके बीस बीस पचास पचास लाइव आ रहे हैं ना, ठीक है, बड़े बड़े, तो उनके क्या है, ठाली बैठा नाणे, ठाली बैठा नाणे काटड़े मुंडे, वो वही काम करते हैं और उनका कोई काम नहीं है, ठीक है। खाली बैठे उपयोगी कार्य की जगह वो अनुपयोगी कार्य करने लग जाते हैं, चुगली चांटे करने लग जाते हैं, बढ़ता कुछ नहीं, ठीक है। चुगली चांटे से कुछ आता है भाई? नहीं आता, मेहनत करनी पड़ती है। रात को ग्यारह बजे लाइव हूँ, मेहनत ही है भाई, और तो क्या है, ठीक है। एक लड़का वो एक दिन बोला कि मास्टर तू नौकरी नहीं लगा, तेरा के है, तेरे पास के है। मैंने कहा मो मैं तो मेहनत कर रहा हूँ, मेहनत करके इतने चैनल पे जोड़ रखे हैं बालक। बोला मेहनत तो गधा भी करता है। गधा करता है, गधा करता है, गधा तो नहीं जोड़ता कुछ भी, लाठी खाता है गधा तो, ठीक है, बिल्कुल सही बात है ना। तो बिल्कुल थाली बैठा बैठी नाण, ठीक है, थाली बैठी नाण काटड़े मुड्डे। चलो भी अगले पे आ जाओ। हरियाणवी राज्य की राजधानी कहाँ है? तो भाई हरियाणा हरियाणा की राजधानी कहाँ है? ये तो सिंपल सा है, चंडीगढ़। ये फिर दोबारा आ गया। चलिए, नर नारायण गुफा यमुना नगर है, है ना, गोला बारूद नर नारायण गुफा यमुना नगर रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। कौन सी नदी वर्षा ऋतु में राज्य के अंबाला और कुरुक्षेत्र जिले में बाढ़ का मुख्य कारण है? तो बाढ़ का मुख्य कारण कौन सी है? ये अंबाला दे दिया, कुरुक्षेत्र। अब बताओ क्या टांगरी कुरुक्षेत्र में जाती है? नहीं जाती सर। राक्षी नाजी आकरा नदी ये भी नहीं जाती कुरुक्षेत्र में, यानी घग्गर का ही नाम है। उत्तर क्या आ गया आपका? मारकंडा इसका सही आंसर आ गया। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, हरियाणा के दक्षिण पश्चिम में कौन सा राज्य है? दक्षिण पश्चिम में कौन सा राज्य है? तो हरियाणा का दक्षिण है और पश्चिम में राजस्थान है भाई। कौन सा है? राजस्थान है, है ना। हरियाणा का उत्तर में हिमाचल प्रदेश है, वो ध्यान में रख लेना। दीनबंधु छोटूराम पावर प्लांट कहाँ है? यमुनानगर में है जी। कहाँ पे है? यमुनानगर में है। चलिए अगला देखिए, भाखड़ा डैम प्रोजेक्ट के संस्थापक चौधरी छोटूराम थे। भाखड़ा डैम का निर्माण उन्नीस सौ अड़तालीस में शुरू हुआ। छोटूराम बिलासपुर के राजा के साथ समझौता करके उन्नीस सौ पैंतालीस में दुनिया छोड़ के चले गए थे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। पानीपत की तीसरी लड़ाई मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुई थी। चलिए अगला, महाभारत में हरियाणा को कहा गया भूदान के कहा गया। चलिए अगले पे, हरियाणा की पारंपरिक वेशभूषा फरगल क्या है? फरगल ये छोटे बच्चों के अपने टोप होती है, यानी सर्दियों में जो सर्दी आती है ना भाई, सर्दियों में याद रखना, सर्दियों में छोटे बच्चों की टोप होती है वो फरगल कहलाती है, ठीक है। इस टाइप की जो चीज़ें हैं ना वो मैं आपको स्पेशल करवाऊंगा भाई, जो और भी बची हुई है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। निम्न में से कौन सा हरियाणवी महिलाओं का पारंपरिक परिधान है जो दुल्हन के विवाह के समय किया जाता है? डिमाच आएगा, ठीक है, ये दिमाच लिखा है, डिमाच है ये, ठीक है भाई, डिमाच, राइट आंसर डिमाच। चलिए अगले क्वेश्चन पे आइए। अगले पे देखिए, निम्नलिखित में 2020 में आयोजित चौंतीसवें सूरजकुंड मेले शिल्प में फरीदाबाद थीम स्टेट कौन सा था? ठीक है, फरीदाबाद का थीम स्टेट कौन सा था? तो चौंतीसवां पूछा है, पैंतीसवें का तो जम्मू कश्मीर है, चौंतीस चौंतीसवें का हिमाचल प्रदेश है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। फ्लाइंग क्या है? देखिए flying training centre Haryana institute of civil civil aviation की स्थापना स्थापना किस स्थान पे हुई? तो आपका राइट आंसर क्या रहेगा? सिविल, ये आएगा अपने क्या रहेगा भाई? पिंजौर इसका राइट आंसर है। कौन सा है? पिंजौर इसका राइट आंसर है। सिविल यानी उड जो अपना होता है ना भाई, ये हवाई जहाज वगैरह सिविल इससे संबंधित है ये, ठीक है। चलिए हरियाणा के खिलाड़ी अरविंदर सिंह, अरविंदर सिंह थोड़ी देर पहले पढ़ा था अपन ने, अपना क्या है, क्या चलाता है भाई? तीरंदाजी है, आर्चरी। राइट आंसर क्या आएगा? आर्चरी। ये दो पेपर में दो बार आ गया इन्हीं पेपरों में घुमा के। चिंकारा प्रजनन केंद्र कहाँ पे है? तो चिंकारा, चिंकारा अपना आएगा केरू भिवानी में, ठीक है, चिंकारा केरू भिवानी में। चलिए बोर सेदान में आपका मगरमच्छ है भाई, झाबुआ में चिंकारा और अपना दोनों हो जाएगा मोर, ठीक है। बालिका शिशु वर्ष दो हजार छः, उत्तर क्या आएगा? दो हजार, बालिका शिशु वर्ष दो हजार छः। चलिए जटायु संरक्षण प्रजनन केंद्र, ये जटायु वाला आपका भाई पिंजौर पंचकूला में कहाँ है ये? संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र दोनों है ये, कहाँ रहेगा? पिंजौर पंचकूला में दो हज़ार एक को स्थापित हुआ। कब हुआ? दो हज़ार एक को स्थापित हुआ। अगला देखिए, किस वर्ष हरियाणा विधानसभा की सीटें बढ़ाकर नब्बे कर दी गई? तो आप सबको ध्यान है छियासठ है, उसके बाद सड़सठ है, उसके बाद सतहत्तर है, यहाँ पे थी जी कितनी, यहाँ पे इक्यासी, एक मिनट, यहाँ पे चौवन भाई, पहले कितनी थी चौवन, और यहाँ पे इक्यासी, और यहाँ पे नब्बे, नब्बे में से आरक्षित कितनी है सत्रह, इक्यासी में से कितनी थी पंद्रह, और चौवन में से कितनी थी दस आरक्षित थी, ठीक है। तो ये अलग अलग समय पे बढ़ाई गई सीटें याद रखना। दो हज़ार छब्बीस में कहते हैं एक सौ छब्बीस हो जाएगी, पच्चीस आरक्षित रहेगी। प्रशासनिक राजस्व के उद्देश्य से हरियाणा में कितने मंडल हैं? छः मंडल हैं जी, सबको ध्यान है। प्रशासनिक उद्देश्य से मंडल डिवीजन छः ही है। महाभारत काल का युद्ध किस क्षेत्र में हुआ? कुरुक्षेत्र में हुआ।
सिंपल सिंपल आने लग गए। अगला देखिए, हरियाणवी लोकोक्ति तावला में बावला, ठीक है, तावला, ये लोकोक्ति थोड़ी मैं आपको एक वीडियो बनाऊंगा स्पेशल लोकोक्ति की भी, ठीक है। तावला में बावला होता है, उतावले आदमी का विवेक शून्य हो जाता है। तावले में बावला, कई बार तावले तावले में ना बावली बात कर देता है, कोई मास्टर भी कर देता है, ऐसी बात नहीं है, मैं भी कर देता हूँ, ठीक है। तो मतलब तावले में बावला नहीं होना चाहिए आदमी को, यानी उतावले हो जाओगे ना आप तो शून्य हो जाओगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट है। अगला देखिए, निम्न में से किस खिलाड़ी ने राष्ट्रमंडल खेल 2018 में कुश्ती में कांस्य पदक जीता? तो कुश्ती में कांस्य पदक, देखो कांस्य पदक वाला कोई नहीं है इनमें से, साक्षी मलिक आएगा। क्या आएगा जी? साक्षी मलिक है ना, इसका राइट आंसर है। तो साक्षी मलिक है ही नहीं इसमें कांस्य पदक जीता था, है ना, और इसके पति ने भी जीता था कांस्य पदक, लेकिन ये ऑप्शन में नहीं है। इसे ग्रेस मिलेगी सबको, इसकी ग्रेस मिलेगी सबको, याद रखना। हरियाणा में संबंधित निम्न में से खिलाड़ियों में से कौन सा टोक्यो ओलंपिक 2020 में स्वर्ण पदक जीत के आया था? तो टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीत के आया था, ये क्या दे रखा है, पैरा ओलंपिक दिया हुआ है, इस पे गौर करना। सुमित अंतिल है भाई पैरा ओलंपिक में, ठीक है, तो पैरा ओलंपिक में सुमित अंतिल। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हरियाणा राज्य कवि की उपाधि किसे दी गई है? हरियाणा राज्य कवि की उपाधि उदय भानु हंस को दी गई है। किसे दी गई है? उदय भानु हंस को। और उर्दू की दी गई है अलता, क्या आएगा भाई अपना अनूप चंद आफ्ताब। क्या आएगा? अनूप चंद है आफ्ताब। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। देखिए, गीता का प्रथम श्लोक कुरुक्षेत्र में व्याख्या करता है, क्या आएगा? धर्म नगरी। क्या आएगा? धर्म क्षेत्र आ जाएगा। क्या आ जाएगा? धर्म क्षेत्र। अगला देखिए, नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य रेवाड़ी, ये रिपीट हो गया, ठीक है भाई। हरियाणा लोक सेवा आयोग की स्थापना कब हुई? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, है ना। आर्टिकल क्या होता है? तीन सौ पंद्रह, है ना। देखिए हरियाणा लोकायुक्त कौन है? हरियाणा के लोकायुक्त कौन है? तो भाई पहले लोकायुक्त प्रथम पूछा हुआ है, प्रीतम पाल थे, ठीक है। कौन थे? प्रीतम पाल। लोकायुक्त की बात करूं मैं तो देखिए लोकायुक्त अधिनियम, देखिए अधिनियम एक्ट दो हज़ार दो को हरियाणा विधानसभा में सत्ताईस जनवरी दो हज़ार तीन को पारित किया गया, पारित किया गया और इसे दो हज़ार चार में लागू किया गया, लागू किया गया। लेकिन पहले लोकायुक्त प्रीतम पाल दो हज़ार ग्यारह में बने थे। कब बने थे? दो हज़ार ग्यारह में बने थे पहले लोकायुक्त, ठीक है, याद रखना। देखो पंजोखेड़ा साहिब गुरुद्वारा हरियाणा में ज्यादातर गुरुद्वारे तेग बहादुर और गुरु गोविंद सिंह से संबंधित है। नाडा साहिब गुरु गोविंद सिंह, कपाल मोचन गुरु गोविंद सिंह और आपका पंजोखेड़ा, ये जो पंजोखेड़ा है अम्बाड़ा में, ये भाई आठवें गुरु, गुरु श्री अपने क्या आएगा, हरकिशन साहिब जी, ठीक है। हरकिशन साहिब जी कौन से गुरु थे?
आठवें गुरु इनको समर्पित है, ठीक है भाई, आठवें गुरु इनको समर्पित है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हरियाणा का पूर्वी देशांतर है, ये देशांतर पूछा है, पूर्वी देशांतर, ठीक है, यानी ये हरियाणा है, यहाँ से यहाँ तक, तो ये तीन का गैप आएगा चौहत्तर और तीन सतहत्तर। पहले तो देखिए चौहत्तर सतहत्तर किसी में है क्या, चौहत्तर सतहत्तर और है किसी में नहीं है। राइट आंसर आपका यहाँ से पकड़ लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पानीपत में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान है नरेंद्र मोदी ने शुरू किया 22 जनवरी 2015 को। लाडली अपने सामाजिक सुरक्षा भत्ता 1 जनवरी 2006, 1 जनवरी 2006 आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला देखिए, हरियाणा में यूनियनिस्ट पार्टी की पहुंच के विस्तार के लिए 1923 में फजल हुसैन के साथ मिलकर छोटू राम ने पार्टी बनाई थी। किसने? छोटू राम ने पार्टी बनाई थी। 24 में जमींदारा लीग बनाया था इन्होंने। चलिए, प्रसिद्ध लेखक धरणीधर, धरणीधर की किताब में अखंड प्रकाश, सारी किताबों में लिखा हुआ है, पहले पेज पे मिल जाएगा, अपनी में भी है औरों में भी है। अखंड प्रकाश में क्या बोला है भाई? हरिबंका, और हरिबंका का अर्थ लिया इन्होंने अपने भगवान हरि से, है ना। अखंड प्रकाश में धरणीधर का कहना है कि हरिबंका शब्द जो है इसका अर्थ निकलता है कि भगवान है इंद्र, ठीक है, वर्षा का देवता। किसका देवता? वर्षा का देवता भगवान है इंद्र से अर्थ निकालता है कौन? धरणीधर अपनी किताब के अंदर। कौन सी? अखंड प्रकाश। चलिए अगले पे आ जाइए। हरियाणा में प्राचीनतम खोड़िया नृत्य प्रसिद्ध है। तो खोड़िया नृत्य कब होता है? खोड़िया विवाह के अवसर पे बारात रवानगी के बाद। हरियाणा में कौन सी सुराई के लिए, सुराई के लिए मुड्डे पीडे भी बनते हैं, सुराई भी होगी पतली गर्दन की। सुराई क्या होती है पता है? सुराई लगा लीजिए, इस टाइप की होती है भाई, ठीक है, इस टाइप की। इसमें पानी के लिए काम आती है सुराई खेतों में। तो आपका कौन सा आएगा भाई? झज्जर आ जाएगा। मुड्डे पीडे भी कहाँ के प्रसिद्ध है? झज्जर के प्रसिद्ध है, ठीक है। चलिए, पर्यटकों का आकर्षक क्षेत्र मोरनी हिल से पंचकूला में, कहाँ है जी? पंचकूला में। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। लीजिए, राजीव गांधी अक्षय ऊर्जा पार्क हरियाणा में कहाँ स्थित है? राजीव गांधी अक्षय ऊर्जा पार्क हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित है। कहाँ पे है? गुरुग्राम में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हरियाणा में अरावली की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है, किसकी पूछी हुई है? अरावली की, शिवालिक की नहीं पूछी हुई। तो भाई ये प्रश्न मैंने करवाया था, ये जल्दी जल्दी में ये पढ़ना भूल गया, तो याद रखना अरावली की आएगा डोसी की पहाड़ी, और डोसी की पहाड़ी की कौन सी है? कुल ताजपुर है। कौन सी है? कुल ताजपुर। और कितनी लंबाई है? छह सौ बावन है मीटर, ठीक है, ये आपका राइट आंसर रहने वाला है इसका भी। चलिए अगले क्वेश्चन पे देखिए, हरियाणा में हरियाणा की कुल भूमि का कितने प्रतिशत कृषि के लिए योग्य है? तो सीधी सी बात है, सबको ध्यान है, सत्तर परसेंट भूमि कृषि योग्य है और लगभग चौवन एक प्रतिशत भूमि ऐसी है जो मतलब चौवन प्रतिशत लोग ऐसे हैं, चौवन प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो केवल खेती पर निर्भर है, जो केवल है खेती पर निर्भर है, ठीक है, केवल कृषि पर निर्भर है। कौन कितने परसेंट है? चौवन परसेंट। अगला देखिए, हरियाणा राज्य में पहले अनाज एटीएम है फरूख नगर गुरुग्राम में। कहाँ पर है? फरूख नगर है गुरुग्राम में। अनाज एटीएम स्थापित किया गया फर्रुख नगर है गुरुग्राम में। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हरियाणा के किस नृत्य को हरियाणवी गिद्दा कहते हैं? तो भाई झूमर को कहते हैं, सबको पता है हरियाणवी गिद्दा कहते हैं झूमर को, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला देखिए अपना निम्न में से कौन सा हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है? तो अपना हरियाणा हरिकेन नाम से भी अपनी बुक है मार्केट में, है ना, हरियाणा हरिकेन ले लीजिए अच्छे से। कपिल देव को कहते हैं, कपिल देव का पूरे डिटेल में अपनी बुक में लिखा हुआ है। हाँ जी, चलिए क्या आएगा कपिल देव, और क्या कहते हैं जी कपिल देव को? पाजी। और क्या कहते हैं? कप्तान। कप्तान भी कौन है? कपिल देव है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में निर्मल गुलिया का संबंध है, तो निर्मल गुलिया जिम्नास्टिक से है भाई, कसरत करती है जिम्नास्टिक, जिम्नास्टिक में। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। ऐसे प्रश्न आए ना अलग ही दिख जाता है आपको, दो दे दिया ब्रैकेट में, पक्का कन्फर्म अगर पढ़ा ना हुआ ना तो ऐसा अटांग पटांग मतलब एक आ, क्या बोलूँ मैं, ऐसा प्रश्न हो कि आपका पढ़ा हुआ ना हो तो उसमें ऑप्शन भी एक अलग हटके दिखता हो, वो ऑप्शन राइट रहता है। लगभग लगभग सत्तर परसेंट ये फार्मूला आप अपना के देखना सही रहेगा। देखिए हरियाणा में निम्न किस व्यक्ति को सामाजिक कार्य के लिए, सामाजिक कार्य के लिए आपका आएगा भाई ओम प्रकाश गांधी, ठीक है। ओम प्रकाश गांधी को सामाजिक क्षेत्र में पद्म श्री मिला है। मोतीलाल को मोती जैसा चमका देते हैं लोग वैज्ञानिक, विज्ञान और इंजीनियरिंग क्षेत्र में मोती, मोती विज्ञान, वैज्ञानिक मोती चमका देते हैं, ऐसे कर लेना विज्ञान क्षेत्र में। रघुवेंद्र तंवर, तो ये मिला है भाई अपना साहित्य क्षेत्र में, किस क्षेत्र में? साहित्य, ठीक है। नीरज चोपड़ा, सुमित अंतिल को मिला है किसमें? खेल में। देखिए गोगा नवमी का त्यौहार पूरे हरियाणा में मनाया जाता है, तो गोगा नवमी भादवे में आती है, भादवे की चंद्रमास को, ठीक है जी, बिल्कुल सही आंसर रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। राज्य पशु कौन सा है? काला हिरण। देखिए शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो ये गुरुग्राम में 79 को हुई थी। कहाँ है भाई ये? गुरुग्राम में है और इसकी स्थापना 79 को हुई थी जी। चलिए अगला देखिए भाई फटाफट है। हरियाणा किस किले को हरियाणा का मुख्य द्वार कहते हैं? तो हरियाणा का प्रवेश द्वार गेटवे ऑफ हरियाणा बहादुरगढ़, यही किला आपका राइट आंसर रहेगा, बहादुरगढ़ का किला। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हरियाणा में लगभग 300 मील दूर है, तो भाई ये मैंने आपको निकालना भी सिखाया था, कर्क रेखा से 300 मील हरियाणा दूर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। हरियाणा में सरस्वती शुगर मिल स्थापित है, तो भाई 1933 में पहली शुगर मिल स्थापित हुई थी, कहाँ पर है? यमुनानगर में, ठीक है। और पेपर मिल स्थापित हुई थी, पेपर मिल की बात करूँ मैं तो पेपर मिल उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, बार बार आने वाले प्रश्न है। 1913 में पंजाब उच्च न्यायालय का अपने मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। स्टार है इस पे भाई, ठीक है। यहाँ पर अपना क्या है आएगा उत्तर। देखो अंग्रेजों के समय में भी कोर्ट था, लेकिन उसे संवैधानिक रूप से 1915 एक्ट के तहत 1919 में बनाया गया था, लेकिन इससे पहले 1913 में भी कोर्ट था, ये मैंने डिटेल में देख लिया, लेकिन इनमें से कोई ऑप्शन नहीं लगा। उसमें भी शादीलाल ही दिखा रहे हैं। शादीलाल ने 1909 में वकालत करी थी, अपने वकालत करनी, वकालत करनी शुरू कर दी थी, है ना, यानी अपना ला करके वकालत करनी शुरू कर दी शादीलाल ने। और शादीलाल 13 में भी बने थे। 13 में कोर्ट केवल अंग्रेजों का था, उस समय संवैधानिक मान्यता नहीं थी, है ना। बाद में अंग्रेजों ने एक्ट के तहत उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ उन्नीस में 1915 अधिनियम के तहत परमानेंट स्थापित किया था, ठीक है। परमानेंट का मतलब वो नहीं कि भी अपने कहने का मतलब कि उसे संवैधानिक के हिसाब से उस समय एक्ट के अकॉर्डिंग स्थापित किया गया था 1919 में था पहले भी। इसका भी शादीलाल ही आएगा भाई, है ही नहीं ऑप्शन में, स्टार मिलेगा इसका, है ना। हरियाणा राज्य में पहले वित्त आयोग का गठन कब हुआ? तो पहला वित्त आयोग इकतीस मई उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ। पांचवा वित्त आयोग चल रहा है, रघुवेंद्र सिंह इसके पांचवें वित्त आयोग के अभी अपने अध्यक्ष हैं, ठीक है। पांचवा वित्त आयोग, छठा वित्त आयोग चल रहा है अभी, कौन सा चल रहा है? छठा, छठा वित्त आयोग चल रहा है, रघुवेंद्र सिंह, रघुवेंद्र सिंह अभी इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है। अभी पाँच साल के लिए ये वित्त आयोग गठित किया जाता है। चलिए, एम के गांधी को पलवल यानी महात्मा गांधी को पलवल से 10 अप्रैल, ठीक है, 9 अप्रैल लिखा हुआ है भिवानी बोर्ड में, लेकिन इसमें नहीं है ऑप्शन में, 1919 ही आएगा यहाँ पर। ये मिसप्रिंटिंग और ये क्या भाई, मिस, ये मिसप्रिंटिंग यहाँ हो रही है, 10 अप्रैल 1919। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला देखिए, हरियाणा के एक जिले महेंद्रगढ़ का प्राचीन नाम है, यानी कहने का मतलब अगर एनटीए पेपर बनाती तो 9 अप्रैल उत्तर देती, भिवानी बोर्ड ने 9 अप्रैल दिया है। इन्होंने प्रीवियस ईयर उठाए हैं सारे का टोटली, एसआईडी में होने वाला है, ठीक है। महेंद्रगढ़ का प्राचीन नाम क्या आ जाएगा? कानोड़, बिल्कुल जी कानोड़, डी आंसर रहेगा आपका, सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। शिवालिक पहाड़ी हरियाणा के किस जिले में नहीं पाई जाती? तो शिवालिक पहाड़ी हरियाणा के सिरसा जिले में नहीं पाई जाती। देखो ये प्रीवियस ईयर मैंने करवाया है ना, पहले ग्रुप डी में आया था, और ये, ये अभी अपने इसमें आ लिया, जो देखो उत्तर नहीं देना चाहते, ये तो नए वाले पेपर में आ लिया ना, पुराने वाले यार हरियाणा में होम रूल आंदोलन चलाया था नेकीराम शर्मा ने। किसने चलाया था? पंडित नेकीराम शर्मा ने। भारत में एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने चलाया था। अगला देखिए, निम्न में से किसे हरियाणा का ताज कहा जाता है? तो हरियाणा का ताज किसे कहते हैं भाई? अपने हरियाणा का ताज महल है ये, शेख चिल्ली के मकबरे को कहते हैं, ठीक है। शेख चिल्ली के मकबरे को थानेसर में, एक कुरुक्षेत्र में नहीं है, थानेसर में है। निम्न में से लोक नृत्य पुरुषों के द्वारा नहीं किया जाता, लूर महिलाओं के द्वारा होता है भाई, तो सीधा सी बात है लूर हो गया। चौपाई, डमरू, डाफ, ये सारे पुरुष करते हैं, लूर महिला करती है। पंडित लक्ष्मीचंद का जन्म कहाँ हुआ था? तो भी जांटी कला में हुआ, सारे पता है, फिल्म भी आई हुई आई हुई है इनकी।
हरियाणा के किस जिले में साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो हरियाणा के गुरुग्राम में साक्षरता दर सबसे अधिक है जी, बिल्कुल ये सिंपल सिंपल प्रश्न आ रहे थे, है ना। बी बी वाई भावांतर भरपाई योजना इकतीस दिसंबर 2017, ठीक है। आगे देखिए, प्रत्यक्ष लाभ लाभ अंतरण 2013 कभी रिपीट हो तो सीधा याद कर लेना, 2013 में डीबीटी योजना चलाई गई थी। रानी लक्ष्मीबाई ये महिलाओं को खेल में महाराणा प्रताप, पुरुषों को खेल में दो दो लाख राशि के साथ। रोहतक में सोरी मार्केट है, ये कपड़े की सबसे बड़ी मार्केट है। उन्नीस सौ अट्ठावन में राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता था, तो किसने जीता था भाई? अपना कौन था? लीला राम है सांगवान, चरखी दादरी के लीला राम है सांगवान ने। चलिए अगले पे आइए, भैंस की किस प्रजाति को ब्लैक गोल्ड ऑफ हरियाणा कहते हैं? मुर्रा आ गया, ठीक है। अभियांत्रिक क्षेत्र में 2022 में पद्म पद्म क्षेत्र मिला है विज्ञान में, तो विज्ञान में किसे मिला है भाई? विज्ञान मोती जैसा चमका देता है, मोतीलाल आ गया, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट, लीजिए। हरियाणा में दूसरी राजभाषा है कौन सी भाई? दूसरी राजभाषा अपनी हरियाणा की पंजाबी, पहली कौन सी है? हिंदी, ठीक है। और वो सबसे पहले तमिल बनाई गई थी भाई, वो भी आपको पता है। हरियाणा के किस व्यक्ति ने खेल क्षेत्र में 2022 में पद्मश्री जीता है? तो खेल क्षेत्र में सुमित अंतिल ने जीता है और नीरज चोपड़ा ने भी जीता है पद्मश्री, मतलब पुरस्कार प्राप्त किया है। जीता क्या? पद्मश्री पुरस्कार। साई राष्ट्रीय अकादमी रोहतक में है, स्थापना 2017 जी, स्थापना 2017। चलिए अगले पे आ जाइए। खिलाड़ी सीमा पूनिया अंतिल का गांव किस, कौन सा गांव है? सीमा पूनिया अंतिल का कौन सा है भाई? खेवड़ा है, ठीक है। खांडरा ये किसका है? नीरज चोपड़ा का। ये किसका है? नीरज चोपड़ा का है। और कालूवास किसका है? विजेंद्र सिंह का है। कालूवास किसका है जी? विजेंद्र सिंह, बॉक्सर विजेंद्र सिंह का कालूवास है। नीरज चोपड़ा का खांडरा है, ठीक है। उचाना किसी खिलाड़ी का नहीं है। चलिए अगले पे आइए। 2015 में रिलीज की गई फिल्म हरियाणा, हरियाणा के दो राष्ट्रीय पुरस्कार मिले हैं, किसे? पगड़ी को भी, ठीक है। आगे देखिए, छाज पहना जाता है माथे पे, आपको पहले छः दिन पहले कराया पेपर से, माथा आपका राइट आंसर रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे, हरियाणा में कौन सा नृत्य शिव पार्वती पे किया जाता है? गंगौर। ये गंगौर नहीं है, गणगौर है पूरा नाम। क्या है ये? गणगौर नृत्य, ठीक है, गणगौर। ये गणे तो इस तरह टाइप में गलत कराए कि गंगौर नृत्य होता क्या है, ये गणगौर नृत्य है, ठीक है। और गणगौर नृत्य कहाँ का फेमस है अपने भाई? याद रहे हिसार का फेमस है। हिसार के अलावा अपना भाई सिरसा में किया जाता है और भिवानी, ठीक है। इन तीन जिलों में ये प्रसिद्ध है, याद रहे। यह राजस्थान से लगने वाले हरियाणा के पूर्वी क्षेत्र, हरियाणा के पश्चिमी क्षेत्र का प्रसिद्ध है। चलिए निम्न कथनों पर विचार कीजिए। चोप हरियाणा का एक सोल का प्रकार है, साल इस प्रकार में फुलकारी के नाम से जाना जाता है। दोनों सही है, ए और बी दोनों सही है भाई, ठीक है, ए और बी दोनों सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। वो 1770 में नजीब उद दौला की मृत्यु के बाद में अपने सिंहासन पे कौन बैठा? देखो इसके दो बेटे हुए, एक का नाम था नजफ नजब खान, ठीक है। दूसरे का नाम था जाबिद खान, जाबिद खान, ठीक है। ये दोनों ही इसके बेटे थे। किसके बेटे थे ये? अपने नजीब उल दौला के, ठीक है। तो इसकी मृत्यु के बाद नजब खान ही कन्फर्म ये गद्दी पे बैठा था, ठीक है। नजब खान ही आएगा, जाबिद खान नहीं आएगा भाई, चेक कर लेना अच्छे से। ये दो बेटे थे इसके, इसकी मृत्यु के तुरंत बाद नजब खान बैठा था और कुछ एक समय बाद में ये बना था जाबिद खान, ठीक है। कन्फर्म है भाई, कन्फर्म है, ठीक है। इसका उत्तर आएगा सी, ठीक है। उत्तर क्या आएगा इसका? सी इसका राइट आंसर है। आगे चलिए अगले क्वेश्चन पे। हरियाणा की प्रसिद्ध बड़खल झील, बड़खल बिना किसी रुकावट उन्नीस सौ सैंतालीस में। अर्थ क्या होता है इसका? बिना किसी रुकावट। सही मिलान कीजिए, बिल्कुल आसान सा है। साइरेसिक सिरसा का नाम है, कानोड़ महेंद्रगढ़ का है, कपिस्थल कैथल का है, पांडु पांडुप्रस्थ किसका है भाई? पानीपत का है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। बाबा लदाना तीर्थ कहाँ है? तो भैया बाबा लदाना आपका हो जाएगा कैथल में, लदाना गांव में। किस गांव में है? लदाना गांव में है, लदाना गांव, ठीक है। एनएच की पूछे लदाना गांव किस एनएच के नज़दीक है? एनएच एक सौ बावन के नज़दीक है। एनएच एक सौ बावन के नज़दीक ये गांव पड़ता है, इस गांव में है। चलिए हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अध्याय दस के अनुसार निम्न में से पंचायती राज का नई भाग है कौन सा? ये तो ग्राम सचिव में भी आया था, स्वास्थ्य एवं कल्याण। ये बार बार सेम ऐसा का ऐसा ग्राम सचिव में आया था। अगर ग्राम सचिव के Previous year question पढ़ के जाते तो ये आपका सही होता, ठीक है। सारे रिपीटेड है। ये नया देखने को मिला पहली बार कि स्थायी लोक अदालत की स्थापना कब हुई। तो स्थायी लोक अदालत की स्थापना कब हुई ये संशय में चल रहा था, सभी ने अभी तक इसका कोई कंफर्म नहीं बताया, लेकिन मैं आपको आज सबूत दिखाता हूं कि सात अगस्त उन्नीस सौ अठानवे आएगा। देखिए जी, देखिए चलते हैं, इसका प्रूफ देखते हैं। देखो भाई प्रूफ मैं आपको दिखाता हूं इसका, एक मिनट भाई, अपना मैटर कहाँ ये रहा। देखिए ये देखो भाई, यहाँ दिख रहा है H C L S S C high court dot government dot in, ठीक है। इसमें ये दे रखे हैं, बंदों की फोटो आ रही है, बिल्कुल ऑफिशियल साइट का स्क्रीनशॉट है। अब देखिए इसमें अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो, दिखाई दे रहा हो तो देखो क्या कह रहा है ये, लोक अदालत वाज ये क्या है स्थापित हुआ उन्हें सात आठ अट्ठानवे, ठीक है। परमानेंट, ये देखो ये परमानेंट रहा। परमानेंट शब्द कहाँ है जी? परमानेंट, परमानेंट लोक अदालत वाज जो लिस्टेड होता है क्या होता है, सात अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे, ठीक है। ये बिल्कुल ऑफिशियल पेज की ऑफिशियल साइट का स्क्रीनशॉट है, ठीक है, देख पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए इसका आप ध्यान में रखना, अगर भविष्य में आ जाए सात अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे करके आएंगे, सात आठ अट्ठानवे हो गया ना भाई। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। हरियाणा में किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? ये रिपीटेड है, बार बार पेपर में आता रहता है। अम्बाड़ा में। ब्लू बर्ड झील कहाँ पे है? हिसार में। जलवायु किस प्रकार की है? महाद्वीपीय जलवायु है। चलिए अगला देखिए, हरियाणा में अपने क्या है, महावीर चक्र विजेताओं को कितने पुरस्कार दिया जाता है? तो दिया जाता है एक करोड़ रुपए। कितने? एक करोड़ रुपए दिया जाता है भाई महावीर चक्र में। हरियाणा में क्या सीधा ही पूछा रहा है, ये तो इंडिया करंट का आ गया। हरियाणा का राज्य पक्षी कौन सा है? तो भाई राज्य पक्षी कौन सा है? काला तितर हो जाएगा। हरियाणा किस शहर को हरियाणा का दिल कहते हैं? जींद को। रिपीटेड है सारे प्रश्न। कलेसर वन्य जीव अभ्यारण्य कितने राज्यों में सीमा लगाता है? ये अलग आ गए भैया आपके, वो कंप्लीट हो गए जो भी पेपर हुए थे, ये अलग आ गया है ना। देख पा रहे हैं, क्या देख पा रहे हैं भाई? सभी का गलत है, गलत हुआ है सर, सभी का क्या यूट्यूबरों का भी गलत है, मेरा भी, मेरा भी यही पेपर था, मेरा भी ये गलत था भाई, ठीक है, ये किसी का नहीं था। और इसमें आंसर की बताई उनका भी गलत है, मैंने भी आंसर की मैं शायद बोल के शायद बोला था कि शायद छियासठ होगा, ठीक है, है ना, तो उसका अठानवे है सात अगस्त को, ठीक है। ऐसी चीज़ें आती रहती है। आप सोच रहे होंगे ना कि जो पढ़ा रहे हैं Haryana GK उनके तो पच्चीस में पच्चीस हो गए ना जी, तेईस नंबर आए हैं, जोड़ तोड़ के दो कट गए मेरे, एक ये कट गया, एक वो आर्थिक सर्वेक्षण का गया, ठीक है, है ना, एक संशय में और वो सक वो भी जा सकता है। लास्ट शिफ्ट में जिसका पेपर था पच्चीस के पच्चीस करने लायक प्रश्न थे, क्योंकि करंट में सिस्टम हो जाता है, एक आधा नया भी देखने को मिल जाता है। सीधी सी बात है। कब तक क्लास चलेगी? चलेगी डोर डोर क्या होता है। चलिए अगला देखिए, कलेसर वन्य जीव अभ्यारण्य तीन से सीमा बनाता है, ठीक है। कौन कौन सा भाई? आपका हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और यूपी, ठीक है, यूपी तीनों से लगाता है। चलिए अगला क्वेश्चन पे देखिए, चोरमार गुरुद्वारा कहाँ पर है? चोरमार गुरुद्वारा ये सिरसा में, यहाँ पर भाई चोरी वगैरह करने के लिए लोग आए थे, चोर आए थे, लेकिन चोरी नहीं कर पाए, सिरसा में है ये। अगला देखिए, टोहाना का प्रसिद्ध नाम तासन्या था, इसका वर्णन मिलता है। तो टोहाना का प्राचीन नाम तासन्या था, इसका वर्णन मिलता है किसमें भाई? पाणिनि की पुस्तक अष्टाध्यायी में। किसमें? पाणिनि की पुस्तक अष्टाध्यायी में मिलता है। चलिए, शोभा सागर झील कहाँ है? शोभा सागर झील आपकी नारनौल में, बार बार पेपर में आती रहती है, ठीक है। कर्ण झील को चक्रवर्ती बोलते हैं। सीता माई मंदिर कहाँ है? करनाल में सीता माई मंदिर। शीतला माई कहाँ है? गुरुग्राम में है। हरियाणा में मारुति सुजुकी इकाई कितनी है? तो पहले तीन थी वही, अभी पहले दो थी मारुति सुजुकी इकाई, अभी तीसरी खुल गई है, ठीक है। सोनीपत में तीन मारुति सुजुकी इकाई हो गई है, अभी तीन हो गई है भाई। किस जिले में सुभाष चंद्र पार्क है? क्लर्क एग्जाम में आया था सुभाष चंद्र पार्क, ठीक है। तो सुभाष चंद्र पार्क हो जाएगा आपका अंबाला में, ठीक है। प्रतापगढ़ फार्म कहाँ है? झज्जर में है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाला मुरलीधर का जन्म हुआ था पलवल में और लाला मुरलीधर की कर्म भूमि थी, कर्म भूमि की बात करूं अंबाला थी, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। राय बहादुर की उपाधि भी दी गई लाला मुरलीधर को। मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी, ये बहुत पहले 2016 का प्रश्न में आया था, 2010 में मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी शुरू की गई थी, ठीक है। Mobile number portability, mobile number portability BNP होता है कि ये जो भी है, ठीक है। तो ये 2010 में है भाई, याद रखना, Previous ईयर की क्वेश्चन है। चलिए अगले पे आइए। सुरकाप पर्यटन स्थल है 1980 में स्थापित हुआ, कब हुआ? HSSC खुद बता रही है 80 में, कहाँ पर है? सिरसा में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। पर्यटन स्थल तो आपको याद ही है। डाकर मिट्टी पाई जाती है किस क्षेत्र में? डाकर मिट्टी भाई जगाधरी में, कहाँ पर? जगाधरी में। और थानेसर में डाबर, थानेसर में कौन सी? डाबर भाई। चलिए अगले, और पंचकुला में पथरीली मिट्टी। अगला देखिए, हरियाणा ने सिखों के खिलाफ, स्टेट में आया हुआ प्रश्न है, स्टेट Previous year क्वेश्चन है स्टेट का, ठीक है। तो भाई सिखों के खिलाफ, सिखों और अंग्रेजों के बीच लड़ाई हुई थी अठारह सौ उनचास में। कब हुई थी? और जो क्रांति चल रही थी ना भाई, क्रांति क्या विद्रोह चल रहे थे, विद्रोह, विद्रोह के दौरान अठारह सौ उनचालीस में सिखों ने विद्रोह कर दिया था और अंग्रेजों और सिखों की भयंकर लड़ाई हुई हरियाणा में। मारकंडा में टांगरी नदी का मिलन स्थल है, तो मारकंडा में टांगरी मिलती है कहाँ पर है? टांगरी मिलती है जी मारकंडा में मुलाना में, कहाँ? मुलाना के समीप मिलती है जी। चलिए, मारकंडा नब्बे किलोमीटर, टांगरी सत्तर किलोमीटर। चोटांग नदी का ऋग्वेद कालीन नाम क्या है? चोटांग नदी का ऋग्वेद कालीन नाम है दृष्टवती नदी है। क्या है जी? दृष्टवती नदी है चोटांग का। चोटांग का पुराना नाम दृष्टवती नदी, ठीक है, ये लिखने में गलती है, दृष्टवती नदी है। चलिए आगे चलिए, इसके बाद में हरियाणा के कालेसर महादेव मठ है कहाँ है? हरियाणा में कालेसर महादेव का मठ कहाँ है? तो कालेसर भगवान है, शिव से संबंधित है कालेसर, कालेसर भगवान शिव को बोलते हैं। और कालेसर वन्य जीव अभ्यारण्य में ही है ये, यमुनानगर में, ठीक है, यमुनानगर में सबसे पुराना मंदिर बताया जाता है। सूर्य स्तंभ पर बनी मूर्ति कहाँ पर मिली है? अमीन गांव में। कहाँ पर है? अमीन गांव में, कुरुक्षेत्र के अमीन गांव में, ठीक है। चलिए अगले पे आ जाइए। कौन सा नृत्य बसंत ऋतु के आगमन पे आग, आगमन पर अंगार और वीर रस प्रदान करता है? तो भाई ये क्या है? वसंत ऋतु पर, ठीक है। तो भाई डफ है, तांडव, धमाल नहीं आएगा, सीधा क्या आएगा? लूर। मैंने कहा था ना वसंत ऋतु, ये वर्षा ऋतु पे भी होता है लूर नृत्य, वसंत ऋतु आपका इसमें भी सही है। चलिए जब मौसम बदलता है। कोहिनूर समाचार पत्र किसका है? तो भाई बाल मुकुंद दास गुप्त का है। भारत प्रताप भी है इनका, कौन सा है? भारत प्रताप। और कौन सा है जी भारत प्रताप के अलावा? और शिव शंभू के चिट्ठे, इनकी क्या है मतलब है रचना भी है शिव शंभू के चिट्ठे। चलिए अगले पे आ जाइए।
हरियाणा लोकमंच का पितामह अली बख्श को कहा जाता है। अली बख्श कहाँ से है? रेवाड़ी से हैं जी, ठीक है। हरियाणा की लता मंगेशकर, मोनिका सोनी भी यहीं से है, रेवाड़ी से। देश का पहला पतंजलि कंपनी पौष्टिक आहार खोला गया जीरकपुर में। कहाँ भी? जीरकपुर में खोला गया। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। चलिए अगला देखिए, औद्योगिक क्षेत्र में उद्योग विहार नगर है, उद्योग विहार, तो उद्योग विहार गुरुग्राम को कहते हैं। किसे कहते हैं? गुरुग्राम को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, शंकर जादूगर का संबंध है कहाँ से? एलनाबाद। एलनाबाद का प्राचीन नाम क्या है? खड़ियल या खड़ियाल बोल सकते हो, खड़ियाल, ठीक है। सिरसा डिस्ट्रिक्ट की विधानसभा सीट हरियाणा की। चलिए, हरियाणा में अधिकांश भाग है, तो अधिकांश भाग हरियाणा में मैदानी भाग है। कैसा है जी? मैदानी भाग है। दलदला क्षेत्र सिरसा के दक्षिण में है। देखिए, जन्मेजय का संबंध किस नगर से है? तो जन्मेजय का सफीदों से है। कहाँ से है? सफीदों। सफीदों का प्राचीन नाम क्या था? सर्प दमन था जी। क्या नाम था? सर्प दमन था जी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट, लीजिए अगला क्वेश्चन देखिए, हरियाणा के किस भौगोलिक भाग को शिवालिक पर्वत स्थित है? किस भाग में शिवालिक है? तो शिवालिक तो भाई हरियाणा के उत्तर में है, है ना, और यह उत-, अपने उत्तर पूर्व में है। उत्तर पूर्व कोई ऑप्शन है? उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व, उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ चौरासी चल रहे हैं अभी भी, ग्यारह साढ़े ग्यारह बज गए हैं। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। सूर्यग्रहण का मेला आयोजित होता है, सूर्यग्रहण का मेला आयोजित होता है भाई कहाँ पर है? सूर्यग्रहण का मेला कुरुक्षेत्र में। जितने भी लाइव चल रहे हैं, मेरे दिमाग में एक बात चल रही है अभी, ठीक है। क्या बात चल रही है? अभी आधी रात को पढ़ रहे हैं, कोई पेपर की डेट वगैरह नहीं है, कितनी मेहनत कर रहे हैं हम, ठीक है। इस मेहनत के बाद भी अगर हम रह जाएं तो आप किसको दोष देंगे? किसको देंगे? किस्मत को, सरकार को, है ना। सही बात कर लें मिनट, किस्मत को देंगे, सरकार को देंगे, किसी न किसी को तो देंगे ना, ठीक है। लेकिन क्या है कि नौकरी सबको नहीं मिलती भाई, है ना। मुझे भी नहीं मिली। कोई ना कोई आप अपना काम कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। सही बता रहा हूँ, ढंग से पढ़ लो, जितनी मेहनत करो उतनी करो, मिल जाए तो दी बेस्ट है, नहीं और बहुत सारे काम है। एक जिंदगी में सरकारी नौकरी का उद्देश्य रखोगे ना, बर्बाद हो जाओगे एक दिन। एक ही उद्देश्य रखोगे, सरकारी नौकरी ना मिली तो मैं मर गया, कुछ मेरे से होना भी नहीं है, आपसे कुछ हो भी नहीं पाएगा, ठीक है। हकीकत है ये चीज़ें। इस चीज़ को, ये जो मैंने एक मिनट आपको, अ, टेबल पे यहाँ पे पैर रख के बोल रहा हूँ ना, थोड़ा सा भी पैर का भी टाइम हो गया, रेस्ट कर रहा हूँ तो करके बोल रहा हूँ। हकीकत है ये चीज़ें सही है, बोल रहा हूँ, सही बोल रहा हूँ भाई मेरे हिसाब से, ठीक है। तो आप कोई बड़ी ना मानो नौकरी को कि मैं नौकरी मिल गई तो मैं अमीर बन जाऊँगा। अगर आपको सरकारी नौकरी मिली ना, आप की शादी नहीं रही वो हो जाएगी, आप बढ़िया ढंग का घर बना लोगे, एक गाड़ी हो जाएगी, तेल पानी और उसकी किस्त भर लोगे, और कुछ नहीं होना। और लोन लेके कोई प्लाट वगैरह ले लोगे, ठीक है, इतने तो बहुत है जी, इतना कुछ हो जाए बहुत है, ठीक है, बहुत लंबी लाइफ है, समझ रहे हो, ठीक है। हाँ ये है कि एक बेस बन जाता है, उसके बावजूद अगर आप नौकरी लगने के बाद कोई साइड बिजनेस करते हो, पैसे आ जाएंगे आपके पास, कर सकते हो, बहुत बढ़िया चीज़ है ये, ठीक है। लेकिन भाई दवे ना लगे तो, तो निराश नहीं होना है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना जी बिल्कुल। चलिए आगे चलें, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, चलते हैं अगले पे। सूर्यग्रहण हो गया भाई, सूर्यग्रहण, ठीक है, कहाँ लगेगा सूर्यग्रहण का? सूरजकुंड नहीं है सूर्यग्रहण कुरुक्षेत्र में, सोमवती अमावस्या का भी कुरुक्षेत्र में लगता है। पहला हरियाणा विधानसभा चुनाव क्षेत्र किस वर्ष हुआ था? तो पहला विधानसभा चुनाव उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था और जो मध्यवर्ती चुनाव वो अड़सठ में हुआ था। चलिए अगले पे आ जाइए, अगला देखिए, महाभारत कालीन भीमेश्वरी मंदिर हरियाणा के किस स्थान पे है? भीमेश्वरी देवी मंदिर है वो किस स्थान पे है? भीमेश्वरी देवी मंदिर आपका भाई बेरी झज्जर में है, ठीक है, बेरी झज्जर में है। जल्द ही देखो ये पीडीएफ आपको कोशिश करूंगा देने की, लेकिन मेरा एक प्लान और चल रहा है भाई। क्या चल रहा है कि मेरा प्लान है कि मैं पंद्रह सौ एमसीक्यू Previous year के बहुत पेपर रह गए अभी तक, मैं आपको एक मैराथन और दूं और एक और दूं, टोटल पंद्रह सौ एमसीक्यू करवा दूं, और इन पंद्रह सौ एमसीक्यू की डिटेल लिख रहा हूं मैं एक एक पर्सन की, चार चार पांच पांच लाइनें, और उसकी Previous year की एक सस्ती सी सौ सवा सौ रुपये में एक जुगाड़ बना के एक छोटी सी किताब कर दे, है ना, सही बोल रहा हूँ, ठीक है, आपके काम आएगी। पंद्रह दिन या ज़्यादा ज़्यादा अठारह दिन लग सकते हैं, मार्केट में उतार देंगे, ठीक है। Previous year की सवा सौ एक रुपये बस ज़्यादा से ज़्यादा, और पंद्रह सौ एम सी क्यू पूरे, ठीक है, सारे Previous year के, और चार चार पाँच पाँच लाइन है उसकी, ठीक रहेगा ना, एक बार रिव्यू देना मेरे को, ठीक है। चलिए इसका देखिए, सबसे कम वर्षा होती है किसमें भाई? सबसे कम दक्षिण और अपने पश्चिम में, दक्षिण और पश्चिम में राइट आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। लीजिए, देवी रूपक योजना, रूपक रूपक रूप एक जैसा होना चाहिए, दो और दो का रूप एक जैसा है, ओहो सबका रूप एक जैसा है, ये एक ही कटा। अच्छा तो क्या आएगा? अपने ताऊ देवीलाल की पुण्यतिथि, याद रखें देवी रूपक योजना, क्या आएगा? पच्चीस सितंबर दो हज़ार दो। और देवी रक्षक आ जाए तो भाई, देवी रक्षक आ जाए तो ये भी आता रहता है। गांधी जयंती दो अक्टूबर दो हजार, देवी रक्षक तीन में, ठीक है, इन दोनों को ध्यान में रख लेना भाई। चलिए अगले पे आ जाइए। शेष सैया पर लोटे विष्णु की मूर्ति सोनीपत में कहाँ से मिली है? फाजिलपुर से। कहाँ से मिली है? फाजिलपुर सोनीपत से। अगला देखिए, खिलाड़ी राम मेहर सिंह का संबंध है, राम मेहर सिंह खिलाड़ी कबड्डी से है भाई, किस खिलाड़ी से, किस, किस खेल से है? कबड्डी से है।
अच्छा, हरियाणा में महेंद्रगढ़ जिला कब बना था? तो भाई देखो महेंद्रगढ़ जिला तो उन्नीस सौ छियासठ में बना था, एक नवंबर जब हरियाणा बना, लेकिन उससे पहले इसे उन्नीस सौ अड़तालीस में पेप्सू का पार्ट बनाया गया था, ठीक है, तो अड़तालीस उत्तर हो जाएगा इसका। चलिए अगर इस डाल का प्रश्न आए तो हरियाणा का प्लूटो कहा जाता है आदिम जाति का प्लूटो, ठीक है, जाटों के आदिम जाति का प्लूटो किसे कहते हैं? सूरजमल को कहते हैं। किसे कहते हैं? सूरजमल को। सूरजमल ने सबसे पहले रोहतक और झज्जर ये एरिया जीता था भाई। चलिए अगले पे देखिए, मतलब इस एरिया पे राज किया था। निम्न में से कौन सा नृत्य प्रश्नोत्तर में होता है? तो मैंने कहा था ना लूर नृत्य में महिलाएं आपस में विवाह के जो अपने होते हैं, विवाह के बारे में जो विवाह से संबंधित है उनको आपस में ताने बाने मारकर एक दूसरे से प्रश्न पूछती है। लूर नृत्य में होता है ये, ठीक है, लूर नृत्य में ताने बाने मारकर प्रश्न पूछना। मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए, ठीक है, एक अंग्रेज बोला भाई कि आपको क्या चाहिए, बोला मुझे तो संपूर्ण भारत की भूमि चाहिए। कौन थे ऐसे ऐसे व्यक्ति? नेकीराम शर्मा। नेकीराम शर्मा बोले तू क्या देगा, पूरे भारत की भूमि चाहिए मेरे को, बोल दे देगा क्या? चलिए अगले क्वेश्चन पे देखिए, पूर्व सेना अध्यक्ष जनरल दलवीर सिंह, बहुत पुराने पर्सन है ये, अभी रिपीट होंगे ना, देखना आप। दलवीर सिंह झज्जर से हैं जी, कहाँ से है? झज्जर से। याद नहीं आ रहे, पुराने समय में यही पेपर हो रहे थे। चलिए, कौन सा मंदिर उत्तर भारत का खजुराहो कहलाता है? भीमा देवी मंदिर। कौन सा कहलाता है? भीमा देवी मंदिर उत्तर भारत का खजुराहो कहलाता है। और आपका मनसा देवी, आ, मनसा देवी मंदिर है ना पंचकुला में, कौन सा? मनसा, मनसा देवी, मनसा देवी को कहते हैं भाई इसे उत्तर भारत का खजुराहो। क्या बोलेंगे? उत्तर भारत का खजुराहो। कौन सा? मनसा देवी ना यार, उत्तर भारत का खजुराहो तो भीमा देवी हो गया। इसको बोलते हैं नंदनवन। क्या बोलते हैं? नंदनवन, है ना, नंदनवन। तो नंदनवन कौन सा है? मनसा देवी। मनसा में देखो नंदन, न न न, तीन बार न की साउंड है ना, न द ऊपर बिंदी न, नंदनवन, और वन में भी न, तो न मनसा में आ रहा है, ठीक है, है ना, भीमा में न नहीं आ रहा, न से न जोड़ लेना, बाकी भीमा को उत्तर भारत का खजुराहो कराना। खजुराहो मंदिर मध्य प्रदेश में है, है ना। चोल चालुक्य, चोल किसने बनाया था भाई? चालुक्य क्या? निम्न में से हरियाणा का कौन सा जिला एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी में नहीं निर्मित हुआ? तो नवासी में आपका भाई फरीदाबाद निर्मित नहीं हुआ, यमुनानगर, रेवाड़ी, कैथल और पानीपत, पानीपत यमुना के पानी में रेवड़ी, कितने हो गए? चार हो गए ना, बस बहुत है, चारों हो गए। चलिए अगले पे आ जाइए। जगाधरी के समीप बिलासपुर नामक स्थान, बिलासपुर नामक संस्था स्थान पर, स्थान पर आएगा। कार्तिक पूर्णिमा के दिन कौन सा मेला लगता है? तो भाई जगाधरी के समीप बिलासपुर में कार्तिक, कार्तिक पूर्णिमा है, कार्तिक पूर्णिमा पे लगता है कौन सा? कपाल मोचन का मेला। कार्तिक पूर्णिमा ध्यान में रख लेना, बिलासपुर आपको पता है, यमुनानगर में कपाल मोचन है, पता है कार्तिक पूर्णिमा को। मेहंदी रचे हाथ किसकी है? रमेश चंद्र जैन की। किसकी है? रमेश चंद्र जैन की। कृष्ण बादल अमानत एक शहीद की। मधुकांत गांव की ओर लोटो, ठीक है, है ना, गांव की, गांव की ओर आएगा, ओनली गांव। मोहन चोपड़ा एक सवेरे सवेरे है ना, आ, नीम के छाए में, पेड़ के छाए में नीम के। अच्छा, टूटा हुआ आदमी, टूटा हुआ आदमी, बाएं फैला, ये बाहें फैलाए, ये नए लोग और बाहें फैलाए, ये सारी रचना किसकी है? अपने मोहन चोपड़ा की। चलिए, भौगोलिक दृष्टि से हरियाणा को तीन इकाइयों में बांटा गया था पुराने समय में। अभी तो आप भौगोलिक दृष्टि से हरियाणा को पांच भागों में, पहले कितने में? तीन में था। तो तीन, तीन में कुरुक्षेत्र, भटियाणा, हरियाणा, महेंद्र, ये फतेहगढ़ नहीं था, ठीक है भाई। चलिए अगले पे आ जाइए। ये प्राचीन समय बांटा गया था, आज तो पांच क्षेत्र में ही है। देखो, शक्तिपीठ में एक देवी कूप है। शक्तिपीठ हरियाणा के किस जिले में है? देवी कूप, जिसे भद्रकाली भी बोलते हैं, ठीक है। कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में। कहाँ है? कुरुक्षेत्र। बावनवा यानी दाएं पैर का टखना गिरा था, दाएं दाएं पैर का टखना, दाएं पैर का चरण बोल दो चाहे दाएं पैर का टखना बोल दो, ये गिरा था यहाँ पे, ठीक है। बावन टुकड़े हुए थे इनके। चलिए, डफ नृत्य को कब हरियाणवी गणतंत्र दिवस पे डफ नृत्य भाई 69 में हुआ था, सब ध्यान है आपको, है ना। आगे चलिए, देखो कांच की बालू गुड़गांव प्रसिद्ध है, कांच की बालू के लिए चिकनी मिट्टी बोलोगे तो भी गुड़गांव आएगा, ठीक है। देखिए ककरोई विद्युत परियोजना भाखड़ा या किस पे रहेगी? ककरोई, ककरोई रहेगी पश्चिमी यमुना नहर सोनीपत में। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। हरियाणा सरकार ने पशुधन बीमा योजना की शुरुआत कब की थी, कहाँ से की थी? झज्जर से करी थी 2016 में। 2016 में कितनी अगस्त को, कितनी अगस्त को करी थी भाई बताओ? 29 अगस्त तक के 2016 में ये परियोजना शुरू करी थी पशुधन बीमा योजना। कौन था? धनखड़ था उस समय, बादली से, है ना, कृषि मंत्री। Great old man of Haryana के नाम से किन्हें जाना जाता है? Great old man Muralidhar, great old man of Punjab भी बोल सकते हो आप, ठीक है, मुरलीधर ही आएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला देखिए, हरियाणा केसरी किसे कहते हैं? नेकीराम को कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हरियाणा केसरी समाचार पत्र किसका था? बनारसी दास गुप्ता का था। क्या बात भाई, और है के अटक गए, आगे आगे आगे। चलिए, अल्ताफ हुसैन अली को कब है शख्स ए उलेमा की उपाधि दी गई? 1904 में दी गई। कब दी गई थी? 1904 में। चलिए, संगीत मार्तंड किसे कहते हैं? संगीत मार्तंड, मार्तंड सूर्य का पर्यायवाची है, सूर्य का पर्यायवाची है संगीत मार्तंड। तो आपका क्या आएगा? डॉक्टर उद, ये अपने उदय भानु हंस, हरियाणा का राजकीय कवि, ठीक है, भेड़ियों के ढंग, ठीक है, देशा में देश हरियाणा, संत सिपाही, गुरु नानक के जो गुरु, गुरु नानक है कि शायद गुरु नानक होना चाहिए, उन पे संत सिपाही लिखी हुई है। क्या लिखी हुई है? संत सिपाही। वो भी किन की है? उदय भानु हंस की, ठीक है। हरियाणा से संविधान सभा का कौन थे? हरियाणा से संविधान सभा के ठाकुर दास भार्गव और रणवीर सिंह, ठीक है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पिताजी, दो ही थे हरियाणा से, हरियाणा क्षेत्र से, जो कि संविधान सभा के मेंबर थे। चलिए, हरियाणा राज्य का पहला सूफी संत कौन है? तो भाई शेख तुर्क, शेख मोहम्मद तुर्क पहला सूफी संत रहेगा, ठीक है। आगे चलिए, अगले पे आ जाइए। यदुनाथ सरकार ने विद्वान, यदुनाथ सरकार विद्वान, विद्वान का नाम है कि, ठीक है, इसने हरियाणा को क्या कहकर पुकारा है? यदुनाथ सरकार ने इसने क्या कहा है? हरियाणा को हरियाल कहा है। क्या कहा है? हरियाल, यानी सरकार का जिक्र है, सरकार हरा भरा हरियाली बनानी चाहती है, हरियाल आएगा, ठीक है भाई, हरियाल। चलिए आगे आ जाइए अगले पे। दिल्ली में राष्ट्रीय संग्रहालय के लिए शिलालेख की युक्तियां हरियाणा शब्द की पुष्टि हुई है। तो ये एक दिल्ली शिलालेख है तेरह सौ अट्ठाईस ईस्वी का, तेरह सौ अट्ठाईस ईस्वी का, ठीक है। चलिए अगले पे आ जाइए। अगला प्रश्न देखिए फटाफट। राखी गढ़ी जो विश्व के स्थान है उनमें चुना गया, दसवां स्थान रहेगा भारत का, तो ये दो हज़ार बारह में चुना गया था। कब है? दो हज़ार बारह में। राखी गढ़ी के बारे में पता लगा तिरसठ में। राखी गढ़ी की खुदाई हुई पहली बार उनहत्तर में, ठीक है, उनहत्तर में। कर लोगे ना। मिथाथल की खुदाई कब हुई? मिथाथल, मिथाथल की खुदाई उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। कब हुई थी? अड़सठ में, ठीक है। सूरज बानवा, सूरज बान यहाँ। चलिए, हड़प्पा कालीन स्थलों में मिथाथल की खुदाई कब हुई? आई गया प्रश्न उन्नीस सौ अड़सठ में। कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में। अगला देखिए प्रश्न है, हिसार में गुजरी महल में कितने शिलालेख मिले हैं? एक शिलालेख पे कितने, एक स्तंभ पर कितने अभिलेख मिले हैं? एक मतलब स्तंभ पर तो आप आठ अभिलेख करोगे। ये आठ भगवत गीताओं दिशाओं के बारे में जानकारी देते हैं, भागवत दिशाओं के बारे में, आठ भागवत दिशाओं के बारे में। चलिए, पेवा में घोड़ों का व्यापारिक केंद्र था किसके समय? राजा महिर भोज, ठीक है, महिर भोज ये पर गुजर प्रतिहार का था। हर्षवर्धन के अगर बात करें, पुलकेशिन को राया था तेरह सौ चौंतीस पैंतीस में राया था, नर्मदा नदी के किनारे ये युद्ध लड़ा गया। पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का था। किस वंश का? चालुक्य वंश का था। चलिए, हरियाणा में सिक्के डालने के सांचे कहाँ मिले हैं? खोखरा कोट रोहतक, बोहर माजरा रोहतक, औरंगाबाद पलवल, औरंगाबाद है नौरंगाबाद नहीं है पलवल, ये सभी राइट है। क्या है? सभी राइट है। चलिए आगे चलिए, अगले पे आ जाइए। हरियाणा में हर्षकालीन ताम्र मुद्राएं कहाँ से मिली है? हर्षकालीन ताम्र मुद्राएं हर्षकालीन, हर्षकालीन सोनीपत में, कहाँ से? सोनीपत से मिली है हर्षकालीन ताम्र मुद्राएं। समुद्रगुप्तकालीन सिक्के कहाँ मिले हैं? समुद्रगुप्तकालीन सिक्के, समुद्रगुप्तकालीन सिक्के आ जाए भाई तो आप क्या करोगे? मिथाथल करके आएंगे। मिथाथल को पूर्वी डोमेन कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्वी डोमेन भी कहते हैं, हड़प्पा का पूर्वी डोमेन। चलिए अगले पे आ जाइए फटाफट। थानेसर को किस नाम से जाना जाता है? थानेसर को मुगलों का द्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं? मुगलों का द्वीप। और मुगलों का अगर पूछा जाए व्यापारिक केंद्र कौन सा था? व्यापारिक।
व्यापारिक केंद्र, मुगलों का व्यापारिक मुख्य केंद्र था, मुख्य व्यापारिक केंद्र लगा लो चाहे आप कैसे कर लो, ठीक है, भिवानी था। कौन सा एरिया था भाई? भिवानी था, ठीक है जी, हो जाएगा ये, ये भिवानी कर लेना। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। अगला क्वेश्चन, बलबन ने हरियाणा पर प्रथम बार आक्रमण कब किया था? तो बलबन ने हरियाणा पर प्रथम बार आक्रमण कब किया था? तो उन 1248 में किया। इसको आप सावधानी से करना। ये जो वन कटवाए थे ना जी, वन कटवाए थे, वन तो भाई मेरे 1265 में कटवाए थे। हरियाणा में लगभग वन कटवाए 1265 में। बलबन के समय अपने मेव जाति के लोग आक्रमण करते थे, है ना, और हुण जाति के हर्षवर्धन के समय करते थे। तो याद रखना 1248 आएगा। क्या आएगा? 1248, ए नहीं आएगा यार, ठीक है। सोनू लाडू और क्या है मेसी, और कौन कौन लाइव चल रहे हैं भाई? कोमन, सचिन, बिंदु चौधरी, नसीर हुसैन। अच्छा, वो नसीर हुसैन अच्छा पढ़ने वाला है भाई, आज जवाब भी बढ़िया दिया है। तनीस मलिक, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। चलिए अगले पे चले, अगला क्वेश्चन आ जाइए फटाफट। और जो भी ऑनलाइन तैयारी करना चाहे ना भाई, तो अपनी Divine Study ऐप लगाकर ऐप डाउनलोड करके कर सकता है। कौन सी? Divine Study, ठीक है। Divine Study कोई ज़्यादा महंगे कोर्स नहीं है, ऑफलाइन वाले लेक्चर ही दे रहे हैं यहाँ पर। सात सौ रुपये में कंप्लीट है। हिंदी का चाहिए तो दो सौ का है, इंग्लिश का भी दो सौ का है। Haryana GK मेरी थ्योरी पढ़नी है तो भी दो सौ का है, और रीजनिंग प्लस मैथ पढ़ना है तो भी दो सौ का है। कोई भी लेना चाहे इच्छुक हो। पंद्रह सौ पच्चीस में बाबर को पहली बार रोकने का प्रयास किसने किया था? तो बाबर को रोकने का प्रयास किया था मोहन सिंह मंडार ने। कैथल रियासत का था मोहन सिंह मंडार, और मोहन सिंह मंडार को पकड़ लिया गया। पकड़ने के बाद मोहन सिंह मंडार की चमड़ी निचोड़ी गई, मतलब नोची गई, चमड़ी नोची गई। अब बताओ आपको पकड़ के और ये कहे कि इस्लाम धर्म कबूल कर, आप कहोगे ना नहीं करता, तो आपकी चमड़ी ऐसे पकड़ के ऐसे खींचे कोई बार बार पलास से खींचे, आप हाँ नहीं भर लोगे झटके के साथ। इस बंदे ने हाँ नहीं भरी और इसकी चमड़ी नोच नोच कर मार दिया इस बाबर ने इसको। किसको? मोहन सिंह मंडार। ये हमारे क्रांतिकारी थे। और आज के समय तो अगर कोई मास्टर यूट्यूब पे बोल जाए ना कि भाई आपा वहाँ इकट्ठे हो रहे हैं आ जाओ, ठीक है, पहली बात तो आएंगे नहीं, आ गए तो अगर पकड़ लेंगे उस मास्टर को ना, तो घर पे बैठे बैठे कहेंगे ठीक हुआ वो पकड़ लेगी, बढ़िया हुआ, ठीक है। ये होती है कहानियाँ सारी की सारी, ठीक है। तभी कोई टीचर है वो डरता है इस चीज़ों से, है ना। एक बोला मेरे को कि काश हरियाणा में खान सर जैसा होता, है ना। क्या बोला, कमेंट आया, बोले वो चार गुना वाले को लेकर, काश हरियाणा में कोई खान सर जैसा होता। मैंने उसको एक लाइन में जवाब दिया कि काश हरियाणा में खान सर के स्टूडेंट जैसे स्टूडेंट होते।
समझ रहे हो? खान सर के जैसे स्टूडेंट जैसे स्टूडेंट होते। फिर वो मैंने स्टेटस लगाया, एक बच्चे का आया, तो क्या हम ट्रेन बाड़ दें, ट्रेन फूंक दें? मैं क्या वो तो खान सर के थे ही नहीं स्टूडेंट जिन्होंने ट्रेन फूंकी। सीधी सी बात है, खान सर अगर एक बार बोल देना कि ये ऐसे होना चाहिए, आप मेरे साथ हो, साथ आएंगे सारे, और वो कह देना कि कोई तोड़ा फोड़ी नहीं करेगा, शांतिपूर्ण बैठे रहना है, बैठे भी रहेंगे, ठीक है। लेकिन वो और ही सिस्टम था, उन्होंने बीच में ट्रेन ट्रेन फूंका, वो उनको एक मतलब गुमराह करने का, मतलब उसको एक, एक प्रकार सभी डाउन करने का तरीका था, ठीक है। ये सारी चीज़ें चलती है, ठीक है। तो ये चीज़ें है भाई। काश अगर खान सर जैसा हरियाणा में होता तो काश अगर हरियाणा सर जैसे हरियाणा में खान सर जैसे स्टूडेंट होते हरियाणा में। चलिए, खान सर के स्टूडेंट जैसे स्टूडेंट होते। हरियाणा लोकायुक्त अधिनियम 2002 27 जनवरी 2003 को लागू हुआ, 27 जनवरी 2003 को पारित हुआ। और ये लागू कब हुआ था? दो हज़ार, दो हज़ार नहीं, 2003 को पारित हुआ और 2004 को लागू हुआ। लागू फर्क होता है पारित और लागू में हुआ। डॉट डॉट के तहत प्रीतम पाल, प्रीतम पाल हरियाणा के पहला लोकायुक्त बने थे। हरियाणा के पहले लोकायुक्त बने थे 2011 में बने थे। कब बने थे? 2011 में। अधिनियम 2002 पारित होने की 27 जनवरी 2003, लागू होने की 2004 और 2011 में बनाता है पहला लोकायुक्त। ये अपने लिए पर्सन छोड़ गए, ठीक है, इकट्ठा काम नहीं किया सारा। मेवात विकास बोर्ड 1980 में बना था, बार बार पेपर में आता है। मुख्यमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। जितने भी बोर्ड हैं सबका मुख्यमंत्री अध्यक्ष है। लेकिन एक अपना कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड है, उसका अध्यक्ष राज्यपाल है। कौन है? राज्यपाल। बाकी सबके कौन है? मुख्यमंत्री अध्यक्ष है। चलिए, राष्ट्रीय राजधानी के क्षेत्र में नहीं आता हिसार, ये पुराना रिपीटेड प्रश्न ऐसे ही आएगा, हिसार कराना। हरियाणा में धान, इसका धन विधेयक किसकी मंजूरी? धन विधेयक तो चाहे केंद्र में हो राज्य में हो, मुख्य राज्यपाल की मंजूरी से होगा। देश में किसकी मंजूरी के पेश होता है? और भारत में राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद पेश होता है, ठीक है, और यहाँ राज्यपाल। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। लीजिए, थोड़ी रहे हैं, 400 के नज़दीक पहुंच गए भाई, 20-25 अब छोड़ के मत जाना। राज्य लोक सेवा आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य लोक सेवा आयोग की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, ठीक है। वही आ गया, पहले आया था रिपीट में, ये दोबारा हो गया, बहुत सारे रिपीट। चिल्ला साहिब गुरुद्वारा, चिल्ला साहिब गुरुद्वारा हरियाणा के किस जिले में है? तो चिल्ला साहिब गुरुद्वारा हरियाणा के कहाँ है भाई?
चिल्ला साहिब सिरसा में है, ठीक है। कहाँ है चिल्ला साहिब? है सिरसा में है। और चिल्ली झील कहाँ है? फतेहाबाद में है। आगे चलिए अगले पे, दिख रहा है ना भाई। प्रतापगढ़ फार्म और रतनगढ़ फार्म हरियाणा के किस जिले में है? कौन कौन से? प्रतापगढ़ के साथ रतनगढ़, ये रतनगढ़ मैंने जोड़ दिया, प्रतापगढ़ आया हुआ है पेपर में। कहाँ है भाई? झज्जर में है। कहाँ रहेगा? झज्जर में है। चलिए अगले पे आ जाइए, तीन सौ अस्सी बीस परसेंट रह गए। दोज झील किस जिले में? दोज अपनी फरीदाबाद में। कहाँ है? फरीदाबाद में। चलिए अगले पे आ जाइए, है ना। अगला देखिए, पानीपत पुणे जिला कब बना? पहली बार नवासी को बना, उसके बाद इसे इक्यानवे में खारिज कर दिया गया, बानवे में इसे दोबारा बनाया गया, एक एक बानवे को, ठीक है, एक एक बानवे। चलिए अगले पे आ जाइए फटाफट। कैथल शुगर मिल कब बनी? चाहे मैम शुगर मिल आए या कैथल शुगर मिल आए, उन्नीस सौ इक्यानवे, या आ जाए रोहतक शुगर मिल और पानीपत शुगर मिल, पानीपत, दोनों उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है। अगले पे आ जाइए। इस झील को पर्यटन के रूप में विकसित किया जा रहा है? तो झील कर्ण झील को पर्यटन के रूप में विकसित किया जा रहा है। कर्ण झील उन्नीस सौ बहत्तर में बनी थी, सत्रह एकड़ में है। हरियाणा सरकार के पास कुल पांच झील है अंडर में हरियाणा सरकार के, जिनमें से सबसे छोटी कर्ण झील है, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। और सबसे बड़ी कौन सी है बता दो भाई फटाफट। आगे देखो, हरिहर योजना का संबंध किस योजना से? हरिहर अनाथ बच्चों के लिए चलाई गई, ठीक है। हरिहर योजना अनाथ बच्चों के लिए कोरोना टाइम में चलाई गई थी। चलिए, हरियाणा का सबसे गर्म महीना कौन सा है? सबसे गर्म महीना हरियाणा का मई महीना है। कौन सा है? मई महीना है। ये चीज़ें तो काफ़ी पता है। हरियाणा में अम्बा राजपूत ने अम्बाड़ा की स्थापना करी थी चौदहवीं शताब्दी में। कब करी? चौदहवीं में। ये थोड़ी देर पहले बताया भी था। चलिए अगले पे, नौरंगाबाद के पास सिक्के, उपकरण और चक्कर खिलौने मूर्तियां कब प्राप्त हुई? दो हज़ार एक में, ठीक है। कब है? दो हज़ार एक। नौरंगाबाद आपका प्रकृतनाथ नाम से जाना जाता था, भिवानी में है। किस शहर का वर्णन आईने अकबरी में मिलता है? तो भाई भिवानी का, और इसे व्यापारिक केंद्र बताया गया। क्या बताया गया है? व्यापारिक केंद्र बताया गया है मुगलों का, ठीक है। और मुगल द्वीप किसे कहते हैं? थानेश्वर को कहते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए फटाफट। नाहर सिंह पैलेस में कार्तिक सांस्कृतिक महोत्सव मनाया जाता है। कहाँ? नाहर सिंह पैलेस में। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे से हुई थी। कब से हुई थी? उन्नीस सौ छियानवे से। ये हरियाणा पर टूरिज्म डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है भाई। चलिए अगले क्वेश्चन पे देखो, अगला क्वेश्चन तीन सौ नब्बे, सीमा आयोग ने रिपोर्ट कब दी? अब कहाँ से आया है? जी से सीमा के लेना आयो, घी लेना है, घी कौन छोड़ गया है? हाँ।
अच्छा पजामा कुर्ता और घी लीजिए। सीमा आयोग ने रिपोर्ट कब दी थी? तो सीमा आयोग ने रिपोर्ट कब दी थी भाई? अपने याद है इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को। ऊपर पड़ा हुआ देख ले। साल वृक्ष में पाए जाते हैं, ठीक है, साल वृक्ष पाए जाते हैं कहाँ पर भाई? कालेसर वन में, ठीक है, कहाँ पे? कालेसर वन में, ठीक है। चिड़ वन भी पाए जाते हैं, चिड़ और कालेसर दोनों है। कन्या भ्रूण हत्या के विरोध में अभियान चलाया गया था, कौन सा? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, कन्या भ्रूण हत्या के विरोध में, बाईस जनवरी दो हजार पंद्रह को। चलिए, कपि ध्वज का दूसरा नाम है कपि ध्वज, यानी अपने दूसरा नाम है कृष्ण, बलराम, अर्जुन। क्या आएगा? अर्जुन, क्योंकि अर्जुन का जो रथ था ना उस पे कपि का ध्वज लगा हुआ था, ठीक है, इसलिए क्या बोलते हैं? कपि ध्वज बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, बस लास्ट के सात क्वेश्चन भाई मेरे। टांगरी की एक सहायक नदी है, टांगरी डोट डोट की एक सहायक नदी, टांगरी मारकंडा की एक सहायक नदी है, ठीक है। चलिए अगले पे आ जाइए भाई, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए। अल्ताफ हुसैन हाली प्रसिद्ध है किसके लिए? अल्ताफ हुसैन हाली अपने आएंगे मुशायरा, कविता, सोनेट, दोहे। ना जी ना जी, मुशायरा क्या आएगा अभी? सोनेट आएगा ना, ठीक है। ये शायरी आएगा, ये मुशायरी लिख रखा है, ये भी नहीं आएगा। क्या आएगा? शायरी आएगा, ठीक है, शायरी। चलिए अगले पे आ जाइए फटाफट, शायरी है। अगला देखिए, किस वर्ष के दौरान सच्चर फार्मूला शुरू किया गया? उन्नीस सौ उनचास एक अक्टूबर। चलिए अगले पे आ जाइए, भीमसेन सच्चर थे सीएम। हरियाणा का पशुपालन में नंबर आता है, पंजाब के बाद हरियाणा का पशुपालन में सेकंड नंबर आता है। ये कौन सा नंबर है? सेकंड। चलिए अगले पे आ जाइए। एक बांस के टुकड़े में एक तार वाला संगीत यंत्र है, एक बांस का टुकड़ा है उसमें एक तार का यंत्र है, ये लीजिए, ठीक है। कौन सा आएगा? इकतारा। क्या बोलेंगे? इकतारा। आगे देखो, वर्षा का स्वागत करने के लिए हरियाणा में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो वर्षा के स्वागत में दिवाली नहीं आएगा, ओणम हरियाणा का है ही नहीं, नाग पंचमी भी नहीं है, क्या आएगा? तीज। तीज एक जीव का नाम है, जीव का नाम है, है ना, छोटे से, बिल्कुल बिल्कुल सही सही आंसर रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, चार सौ नंबर क्वेश्चन। गो हत्या हरियाणा में गोवंश संरक्षण कानून के तहत दंडनीय है, तो भाई तीन वर्ष से दस वर्ष तक की सजा, तीन वर्ष से दस वर्ष की सजा हो जाएगा, ये कर लोगे। चलिए अगला आगे देखें, आगे नहीं है। तो जितने भी लाइव चल रहे हैं भाई मेरे, ठीक है, आप Divine Study आज ही डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से, और कंप्लीट बैच 700 का ज्वाइन कर लो, टोटली थ्योरी आपको करवाई जाएगी, ठीक है। और हिंदी पढ़नी है, अगर आपको नहीं लग रहा मुझे सारे नहीं पढ़ने जी, मुझे हिंदी करनी है शास्त्री सर की तो हिंदी 200, इंग्लिश पढ़नी है ओनली तो 200 की, सारी थ्योरिकल है चीज़ें। मैथ रीजनिंग पढ़नी है दिनेश सर की 200 रुपये में, Haryana GK भी अपना 200 में। ये सारे को बैच अगर आप इकट्ठा ज्वाइन करते हो तो 700 लगेंगे, अलग अलग करने तो अलग अलग। और अगर DIWAN SINGH ACADEMY में हिसार में ऑफलाइन तैयारी करना चाहते हो, आज ही नया बैच शुरू हुआ है, ये ऑफलाइन बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। आज ही कल ही आ जाइए एकेडमी में, डेमो लगाइए, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, 5 दिन डेमो लगाइए, ठीक है। छठे दिन आप एडमिशन करा लेना, है ना। फीस की तंगी है, कोई दिक्कत है, आधी दे देना, आधी बाद में दे देना। अगर और भी दिक्कत है तो भी एडजस्टमेंट कर देंगे आपकी, ठीक है। बिल्कुल जी, आज के लिए इतना बहुत है, मिलते हैं अगली वीडियो में, है ना, ठीक है भाई। तो एक बार बताना क्लास कैसी रही, ठीक है। बहुत अच्छी लगी जी क्लास आज की, बहुत बढ़िया, ठीक है। आज के लिए इतना बहुत है, चलिए ठीक है, राम राम, गुड नाइट भाई। पढ़ते रहिए, देखते रहिए। और अपनी भाई जीके की जो किताब है ना, हरियाणा हरिकेन, मार्केट से लेकर मेरे को रिव्यू बताना कैसी लगी, ठीक है, जरूर लेना ताकि आपकी पढ़ाई आगे बढ़िया और कंटिन्यू अच्छे ढंग से चल पाए।